हेलो बच्चों तो NCERT के सीरीज़ में आज मैं क्लास टेन का एक और चैप्टर तुम्हारे लेकर आया हूँ और ये है क्लास टेन साइंस का चैप्टर नंबर फोर कार्बन एवं उसके यौगिक। तो इस सीरीज़ में जैसे मैंने तुम्हें पीछे के सारे चैप्टर्स पढ़ाए, हर एक लाइन को NCERT से पढ़ाया है और साथ ही साथ उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो मैंने बताया है। तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी हम लोग हर एक लाइन को पढ़ेंगे और जिससे जो भी जो भी क्वेश्चन बनते जाएँगे उस क्वेश्चन का आंसर भी मैं बताता चला जाऊँगा। तो चलो हम लोग देखते हैं क्या क्या बातें लिखी गई हैं। तो पिछले अध्याय में हमने अनेक ऐसे यौगिकों का अध्ययन किया है जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो पिछला अध्याय कौन सा था? इसके पहला अध्याय था धातु एवं अधातु, और उसके पहला अध्याय कौन था? अम्ल क्षारक एवं लवण। तो हम लोग अम्ल क्षारक एवं लवण हम लोगों ने पढ़ा था, तो हम लोगों ने बहुत सारे यौगिकों का अध्ययन किया था, जैसे NaCl था, NaOH था, Na2CO3 था, NaHCO3 था, COCl2 था। तुम्हें याद होगा ना? यदि नहीं याद है तो जाके यार रिवाइज कर लो, और NCERT का सीरीज देखना है तो प्लेलिस्ट को जा करके खोल लो और सारे वीडियोस तुम वहां पर देख सकोगे। तो ठीक इसी प्रकार से इस अध्याय में हम कुछ अन्य रोचक यौगिकों एवं उसके गुणधर्मों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर तुम्हें ध्यान देना है कि ये जो चैप्टर है ये कौन सा चैप्टर है? कार्बन एवं उसके यौगिक, यानी कि यहाँ पर मुख्य रूप से हम लोगों को कार्बन के विषय में अध्ययन करना है और उससे बने यौगिकों के बारे में पढ़ना है। तो बच्चा लोग, क्या तुम्हें पता है कि हम जिस विज्ञान के तहत कार्बन के यौगिकों का अध्ययन करते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं कार्बनिक रसायन। यस, कार्बनिक रसायन उसका हम लोगों का नाम है रसायन। और इसी के साथ तुम्हें मैं बता दूं कि इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है ना। तो ये बात याद रखना। तो चलो थोड़ा सा कार्बन के बारे में हम लोग देख लेते हैं। कार्बन क्या है बच्चा लोग? एक तत्व है। तुम्हें पता चल रहा होगा कि यहाँ पर ये क्या चीज़ है, ये है तुम्हारा एक पीरियोडिक टेबल। ओ सॉरी, यहाँ पर है कार्बन। तो ये एक पीरियोडिक टेबल है बच्चा लोग, और इस पीरियोडिक टेबल में तुम देख सकते हो सारे तत्वों को, सारे एक सौ अठारह तत्वों को यहाँ पर रखा गया है। और हमारा कार्बन कहाँ है? ये देखो, यही है हमारा कार्बन। तो कार्बन के बारे में कुछ जानकारी ले सकते हो। तो कार्बन क्या है? एक अधातु है। सबसे पहला तो ये एक तत्व है। सबसे पहला क्या है? एक तत्व है जो कि क्या है? अधातु। इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है? छः, तुमने याद किया था, ठीक है। और इसका मास नंबर क्या होता है? बारह। तो यही है हमारा कार्बन और इसी के बारे में इस चैप्टर में हम लोगों को विशेष कर कर के पढ़ना है, सारा चीज़ इसी के बारे में हम लोगों को यहाँ पर जानकारी लेनी है। तो यहाँ पर देख सकते हो अध्याय के शुरू में ही एक क्रियाकलाप दिखाया गया है और बोल रहा है कि सुबह से आपने जिन वस्तुओं का उपयोग अथवा उपभोग किया उसमें से दस वस्तुओं की सूची बनाई है। तो ये देखो सूची इस प्रकार से बनाना है कि धातु से बनी कुछ वस्तुओं को तुम्हें लिखना है। तो धातु से बनी वस्तुएँ क्या क्या तुमने यूज़ किया है जरा सोचो। जैसे तुमने क्या क्या यूज़ किया होगा, जैसे मान लो साइकिल से तुम चल रहे हो तो साइकिल में मुख्य रूप से क्या होता है, बहुत सारा धातु होता है। लोहा की चीज़ को यूज़ किया होगा वह किस चीज़ का बना होता है, धातु का बना होता है। एल्यूमिनियम का बर्तन यूज़ किया होगा वह क्या है, धातु है। इस तरीके से कांच मिट्टी से बनी वस्तुएँ, ठीक है, और कुछ अन्य वस्तुओं के बारे में बताया गया है। तब अन्य वस्तुएँ क्या हो गई, जैसे कि मान लो तुम्हारे घर में कंघी तुमने यूज़ किया होगा, स्विच बोर्ड का यूज़ किया होगा, पेन यूज़ करते हो, ठीक है, ये सारी कुछ अन्य वस्तुएँ हो जाएँगी, है ना। तो यहाँ पर आपके द्वारा भरी हुई उपयुक्त सारणी के अंतिम स्तंभ में आने वाली वस्तुओं पर ध्यान दीजिए। आपके शिक्षक आपको बताएँगे कि इनमें से अधिकांश वस्तुएँ कार्बन के यौगिक से बने हुए हैं। बिल्कुल बच्चा लोग, तो तुम अपने आजू बाजू ध्यान दोगे ना तो बहुत सारी वस्तुएँ हैं जिसमें कार्बन एक मुख्य तत्व होता है। अब मैं उदाहरण बताता चल रहा हूँ, जैसे तुम्हारे हाथ में यदि पेन है तो पेन भी किससे बना है, कार्बन से बना है। दरवाजा किससे बना है, कार्बन से बना है। तुम्हारा कपड़ा किससे बना हुआ है, कार्बन। अच्छा, उसमें कार्बन एक मुख्य तत्व है, ये समझो। उसमें अन्य और भी तत्व हैं, अन्य और भी तत्व हैं, लेकिन कार्बन उसमें है। जैसे कि तुम्हारा किताब में क्या है, कार्बन जो एक तत्व के रूप में है। तुम्हारा बैग क्या है, उसमें भी कार्बन एक तत्व के रूप में है। मान लो तुम कोई पाउडर का डब्बा यूज कर रहे हो तो उसमें भी क्या है, एक तत्व है। समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से कार्बन जो है अधिकांश वस्तुओं में एक तत्व के रूप में मौजूद है, या फिर इस तरीके से बोलें कि वह जो वस्तु तुम यूज कर रहे हो उसमें कार्बन के यौगिक मौजूद है। यस, जो तुम्हारे पास कार्टून है, तुम्हारे पास बॉटल है, थर्मोकॉल है, सारा चीज में कार्बन तुम्हें देखने को मिलेगा। इसका परीक्षण करने के लिए क्या आप कोई विधि सोच सकते हैं? जी हाँ, यदि तुम कार्बन को जलाओगे तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। कार्बन से युक्त यौगिकों को जलाने पर क्या उत्पाद मिलेगा? तो कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा। क्या कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा, या बोलेंगे कि कार्बन के ऑक्साइड्स अलग-अलग रूपों में मिलेंगे, ठीक है ना। क्या आप इनकी पुष्टि करने वाले किसी परीक्षण को जानते हैं? तो इतना तो हम लोगों को समझना नहीं है यहाँ पर। तो चलो अब अपने ए, अपने जो अपना जो मेन पॉइंट है जहाँ पर कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं वहाँ पर हम लोग आ गए हैं। तो आपके द्वारा सूचीबद्ध की गई भोजन, अरे भाई भोजन में भी क्या है, कार्बन। अच्छा सब चीज़ छोड़ो यार, तुम्हारा जो शरीर है, शरीर हमारा जो है मुख्य रूप से किस चीज़ से बना हुआ है, कार्बन से बना हुआ है।
या इस तरीके से कहें, जो भी सजीव हैं उनका शरीर में एक मुख्य तत्व कौन सा है? कार्बन है। यानी हमारा शरीर क्या है? कार्बनिक पदार्थ से बना हुआ है। तो भोजन, कपड़े, दवा, पुस्तक आदि अनेक वस्तुएँ इस सर्वतोमुखी तत्व कार्बन पर आधारित होती हैं। इसके अतिरिक्त सभी सजीव संरचनाएँ कार्बन पर आधारित होती हैं। याद करो, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि कार्बन कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो ये सारा तुम यहाँ लिख दोगे। अब देखो, जो हमारा अर्थ क्रस्ट है यानी भूपर्पट्टी है तथा वायुमंडल में अत्यंत अल्प मात्रा में कार्बन उपस्थित होता है। अब बोलोगे कि भूपर्पट्टी, अरे भाई पृथ्वी का जो ऊपरी परत है उसे ही हम लोग क्या बोल रहे हैं? भूपर्पट्टी बोल रहे हैं, अर्थ क्रस्ट बोल रहे हैं। और ये भूपर्पट्टी में तुम्हारा खनिज जैसे कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट, कोयला एवं पेट्रोलियम के रूप में तुम्हारा कार्बन मौजूद है। जैसे कार्बोनेट तो सी ओ थ्री, तो इसमें कार्बन मौजूद है या नहीं है? बिल्कुल। एच सी ओ थ्री यानी हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो यहाँ भी कार्बन मौजूद है। कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, अरे भाई पेट्रोल, डीजल, ये सब में भी कार्बन मौजूद है। समझ गए? के रूप में केवल जीरो दशमलव जीरो दो परसेंट कार्बन उपस्थित है। याद रखो कि ये सब मिला करके जीरो दशमलव जीरो दो परसेंट कार्बन मौजूद है। तो भाई एक क्वेश्चन बन गया ना, बिल्कुल ये एक क्वेश्चन बन गया, इसको याद कर लो। अब वायुमंडल में कार्बन किस रूप में मौजूद है? तो सी ओ टू के रूप में मौजूद है, यानी यहाँ भी कार्बन है। तो ये कितना है? ये तो तुमने बहुत पहले से पढ़ रखा है, जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है। प्रकृति में इतने अल्प मात्रा में कार्बन उपस्थित होने के बावजूद कार्बन का अत्यधिक महत्व है। इस अध्याय में हम कार्बन के इन गुणों का अध्ययन करेंगे जिसके कारण कार्बन इतना महत्वपूर्ण है। तो देखा तुमने, प्रकृति में ये बहुत अल्प मात्रा में है, लेकिन हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस का है। कौन सा तत्व? कार्बन, और साथ ही कार्बन के यौगिक भी। तो चलो अपने पहले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये कार्बन में आबंधन। पिछला अध्याय पढ़ा है ना तुमने, तो वहाँ पर हम लोगों ने देखा था वैद्युत संयोजक आबंध और यहाँ पर है सहसंयोजी आबंध। तो सर ये क्या है? देखो बच्चा लोग, तो जो तत्व होते हैं वे आपस में अलग-अलग तत्व मिलते हैं और मिल करके यौगिक का निर्माण करते हैं। जैसे तुमने पढ़ा था कि सोडियम है वह क्लोरीन से मिलता है और सोडियम क्लोराइड का निर्माण करता है, पिछले अध्याय में पढ़ा था। तुमने पढ़ा था एल्युमिनियम जो है वह मान लो कि क्लो ऑक्सीजन से मिलेगा और एल्युमिनियम ऑक्साइड का निर्माण करेगा। पढ़ा है या नहीं पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है। तो इस अध्याय में भी हम लोग को यही सीखना है कि जैसे कार्बन है वह हाइड्रोजन से मिलेगा तो क्या बनाएगा, अलग-अलग प्रकार के कंपाउंड का निर्माण करेगा।
तो यहाँ पर देख सकते हो कि दो तत्व हो गए या दो से अधिक तत्व भी हो सकते हैं जो आपस में मिलकर के एक आबंध उनके बीच में बनता है। ये देखो, इनके बीच में एक बॉन्डिंग बन गया और बॉन्डिंग बना करके ये यौगिक का निर्माण करते हैं। अब सीधा सीधा ऐसे समझ सकते हो जैसे हमारे घरों में हम लोग देखते हैं ना कि शादी होता है तो हम लोग देखेंगे कि एक लड़का होगा, एक लड़की होगा, इनके बीच में शादी होगा और शादी का बंधन बनेगा और बंधन बन करके वे एक जोड़ी बना लेते हैं और साथ साथ रहते हैं हमेशा। ऐसा तुमने देखा है ना? तो ये जो, ये इस प्रकार का ये शादी तो नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ भी एक बंधन बनेगा और उसको हम लोग बंधन नहीं कह के क्या बोलते हैं, आबंध बोलते हैं। तो ये जो आबंध है ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं। तो रसायन में हम लोगों को तीन प्रकार के आबंध पढ़ना, यानी ये जो तत्व एक दूसरे से जुड़ रहे हैं वो तीन प्रकार से जुड़ते हैं। लेकिन हम लोगों को मुख्य रूप से यहाँ जो कक्षा दस तक पढ़ना है वह दो ही प्रकार पढ़ना है। तो दो प्रकार क्या है ये देखो। तो ये पहला क्या है बच्चों लोग, वैद्युत संयोजक आबंध, और दूसरा क्या है, सहसंयोजक आबंध। तो अब सबसे पहला बात हम लोगों को समझना है कि कोई भी तत्व है, जैसे सोडियम है, तो सोडियम आखिर आबंध क्यों बनाना चाहता है? जैसे सोडियम जो है वह क्यों क्लोरीन से रिएक्शन करके, यानी कि क्लोरीन से मिलकर के NaCl क्यों बनाना चाहता है? तो इसका जवाब मैंने पिछले ही चैप्टर में दिया था कि यहाँ पर जो भी तत्व हैं वो अपना अष्टक पूरा करना चाहते हैं, लास्ट में आठ इलेक्ट्रॉन पूरा करना चाहते हैं, या फिर हाइड्रोजन जैसे तत्व हैं वो लास्ट में दो इलेक्ट्रॉन चाहते हैं, और इसी कारण से वो दूसरे तत्वों के साथ आबंध बनाते हैं जिससे कि उनका अष्टक पूरा हो जाए, या फिर बोलेंगे कि उनका ड्यूप्लेट पूरा हो जाए। यही कारण है कि तत्व जो हैं विभिन्न प्रकार से एक दूसरे तत्व से संयोग करते हैं और संयोग करके यौगिकों का निर्माण करते हैं। ये मैंने तुम्हें बहुत अच्छे से बताया था। जैसे कि मान लो नियॉन है, तो नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है दो और आठ, तो ये अष्टक इसका पूर्ण है, इसलिए नियॉन कोई भी यौगिक का निर्माण नहीं करेगा। लेकिन सोडियम है, क्लोरीन है, हाइड्रोजन है, कार्बन है, ये क्या देखो हाइड्रोजन का कार्बन का क्या होता है दो और चार। तो सर क्या ये तत्व यौगिकों का निर्माण करेंगे? यस, ये यौगिकों का निर्माण करेंगे क्योंकि इनका अष्टक पूर्ण नहीं है। देख लो तुम, इसके लास्ट में एक है, इसके लास्ट में सात है, इस, इसके लास्ट में एक है और इसके लास्ट में क्या है चार। तो इसी कारण से जो तत्व हैं जिनका अष्टक पूर्ण नहीं है वे क्या करते हैं, बहुत सारे यौगिकों का निर्माण करते हैं।
तो भाई अब ये यौगिकों का निर्माण कैसे करते हैं, तो तीन तरीके से मैंने बताया। तो ये तत्व जैसे मैंने बताया तीन प्रकार से एक दूसरे से आबंध बना करके यौगिक बनाएंगे। पहला हो गया वैद्युत संयोजक आबंध और दूसरा क्या हो गया सहसंयोजक आबंध। ये दो पढ़ना है, तीसरे के बारे में तो हम लोग को पढ़ना ही नहीं है। तो भाई इसमें क्या होता है, इसमें जैसे मैंने पिछले ही अध्याय में बताया था कि जैसे बात करो यदि सोडियम की, तो सोडियम के लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये चाहता है कि एक इलेक्ट्रॉन दे दिया जाए, क्योंकि ये आसान है, इसमें बहुत कम ऊर्जा की आवश्यकता होगी, इसलिए ये चाहेगा कि एक इलेक्ट्रॉन दे दिया जाए। तो तुम बोलोगे सर यदि यहाँ पर ये एक इलेक्ट्रॉन देना चाहता है, इसका मतलब है कि सात इलेक्ट्रॉन ले लेता तब भी इसका आठ बन जाता, तो एक देना क्यों चाहता है, क्योंकि इसमें ऊर्जा कम लगेगा। और यहाँ क्लोरीन का देख लो, इसका सात इलेक्ट्रॉन है, तो यदि किसी कहीं से इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाता तो इसका भी आठ हो जाता, ठीक है। तो अब मान लो कि सोडियम हो गया और सोडियम के लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन है और क्लोरीन के लास्ट में कितना इलेक्ट्रॉन है बच्चा लोग, सात इलेक्ट्रॉन है। तो इसको क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना है। इस प्रकार से दोनों का लग रहा है कि काम बनेगा। तो सोडियम बोलता है कि लो भाई एक इलेक्ट्रॉन तुम ले लो, और क्लोरीन बोलता है कि दे दो। इस प्रकार से जैसे ही सोडियम एक इलेक्ट्रॉन इसको देता है तो सोडियम बड़ा खुश हो जाता है कि चलो मेरा माथा का भार हटा और मेरा लास्ट में आठ बन गया। और क्लोरीन जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन लेगा ये भी बड़ा खुश हो जाएगा कि अरे वाह मेरा भी क्या हो गया, मेरे पास भी लास्ट में आठ हो गया। और दोनों खुश हो गए और इस प्रकार से दोनों के बीच में एक आबंध बन गया, अट्रैक्शन फोर्स लगना शुरू हो जाएगा और इस प्रकार से NaCl का निर्माण हो जाएगा। समझ रहे हो बात को, समझ में आ गया? तो इस प्रकार का जो आबंध बन रहा है जिसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण हो रहा है, स्थानांतरण होता है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, वैद्युत संयोजक आबंध बोलते हैं। बिल्कुल बहुत आसान है बच्चा लोग। लेकिन अब यहाँ दूसरा हम लोग को देखना है सहसंयोजक आबंध। तो जरा इसको एक और नजर से देख लेते हैं। जैसे मान लो ये जो वैद्युत संयोजक आबंध है इसको थोड़ा सा और अच्छे से एक उदाहरण से देख लेते हैं। जैसे मान लो कि एक आदमी है, उसका तीन आंख उग गया है, तो वो क्या करना चाहेगा, एक आंख देना चाहेगा ताकि वो नॉर्मल इंसान के जैसा हो जाए, यानी कि वो एक एक आंख को देना चाहेगा। ठीक उसी प्रकार से जैसे सोडियम भी एक इलेक्ट्रॉन को बेचारा देना चाहता है और परेशान है कि कैसे हम दे दें।
अब कोई एक आदमी ऐसा भी है जिसका सिर्फ एक ही आंख है, तो वो क्या चाहेगा जल्दी से बताओ। वो चाहता कि अरे कहीं से मुझे एक आंख मिल जाता तो मेरा तो लाइफ बन जाता। ये हाल किसका है? क्लोरीन का है। ये सात इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन यदि ये चाहता है कि कोई यदि दे देता तो मेरा तो लाइफ बन जाता। तो इस प्रकार से यदि दोनों अब साथ में आ जाएं तो ये एक आंख दे दिया और इसने एक आंख ले लिया, और इस कारण से इनके बीच में एक आबंध बॉन्डिंग भी, अच्छा रिलेशन भी बन जाएगा। ऐसा तुमने सोचा कभी? यस। और यहाँ भी वैसे ही होता है, सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दिया और क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया और इस प्रकार से NaCl का निर्माण हो गया। तो अब ये कार्बन जो है ये देखा कि अरे ये सब तो ऐसे आबंध बना रहे हैं, तो चलो मैं भी कोशिश करता हूँ कि मैं भी अपना लास्ट में आठ पूरा कर लूँ। कार्बन क्या चाहेगा कि भाई उसके लास्ट में भी आठ हो, नहीं चाहेगा। लेकिन भाई यहाँ पर ही तुमको दो बात समझनी होगी। अब जैसे ही हम लोग कार्बन का बात करते हैं तो इसके पहले तुम्हें नाइन्थ का थोड़ा सा बात समझना होगा कि आ, जो नाभिक है उसमें क्या होता है, प्रोटॉन, और चारों तरफ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। तो यही इलेक्ट्रॉन हो गया दो और चार इलेक्ट्रॉन, और प्रोटॉन का संख्या कितना हो गया तुम्हारा, छः। समझ रहे हो बात को? नहीं समझ रहे हो यानी कि तुमने नाइन्थ नहीं पढ़ा है कि ये जो इलेक्ट्रॉन होता है और प्रोटॉन होता है उसका संख्या बराबर होता है, और ये सारा चीज नाइन्थ में तुम्हें पढ़ाया हुआ है। तो ध्यान से सुनो, कार्बन ने देखा सोडियम और क्लोरीन को कि भाई वो लोग क्या बना रहे हैं, आबंध बना रहे हैं। तो कार्बन को लगा कि चलो मैं भी आबंध बना लेता हूं, क्या दिक्कत है। तो ये भी चाहता है वैद्युत संयोजक आबंध बनाना। मान लो क्या चाहता है, वैद्युत संयोजक आबंध बनाना। जिसके पास दो उपाय है, या तो चार इलेक्ट्रॉन दे देगा किसी को कि ले जाओ भैया चार इलेक्ट्रॉन तो मेरा दो हो जाएगा, मैं खुश हो जाऊंगा। या इसके पास एक और उपाय है कि चार इलेक्ट्रॉन कहीं से ले लेगा तो इसका आठ हो जाएगा। ये दोनों तरीका से आठ पूरा करके ये खुश हो जाएगा। लेकिन भाई देखा देखी, जैसे तुमने सुना है ना कि देखा देखी कोई काम सही होता है नहीं, बिल्कुल नहीं। सब लोग अपने आप में खास होता है, तो कार्बन भी अपने आप में खास है। जब बेचारा ऐसा करने गया कि चार इलेक्ट्रॉन देने गया तब भी इसको भारी समस्या है, और जब चार इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है तब भी इसको भारी समस्या है। इसकी, इसका मतलब ये ना चार इलेक्ट्रॉन दे पाएगा और ना चार इलेक्ट्रॉन ले पाएगा, यानी ये वैद्युत संयोजक यौगिक नहीं बना पाएगा बेचारा।
तो इसी को तुम्हें समझना है, यही क्वेश्चन आएगा तुम्हारा कि आखिर ये जो कार्बन है ये चार इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं दे सकता है। तो सीधा सीधा आंसर है कि चार इलेक्ट्रॉन यदि ये देना चाहेगा तो बहुत ज़्यादा energy energy E N E R G energy का इसको उपयोग करना पड़ेगा, इसलिए ये बेचारा चार इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता है। अब देखो तो भाई चार इलेक्ट्रॉन ले क्यों नहीं सकता है, तो इसका उत्तर ये है कि जैसे ही ये चार इलेक्ट्रॉन लेगा, देखना यहाँ आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, और आठ और ये दो क्या हो जाएगा, दस, यानी पूरे कक्षाओं में दस इलेक्ट्रॉन होगा निगेटिव चार्ज, और पॉजिटिव चार्ज कितना है, छः। तो जो छः पॉजिटिव चार्ज है दस निगेटिव चार्ज को संभाल नहीं पाएगा। यही कारण है कि यहाँ पर ये चार इलेक्ट्रॉन बेचारा ले भी नहीं पा रहा है। समझ में आ गया, पूरा बात क्लियर हो गया कि कार्बन एक ऐसा तत्व है कि ना इलेक्ट्रॉन ले पा रहा है ना दे पा रहा है। तो ये जो सोडियम क्लोराइड के जैसा सोचा था कि अरे हम भी यहाँ पर अपना यौगिक बना लेंगे, ये बेचारा फुस हो गया, नहीं बना पाएगा। तो क्या इसको दूसरा उपाय सोचना होगा? बिल्कुल, ये फिर दूसरा उपाय सोचेगा और दूसरे उपाय से आबंध बनाएगा, और उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, सहसंयोजक आबंध। तो ये कार्बन दिमाग लगाता है। तो कार्बन का लास्ट में कितना इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है, और ये कितना इलेक्ट्रॉन चाह रहा है, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। तो ये क्या करता है, साझेदारी करता है। क्या करता है, साझेदारी करेगा, और साझेदारी करके अपना अष्टक को पूरा करेगा। तो यदि मान लो कि यहाँ हाइड्रोजन था, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन था एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन था एक इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन था एक इलेक्ट्रॉन। तो कार्बन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है लास्ट में, एक, दो, तीन और चार, और ये कितना बनाना चाहता है, आठ। तो ये क्या करता है, ना इलेक्ट्रॉन देगा और ना ही इलेक्ट्रॉन लेगा, बल्कि इसका साझेदारी कर लेगा। तो ये बोलेगा कि ये भाई वाह, तू हमको थोड़ा साथ दे दो अपना इलेक्ट्रॉन वा, ऐसे करके बोलेगा कि हमको अपना अपना इलेक्ट्रॉन वा तुम लोग दे मत दो, साझेदारी कर लो। मतलब कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये हाइड्रोजन का भी है और कार्बन का भी है, दोनों का है, तो इसी को बोलते हैं साझेदारी। तो देखो जरा सा, अब जब ये साझेदारी कर लेगा तो क्या इसका आठ इलेक्ट्रॉन हो गया? बिल्कुल, यहाँ गिन सकते हो तुम लोग, यहाँ पर देख लो कैसे हम लोग गिन लेंगे। यहाँ ये देखना, ये देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ इलेक्ट्रॉन हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया। तो यहाँ पर हाइड्रोजन भी बोलेगा कि मैं बेवकूफ़ हूँ क्या, हाइड्रोजन का कितना था, एक, तो इसका भी वही प्रॉब्लम है, बेचारा दे देगा तो इसका हालत खराब होगा, तो ये भी साझेदारी कर लेगा, तो ये इस प्रकार से साझेदारी कर लेगा। ये देखो दो दो, तो हाइड्रोजन का कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, एक और एक दो, एक और एक दो, और इसको दो बनाना ही था तो ये भी खुश हो गया। और कार्बन का कितना हो गया, आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। इस प्रकार से यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, साझेदारी। और इलेक्ट्रॉन के साझेदारी से जो यौगिक बनता है उसको क्या बोलते हैं, सहसंयोजक आबंध। सहसंयोजक आबंध ये बन रहा है। ठीक है, समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाला बात है, एक उदाहरण से मैं समझा दे रहा हूँ। तो सहसंयोजक आबंध को इस तरीके से समझ सकते हो कि एक कमरा है, मान लो इस कमरे में दो बच्चे इस तरीके से सो रहे हैं और दोनों के पास पतला पतला चादर है, ठीक है, पतला पतला चादर है, ठंडे का मौसम है और दोनों बहुत ज़्यादा ठंड से कांप रहे हैं। तो भाई अब ये बता दो कि आखिर क्या उपाय है कि दोनों को ठंडा भी नहीं लगे और दोनों आराम से वहां रह भी सकें। तो इसके लिए क्या होगा कि ये दोनों क्या करेंगे, साझेदारी करेंगे। ये दोनों जो दो चादर है, इस दोनों चादर को एक के ऊपर एक दोनों चादर इन लोग को क्या कर लेंगे, डाल देंगे और दोनों इसी के अंदर आ जाएंगे। हुआ ना साझेदारी, इसी प्रकार का होता है ना साझेदारी, ठीक है। तो इस प्रकार तुमने देखा कि ये जो दोनों चादर था पहले अलग-अलग था, लेकिन अब ये दोनों का है, यानी दो बच्चे हैं तो दोनों का ये दोनों चादर है। इस प्रकार इन्होंने साझेदारी किया और साझेदारी करके ये बहुत आराम से यहाँ पर हैं। तो ठीक इसको एनालॉजी को यहाँ भी कर सकते हैं कि पहले कार्बन था तो बेचारे के पास चार इलेक्ट्रॉन था, हाइड्रोजन था उसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, लेकिन जैसे ही इन लोगों ने साझेदारी किया तो कार्बन के पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गया और हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, दो इलेक्ट्रॉन हो गया। इस प्रकार हो गया यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की साझेदारी। और इसी प्रकार से बोला जाता है बच्चों एग्जाम में मिलजुल के लिखो तो ज़्यादा नंबर आएगा, है ना। तो एग्जाम में हालांकि दोस्ती भी हो जाता है बच्चों के बीच, क्योंकि एक दूसरे से चीटिंग करके लिखना शुरू कर देते हैं। मैं ये सलाह नहीं दूंगा, मैं तो बोलूंगा कि भैया याद करके जाओ सारा चीज़ और उसे तुम एग्जाम में बढ़िया से एकदम एग्जाम दो। तो अब देखो यहाँ पर अब हम लोग थोड़ा सा और एक्स्ट्रा चीज़ सीखेंगे कि अब ये जो दो बिंदु है इसको इस प्रकार से मिलाएंगे तो इसे बोलते हैं बॉन्ड। यही हो गया तुम्हारा बॉन्ड को दिखाएंगे, यानी इसको ऐसे दिखाएंगे एच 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 और एच, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो तुमको दिख रहा है ये वाला चीज, ये दो बिंदु को दिखाएगा, ये एक बिंदु को दिखाएगा, दो एक दो, यानी एक बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉन के साझेदारी को दिखा रहा है। चलो एक और सीख लेते हैं तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। तो सिर्फ कार्बन ही आबंध नहीं बना रहा है, और भी तत्व यहाँ आबंध बना रहे हैं। जैसे मान लो कि नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का कितना होता है? सेवन, दो और पाँच। तो इसको यदि हम लोग इस करें एन टू बनाएं, क्या बना दें? एन टू। तो एन में लास्ट वाले को हम लोग लिखते हैं, लास्ट वाले लिखते हैं तो एक दो तीन चार पाँच। अब यहाँ भी लिख देंगे एन एक दो तीन, सॉरी एक दो तीन, इधर दो हो जाएगा पाँच, हो गया ना। अब ध्यान से देखो बच्चा लोग, नाइट्रोजन का भी वही स्थिति है, ये पांच बेचारा ना देगा ना तीन यहाँ पर ले रहा है, तो ये साझेदारी कर रहा है। तो ये बोलेगा कि ये तीन इलेक्ट्रॉन इस तरीके से साझेदारी इधर से कर लेगा, है ना, और इधर से ये वाला तीन इलेक्ट्रॉन साझेदारी इधर से कर लेगा। इस प्रकार से किस यौगिक का निर्माण होगा? N2 नामक यौगिक का तुम्हारा निर्माण होगा। अब जब N2 यौगिक यहाँ पर बन रहा है तो ये वाला लाइन को हम लोग मिलाते जाएंगे और ये लाइन को मिला करके इस प्रकार से एक दो और तीन हम लोग कर देंगे, तो N इसको बोलेंगे ट्रिपल बॉन्ड N। तो इसको बच्चा लोग बोलते हैं सिंगल बॉन्ड, एकल आबंध। इसको क्या बोलते हैं? एकल आबंध। इसको बोलेंगे त्रि आबंध। और जबकि द्वि आबंध भी हो जाएगा O2 यदि हम लोग देखेंगे तो O हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः, O हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः। तो यहाँ पर यहाँ दो लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन का साझेदारी होता है, सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन का, देखो ऐसे और ऐसे, तो ये दो इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो गया, तो हो गया ओ डबल बॉन्ड ओ। इस प्रकार से यहाँ पर द्विआबंध हो गया, इसको बोलेंगे द्विआबंध, इसको बोलेंगे एकल आबंध, और इसको क्या बोलेंगे? त्रिआबंध। Single bond, double bond, double bond और ट्रिपल बॉन्ड। तो अब फिर से हम लोग NCERT को पढ़ेंगे और हर एक लाइन को समझेंगे। भाई चैप्टर लंबा होने वाला है तो वीडियो को थोड़ा फास्ट करके देखो। तो चलो अब हम इसे पढ़ लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हो कार्बन में आबंधन, सहसंयोजी आबंध। तो पिछले अध्याय में हमने आयनिक यौगिक के गुणधर्मों का अध्ययन किया है, जैसे मैंने बताया था तुम्हें। पिछले अध्याय में हम लोगों ने किसके बारे में पढ़ा था? आयनिक यौगिकों के बारे में पढ़ा था। और अभी मैंने बताया भी तुम्हें, जो वैद्युत संयोजक आबंध से यौगिक बनते हैं उसे ही क्या बोलते हैं? आयनिक यौगिक हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। तो पिछले अध्याय में तो तुमने इसे पढ़ा ही है। और हमने देखा कि जो आयनिक यौगिक होते हैं उसके गलनांक एवं क्वथनांक क्या होते हैं? उच्च होते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन को तुम याद कर सकते हो, जो कि पीछे भी मैंने पढ़ाया है। तथा ये विलयन में अथवा गलित अवस्था में विद्युत का चालन करते हैं, ये भी बात तुमने पढ़ा है। हमने देखा कि आयनिक यौगिकों में आबंधन की प्रकृति इन गुणधर्मों की व्याख्या करती है, यानी कि आयनिक गुणधर्म जैसे कि NaCl है तुम्हारा, तो NaCl में क्या है? आयनिक आबंध है।
और NaCl को जब जल में घोला जाए तो देखोगे कि Na प्लस का निर्माण करेगा और क्लोराइड आयन का निर्माण करेगा और इन आयन के कारण विद्युत का क्या होगा, चालन होता है। तो यही बात यहाँ पर बोल रहा है कि ये क्या है कि आयनिक यौगिकों का जो आबंधन है उसका प्रकृति, इसके गुण धर्म को क्या करता है, बताता है। ठीक है, जैसे कि आयनिक यौगिकों का गलनांक एवं क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। क्यों उच्च होता है? क्योंकि इसका जो बॉन्ड होता है काफी मजबूत होता है और इसको बॉन्ड को तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी, हीट एनर्जी चाहिए, इसीलिए इसका गलनांक क्या होगा, उच्च होगा, और क्वथनांक क्या होगा, यह भी उच्च होगा। तो देखा तुमने, इसके आबंधन के कारण, बॉन्ड के कारण इसका गुण भी उस प्रकार का है। जैसा कि हमने अध्याय दो में देखा, अध्याय दो में हम लोगों ने देखा था अधिकांश कार्बन यौगिक अच्छे विद्युत चालक नहीं होते हैं। उपरोक्त यौगिक के क्वथनांक एवं गलनांक, जो कि आयनिक यौगिकों के क्वथनांक तथा गलनांक की तुलना में काफी कम है। यानी कि जो कार्बन होता है, कार्बन कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि देखो यहाँ एसिटिक एसिड हो गया, क्लोरोफॉर्म हो गया, एथेनॉल हो गया, मेथेन हो गया, इसका गलनांक एवं क्वथनांक देख सकते हो, ये उतना ज़्यादा उच्च नहीं है जितना कि आयनिक यौगिकों का होता है। समझ में आ गया? तो ये किस बात पर निर्भर कर रहा है, इसके आबंधन पर निर्भर कर रहा है कि इस प्रकार का आबंध बन रहा है, किस प्रकार का बॉन्ड बन रहा है। समझ में आ रहा है सारा चीज? तो अध्याय तीन के आंकड़ों सारणी चार दशमलव एक के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि इन परमाणुओं के बीच प्रबल आकर्षण बल नहीं होता है। किसके परमाणुओं के बीच? कार्बन यौगिकों के परमाणुओं के बीच। चूंकि अधिकांशतः ये यौगिक विद्युत के कुचालक भी होते हैं, अतः हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि इन यौगिकों के आबंधन से किसी आयन की उत्पत्ति नहीं होती है। जैसे कि NaCl को तोड़ने पर सोडियम आयन बनेगा, लेकिन CH4 का बॉन्ड यदि तोड़ा जाए तो कोई भी आयन का निर्माण नहीं होगा, और यदि आयन का निर्माण नहीं होगा तो विद्युत का चालन नहीं होगा। यही बात यहाँ पर बता रहा है। समझ रहे हो सारी बातों को? तो देखो छोटी छोटी बातें लिखी हुई हैं, लेकिन उसमें कितना सारा इंफॉर्मेशन छुपा हुआ है। कक्षा नौ में हमने विभिन्न तत्वों की संयोजन क्षमता अथवा तथा संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या पर इनकी निर्भरता के बारे में अध्ययन किया है। अब हम कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में अध्ययन करेंगे। तो कार्बन की परमाणु संख्या छः है और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और चार है। सब पढ़ा दिया ना तुम्हें? अभी बिल्कुल पढ़ा दिया सारा चीज़, उसी को यहाँ पर एक बार बताया जा रहा है।
तो मैंने क्या बताया था कि कोई भी तत्व है वह अपने अंतिम कक्षा में क्या बनाना चाहता है, आठ इलेक्ट्रॉन बनाना चाहता है या दो इलेक्ट्रॉन करना चाहता है। क्यों? ताकि वो अष्टक पूरा कर ले, या फिर वो इस तरीके से इसको कहेंगे कि ये उत्कृष्ट गैस के, उत्कृष्ट गैस जो होती है ना, उस प्रकार का विन्यास को ये प्राप्त कर ले, यह यह चाहता है। तो हम जानते हैं कि बाहरी कोश की पूरी तरह भर देने अर्थात उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करने की प्रवृत्ति के आधार पर तत्वों की अभिक्रियाशीलता समझाई जाती है। समझ गए? तो अब तुम्हें उत्कृष्ट गैस थोड़ा सा समझ लेना चाहिए। जैसे हीलियम हुआ, नियॉन हुआ, आर्गन हुआ, क्रिप्टन हुआ, इन्हीं को क्या बोलते हैं? उत्कृष्ट गैस। और इसका जो परमाणु का जो विन्यास हम लोग निकालते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो वो देखोगे कि ये होगा दो और आठ, ये हो गया तुम्हारा दो, आठ और आठ। तो देखोगे लास्ट में या तो आठ होता है या तो क्या होता है, दो होता है। तो जो बाकी के तत्व हैं वो भी इसी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को चाहते हैं, यानी कि लास्ट में ये आठ या दो इलेक्ट्रॉन को चाहते हैं। ठीक है, यही तो मैं बताना चाह रहा था कि और इसी कारण से वो क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार के यौगिकों का निर्माण करते हैं। और इन यौगिकों का कैसे कैसे निर्माण करते हैं, तो अभी तो सिखा दिया कि ये जो यौगिक बनाते हैं वह वैद्युत संयोजक आबंध या सहसंयोजक आबंध के आधार पर विभिन्न प्रकार के यौगिकों को बनाते हैं। तो देखोगे जो वैद्युत संयोजक आबंध के आधार पर यौगिक बनेगा उसको बोलेंगे वैद्युत संयोजक यौगिक या फिर आयनिक यौगिक। और जो सहसंयोजक आबंध पर जो यौगिक बनेगा उसको बोलेंगे सहसंयोजी यौगिक या फिर इसी को क्या बोलते हैं, कोवैलेंट कंपाउंड। समझ गए? ये सारा बात यहाँ पर बताया गया है। तो मैंने तुम्हें अभी सारा चीज तो कंप्लीट करा दिया ना कि अब कोई भी तत्व है वह बहुत प्रकार से, बहुत नहीं दो ही पढ़ा है हम लोगों ने कि वह क्या करता है कि अपने लास्ट में आठ इलेक्ट्रॉन पाना चाहता है। तो यहाँ जैसे हम लोगों ने सोडियम का बात किया था, क्लोरीन का बात किया था, तो हम लोगों ने देखा था कि ये जो सोडियम है लास्ट में आठ इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा, जबकि क्लोरीन क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके लास्ट में आठ बना लेता है। लेकिन कार्बन के साथ ऐसा नहीं है, ये हम लोगों ने अभी पढ़ लिया। तो यहाँ से जो क्वेश्चन मैंने बताया था कि आखिर कार्बन चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त भी नहीं कर सकता और चार इलेक्ट्रॉन खो भी नहीं सकता। सी का कितना होता है? सी का होता है दो और चार। तो इसको लास्ट में आठ बनाना है, या मान लो कभी ये दो बनाना चाहेगा लास्ट में, तो दो बनाने के लिए चार देना पड़ेगा और आठ बनाने के लिए चार लेना पड़ेगा। तो भाई ये कैसे करेगा?
दोनों में इसको प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है ये मैंने ऊपर बता दिया, इसलिए इसको मैं पढ़ाने वाला अब नहीं हूँ। तो इसलिए कार्बन क्या करता है, यह साझेदारी करता है और फिर साझेदारी करके अपने इलेक्ट्रॉन को पूरा कर लेता है, ठीक है। तो कार्बन अपने अन्य परमाणुओं अथवा अन्य तत्वों के परमाणुओं के साथ संयोजकता इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करता है और इसको करके इस समस्या से सुलझ, मतलब इसको, इस प्रॉब्लम को ठीक कर लेता है और आठ इलेक्ट्रॉन अपने पास, मतलब ये ऑक्टेट पूरा कर लेगा, यानी कि अष्टक पूरा कर लेगा। कैसे? इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से। केवल कार्बन ही नहीं, अब देखो सिर्फ कार्बन के बारे में ही नहीं बल्कि अनेक ऐसे भी तत्व हैं जो इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी करके अणुओं का निर्माण करते हैं। जैसे मैंने हाइड्रोजन के बारे में बताया था कि हाइड्रोजन को दो चाहिए तो ये भी क्या करेगा, साझेदारी करेगा। ऑक्सीजन के बारे में बताया था मैंने, ये ऑक्सीजन भी क्या कर लेता है, साझेदारी कर लेता है। फिर नाइट्रोजन के बारे में मैंने बताया था। तो जिन इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी की जाती है वे दोनों परमाणुओं के बाहरी कोश में ही होते हैं। तो बाहरी कोश वाले को ही दिखाते हैं, बताया था ना, जैसे सी में एक दो तीन चार, तो इस चार सी में क्या होता है, दो और चार होता है, तो अंदर वाले को नहीं दिखाते हैं, बाहर वाले को सिर्फ यहाँ पर दिखाते हैं। तथा इसके फलस्वरूप दोनों ही परमाणु उत्कृष्ट गैस विन्यास की स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं। इसका मतलब यदि यहाँ पर हम लोगों ने ये सी एच फोर देखा था तो सी एच फोर में सी का भी ऑक्टेट पूरा हो जाएगा और हाइड्रोजन का क्या हो जाएगा, ड्यूप्लेट, यानी कि यह भी हीलियम के तरह विन्यास प्राप्त कर लेगा। और कार्बन किसकी तरह विन्यास प्राप्त कर लेगा, नियॉन की तरह विन्यास प्राप्त कर लेगा। तो इस प्रकार से सारा बात यहाँ पर अब तुम्हारा क्लियर हो चुका होगा कि कार्बन के यौगिकों की चर्चा करने से पहले इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बने कुछ सामान्य अणुओं को समझते हैं। तो ये देखो हाइड्रोजन को बताया गया और इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तुम्हारा, इलेक्ट्रॉन डॉट फॉर्मूला कहेंगे उसको, ठीक है, और उसको बनाने के लिए तुम्हें यहाँ पर पूछेगा। तो ये सब चीज़ यहाँ पर अब हम लोग को बस इसको याद करते जाना है। तो अब हम लोग यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बने कुछ सामान्य अणुओं को समझते हैं। तो भैया अणु कैसे बनता है, परमाणु से बनता है। तो देखो यहाँ पर हाइड्रोजन का परमाणु और हाइड्रोजन का परमाणु आपस में मिलेगा तो फिर क्या बनाएगा, हाइड्रोजन का अणु बनाएगा। और ये द्विपरमाणुक है क्योंकि यहाँ पर दो परमाणु है। ये सब जानते हो ना बिल्कुल, क्योंकि ये क्लास नाइन्थ में ही तुमने, क्लास नाइन्थ में ही पढ़ा है। और साथ ही यहाँ पर साझेदारी इलेक्ट्रॉन देख सकते हो। जैसे शुरू में इशारा तो पढ़ा दिया मैंने कि किस प्रकार से हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है वह वन है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है, एक है, यानी कि इसका लास्ट में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या है, एक है।
तो उसको हम लोग इस प्रकार से दिखा देंगे। और एक और हाइड्रोजन इस प्रकार से है और इसको लास्ट में दो परमाणु करना है तो ये क्या करेगा? साझेदारी करेगा। बोलेगा कि ये वाला बोल रहा है कि ये वाला हमको साझेदारी करो। तो क्या इसकी साझेदारी हो गई बच्चों? नहीं, इसकी साझेदारी नहीं हुई है। ये बोलेगा कि भाई हम बेवकूफ़ हैं क्या, मुझसे भी साझेदारी करो। तो ये इस प्रकार से लगा लेगा जोड़ी। और यहाँ पर देखोगे कि ये दो इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर क्या हो रही है, साझेदारी हो रही है। और ये भी मैंने बता दिया कि इन दोनों में एक लाइन हम लोग खींच देंगे तो ऐसे हो जाएगा और इसी को क्या बोलते हैं, सिंगल बॉन्ड बोलते हैं। अब तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। तो देखो एच सिंगल बॉन्ड एच हो गया और ये दो इलेक् दो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का क्या हो रहा है, साझेदारी हो रहा है। और यहाँ एकल आबंध है। कैसा आबंध है बच्चा लोग? एकल। अभी मैंने बताया था ना कि इसे कहेंगे एकल आबंध या फिर सिंगल बॉन्ड। इस तरह से बने अणुओं में सबसे सामान्य अणु हाइड्रोजन का है, जैसा कि आपने पहले अध्ययन किया है। हाइड्रोजन के परमाणु की संख्या एक है, अतः इसके के कोष में एक इलेक्ट्रॉन तथा के कोष को भरने के लिए इसको एक और इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है ताकि यह हीलियम की तरह अपना इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को प्राप्त कर सके। बताया तो मैंने कि ये चाहता है कि जो अक्रिय गैसें हैं या फिर अक्रिय गैसें क्या बोलते हैं, इनर्ट गैस बोलते हैं, या उसे क्या बोलते हैं, नोबल गैस बोलते हैं। ये सब अभी नाम दिखा है ना, ये देखो यही सब है, इसी को अक्रिय गैस बोलेंगे, नोबल गैस बोलेंगे, उत्कृष्ट गैस बोलेंगे, सब इसी का नाम है। तो ऐसा ही उन लोग चाहता है कि बन जाएं। ये चाहन इसी को, इसी के क्रम में ये क्या करता है, ये फिर बॉन्ड बनाता है, है ना, आबंध बनाता है। आबंध को ही अंग्रेजी में बॉन्ड कहते हैं। इसलिए हाइड्रोजन के दो परमाणु अपने एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करते हैं। क्वेश्चन यदि कभी पूछे, कभी जिंदगी में नहीं पूछेगा कि हाइड्रोजन कितने इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करता है, तो एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करता है करके हाइड्रोजन का अणु H2 बनाता है। तो सारा बात क्लियर हो रहा है, एकदम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा बच्चों। परिणाम स्वरूप हाइड्रोजन का प्रत्येक अणु अपने निकटतम उत्कृष्ट गैस हीलियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को प्राप्त करना चाहता है। हीलियम के बाहरी कोष में कितना इलेक्ट्रॉन है, जल्दी से बचा बता दो। दो इलेक्ट्रॉन है। एच ई कितना होता है, चार, तो दो और दो यानी कि लास्ट में कितना है तुम्हारा, अरे उल्ट मैं क्या बता रहा हूँ यार, एच ई होता है दो, तो लास्ट में कितना है तुम्हारा, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये दो इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का कंप्लीट हो गया। कैसे, जब उसने बॉन्ड बनाया तब। अब चलो, इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्म हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच सहसंयोजी आबंध बनाते हैं, यानी ये जो इलेक्ट्रॉन है इसको बोलते हैं सहभागी युग्म। ये क्या हो गया, सहभागी युग्म हो गया, जो कि इनके बीच में कैसा आबंध बना दिया, सहसंयोजी आबंध।
और सहसंयोजी आबंध के कारण इस यौगिक को क्या कहते हैं? सहसंयोजक यौगिक यानी कि कोवैलेंट कंपाउंड भी कहते हैं। ये मैंने बताया था अभी तुरंत में। इस आबंध को दो परमाणुओं के बीच एक रेखा के द्वारा भी व्यक्त करते हैं। इस तरीके से यदि दो इलेक्ट्रॉन है तो उसको रेखा ऐसे करके ऐसे कर देंगे। तो ये एक लाइन बताएगा कि यहाँ दो इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है। चलो, क्लोरीन के परमाणु की संख्या सत्रह है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजकता क्या है? जानते ही हो कि क्लोरीन बार बार तो पढ़ा रहा हूँ, क्लोरीन ही तो पढ़ा रहा हूँ, दो, आठ और सात है। है ना? क्लोरीन द्विपरमाणु अणु Cl2 बनाती है। क्या आप इस अणु की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना सकते हैं? तो देख लो, क्लोरीन क्या हो गया? <clears throat> एक यहाँ हो गया, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर क्लोरीन एक और बना दो तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। बताओ, यहाँ पर सात ही लास्ट में क्यों बनाया? क्योंकि ये जो लास्ट वाला है उसी को हम लोग दिखाते हैं। ये यही जो लास्ट वाला है इसी को बोलते हैं संयोजकता इलेक्ट्रॉन, और यही आबंध बनाता है, यही बॉन्ड बनाता है, यही यौगिक बनाने में मदद करता है, बीच वाला नहीं। समझ गए ना? ये तो सब बताया हुआ है तुम्हारा। तो भाई इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये इस तरीके से साझेदारी कर लेगा और ये इस तरीके से साझेदारी करेगा और Cl single bond Cl यानी कि Cl2 का निर्माण करेगा। समझ में आ गया सारा बात? याद रखिए, केवल संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन को ही चित्र में दिखाना है, संयोजकता कोश वाला को यानी कि जो लास्ट में है ना उसी को दिखाना है, पहले वाले को नहीं दिखा देना है। अब जैसे देखो तुमको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे ऑक्सीजन मैंने बार बार बताया कि ऑक्सीजन छः आठ होता है तो दो और कितना हो गया छः। तो ये लास्ट वाला को यहाँ दिखाया है, देखो एक दो तीन चार पाँच और छः। ये एक्स नहीं है, ये इस तरीके से ऐसे किया, ऐसे क्रॉस किया हुआ है। ऐसे एक्स मत पढ़ने लगना कि एक्स लिखा हुआ है, क्रॉस किया हुआ है। एक ऑक्सीजन हो गया, फिर एक और ऑक्सीजन लिया, इसको ऐसे क्रॉस कर करके दिखा दिया। किस चीज को दिखा दिया? इलेक्ट्रॉन को दिखा दिया। अब यहाँ पर ये इसको ऐसे साझेदारी कर लेगा और ये इसको इस प्रकार से साझेदारी कर लेगा। और यहाँ पर देखा हमने नहीं समझ में आया, यहाँ देखना, ये देखो ये ऐसे इसका साझेदारी किया तो इसका गिनना एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ इलेक्ट्रॉन। अब इधर से इसका गिनेंगे तो इसका भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, समझ गए। और इनके बीच में ये दोनों लाइन मिला देंगे तो ओ डबल बॉन्ड ओ यानी कि ओ यहाँ पर द्विआबंध से ओ के साथ जुड़ा हुआ है। यही सब यहाँ लिखा हुआ है।
ये सब यहाँ पर द्विआबंध बन रहा है, ठीक है। क्या अब आप जल के अणुओं को चित्रित कर सकते हैं? H2O को चित्रित कर सकते हैं। तो H2 है और O कितना है? एक है। तो इसका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ऐसे बना देंगे और हाइड्रोजन का एक सही है बच्चों, बिल्कुल सही है सर। अब देखो तो हाइड्रोजन को इस प्रकार से हम लोग कर दें तो हाइड्रोजन का यहाँ अष्टक अष्टक नहीं, ड्यूप्लेट पूरा हो गया, मतलब ये दो यहाँ कंप्लीट हो गया, हाइड्रोजन खुश हो गया। हाई ऑक्सीजन ऑक्सीजन को यहाँ पर इस प्रकार से हम लोगों को दिखाना होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन का भी हो गया। तो ये जो दिख रहा है यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड और यहाँ एक सिंगल बॉन्ड होगा, तो O इस तरीके से सिंगल बॉन्ड के द्वारा जुड़ेगा और H2O बनाएगा, यानी कि जल का निर्माण करेगा। और इसमें देखो दो यहाँ पर इस तरीके से इलेक्ट्रॉन बच गया है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर साझेदारी में भाग नहीं ले रहा है, ये मतलब अलग है, साझेदारी में ये दो इलेक्ट्रॉन भाग ले रहा है, यहाँ ध्यान देना, ठीक है। जो इसके अंदर आ गया वही साझेदारी में भाग ले रहा है। समझ में आ रहा है सारा बात, ठीक है। पेज टू भी तुम्हारा बन गया। अब देखो यहाँ पर नाइट्रोजन के द्विपरमाणु अणु में कैसे बंध हो, आबंध होगा, तो नाइट्रोजन शुरू में ही पढ़ा दिया था, एन ट्रिपल बॉन्ड एन पढ़ने का तुम्हारा। एन क्या होता है? एन होता है सेवन, दो और पाँच, तो ये पाँच को ही यहाँ पर हम लोग दिखाते हैं। नाइट्रोजन के द्विपरमाणु अणु में कैसा आबंध होगा? नाइट्रोजन की परमाणु संख्या साथ इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एवं संयोजन की क्षम, क्या क्षमता होगी? अष्टक प्राप्त करने के लिए नाइट्रोजन को के एक अणु को नाइट्रोजन का प्रत्येक परमाणु तीन इलेक्ट्रॉन देता है। यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन का साझेदारी होगा, जिससे इलेक्ट्रॉन के तीन सहभागी युग्म प्राप्त होंगे। यानी यहाँ एक, दो, तीन सहभागी युग्म प्राप्त हो रहा है, यानी कि तीन तीन इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है। इसे दो परमाणुओं के बीच त्रिआबंध बनना कहते हैं। तो N2 के इलेक्ट्रॉनों के बीच संरचना तथा इसके त्रिआबंध को चित्र यहाँ पर दिखाया गया है। तो हम लोगों ने देखा एकल आबंध होगा, ठीक है, फिर द्विआबंध भी देखा जाता है, फिर त्रिआबंध भी देखा जाता है। अब बोलोगे चौथा चार आबंध पांच आबंध, तो ऐसा नहीं है, बस इसी प्रकार से तीन आबंध हम लोग देखते हैं। उसका भी कारण होता है जो कि आगे कक्षाओं में हम लोग पढ़ेंगे। अब देखो अमोनिया के अणु का अणुसूत्र क्या होता है, NH3। क्या आप इस अणु का इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना को बना सकते हैं? तो NH3 भी तो बहुत आसान हो गया, यहाँ पे बना दिया।
एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये एच हो गया, एच हो गया, एच हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस प्रकार से तुम कर देना और इसको ऐसे थोड़ा दिखा देना, है ना। ये तो मैंने तुम्हें समझाने के लिए बता दिया। इसी प्रकार से जो स्टोव भी मैंने बताया था, तो ये पूरा का ऐसे घेरा हम लोग लगा देंगे यहाँ पर, ये समझ रहे हो ना, इसमें गलती तो नहीं कर दोगे, ठीक है ना। तो चलो अब इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना मैंने हम लोगों ने देख लिया, जिसमें यह दर्शाया गया है कि कैसे सभी चार परमाणुओं को उत्कृष्ट गैस विन्यास की स्थिति प्राप्त हो जाती है, हो जाती है ना। नाइट्रोजन को नियॉन के जैसा और हाइड्रोजन को हीलियम के जैसा, इसका क्या होगा, उत्कृष्ट गैस का ये विन्यास प्राप्त कर लेगा। अब हम मीथेन को देखते हैं जो कार्बन का यौगिक है। ईंधन के रूप में मीथेन का अधिकाधिक उपयोग होता है तथा यह बायोगैस एवं संपीड़ित गैस सीएनजी का प्रमुख घटक है। याद रखना है कि सीएनजी यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का मुख्य घटक क्या है, मीथेन है। बायोगैस का मुख्य घटक क्या है, मीथेन है। तो ये सब बात याद रखना है। और मीथेन के बारे में ही हम लोग को इस चैप्टर में बहुत सारा चीज़ पढ़ना है। यह कार्बन के सर्वाधिक सरल यौगिक में से एक है। बिल्कुल, मीथेन क्या है बच्चों, सी एच फोर है। मीथेन का सूत्र सी एच फोर है। जैसा कि आप जानते हैं हाइड्रोजन की संयोजकता एक है, कार्बन चतुर्संयोजी है। चतुर्संयोजी मतलब कार्बन का संयोजकता चार है, दो और चार, तो ये ना है संयोजकता। तो ये अब कैसे बनाएंगे इसको, तो देखो इस तरीके से बनाएंगे। शुरू में ही बताया था एक दो तीन चार, दो को दिखाएंगे नहीं, दो को नहीं दिखाया जाता, बाहर वाले को दिखाया जाता है। और हाइड्रोजन कितना होता है, एक, तो हाइड्रोजन यहाँ पर एक, हाइड्रोजन यहाँ एक, हाइड्रोजन यहाँ एक, हाइड्रोजन यहाँ एक। बोलो कि ऐसा क्यों दिखाया, क्योंकि चार हाइड्रोजन है। देखो तो यहाँ चार है तो चार लगा दिया। तो अब ये देखो इस तरीके से हो गया तुम्हारा, है ना। अब <clears throat> कार्बन को भी यहाँ पर इस तरीके से साझेदारी को दिखाना होगा। तो इस प्रकार से यहाँ कार्बन का एक दो <clears throat> है ना, तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ हो गया। और हाइड्रोजन का तो दो दो हो ही गया। इस प्रकार से यहाँ मिला भी देंगे इसको, डंडा डंडा, इसमें नहीं मिलाते हैं, बाहर में मिलाएंगे। यहाँ एक दो तीन चार, तो इस प्रकार से ये चार बॉन्ड हो गया और ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। ये कैसा बॉन्ड है बच्चा लोग, सिंगल बॉन्ड इसको कहते हैं। तो इस प्रकार से बन गया तुम्हारा। इस प्रकार दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन के एक युग्म के साझेदारी के द्वारा बनने वाला आबंध सहसंयोजी आबंध कहलाता है।
इसका मतलब हो गया, तुम ऐसे लिख देना सीधे सीधा कि इलेक्ट्रॉन का साझेदारी के द्वारा जो आबंध बनता है उसे क्या कहते हैं? सहसंयोजी आबंध कहते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन कि सहसंयोजी यौगिक किसे कहते हैं? तो वैसे यौगिक जिनका निर्माण सहसंयोजी आबंध के द्वारा होता है उसे सहसंयोजक यौगिक कहते हैं, ये लिख सकते हो। अब देखना, सहसंयोजी आबंध वाले अणुओं में भीतर तो प्रबल आबंध होता है, लेकिन इनका अंतर आणुक बल दुर्बल होता है। यानी कि यदि H2O है, H2O, तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो आबंध है O और हाइड्रोजन के बीच आबंध है वह काफी प्रबल है, लेकिन एक और H2O यहाँ पर लगा दिया गया, एक और H2O, तो काफी सारे अणु यहाँ पर हो गए, तो इनके बीच का जो बॉन्ड है वह क्या होगा, उतना मजबूत नहीं है। इसी को बोल रहा है अंतरा अणुक बल दुर्बल होता है, और इस कारण से इसका क्वथनांक और गलनांक क्या होता है, बहुत कम होता है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि जो सहसंयोजी यौगिक हैं उसका क्वथनांक और गलनांक कम क्यों होता है, तो इसका उत्तर देना कि अणु के बीच में, ये अणुओं के बीच में जो आकर्षण बल है, ये ये एक अणु है, ये एक अणु है, ये एक अणु है, और भी बहुत सारे अणु है, इन सब के बीच में आकर्षण बल क्या है, बहुत कम है, इसलिए इसका क्वथनांक भी कम होगा और गलनांक भी क्या होगा, कम होगा। क्योंकि परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है और आवेशित कण बनते हैं, ठीक है, सामान्यतः ऐसे सहसंयोजी यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं। तो यहाँ पर परमाणु के इलेक्ट्रॉन के बीच क्या होता है, साझेदारी होता है, ठीक है, और आवेशित कण बनते हैं। सामान्यतः ऐसे सहसंयोजी यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं। तो ऐसा सहसंयोजी यौगिक क्या होगा, विद्युत का क्या होता है, कुचालक होता है। जैसे हम लोगों ने आयनिक में पढ़ा सुचालक, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, कुचालक। तो अब देखो यहाँ पर एक तुम्हें येलो बॉक्स मिलेगा, यहाँ जैसे देख सकते हो कार्बन के अपर रूप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अपर रूप क्या होता है, जब कोई एक तत्व अलग-अलग रूपों में पाया जाता है, भिन्न भिन्न रूपों में पाया जाता है, तो उसे ही क्या कहते हैं, उसका अपर रूप कहते हैं। और इस प्रकार से विभिन्न प्रकार के रूपों में पाए जाने के गुण को क्या कहते हैं, अपर रूपता कहते हैं। जैसे कि देखोगे जो कार्बन तत्व है वह हीरा के रूप में पाया जाएगा, ग्रेफाइट के रूप में पाया जाएगा, बकमिंस्टर फुलरीन के रूप में पाया जाएगा, ठीक है। तो ये जो कार्बन है वह अलग-अलग अपर रूप में इसके होते हैं।
तो सबसे पहले अब हीरा देख लो और फिर ग्रेफाइट देख लो। तो यहाँ पर क्या पढ़ना है, यहाँ पर इसका संरचना देखना है। जैसे यहाँ देख सकते हो हीरा का संरचना दिखाया गया है, यहाँ पर ग्रेफाइट का संरचना दिखाया गया है, फिर बकमिंस्टर फुलरीन की संरचना दिखाई गई है। तो बच्चा लोग यहाँ पर जरा ध्यान दो कि ये जो हीरा है इसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन ही है। देखो ये carbon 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 carbon, जैसे हम लोग अभी तो सीखा हम लोगों ने कि कार्बन के चारों ओर चार जगह इस तरीके से खाली है, जहां पर अभी हाइड्रोजन जोड़ा था हम लोगों ने, जोड़ा था ना मीथेन बनाने के लिए। तो यहाँ पर दूसरा तत्व नहीं जोड़ना है, सिर्फ और सिर्फ कार्बन ही यहाँ पर मौजूद है। यानी कि यहाँ पर कार्बन है, कार्बन है, कार्बन है, फिर इससे और अदर कार्बन जुड़ा हुआ है। इस प्रकार कार्बन हीरे के रूप में पाया जाता है। और ठीक यहाँ पर देख सकते हो ग्रेफाइट के रूप में भी यहाँ जो नीला नीला देख रहे हो ये सब क्या है, कार्बन है। ये सब क्या है, कार्बन ही है। तो यहाँ पर अब हम लोग एक एक करके थोड़ा थोड़ा इसके बारे में दो तीन लाइन पढ़ लेते हैं, क्योंकि बहुत जरूरी का ये है। चलो हम लोग देखते हैं। तो हीरा एवं ग्रेफाइट दोनों ही सिर्फ और सिर्फ कार्बन से ही बने होते हैं, या बोलेंगे कार्बन एटम या परमाणुओं से बने होते हैं। कार्बन के परमाणुओं के परस्पर आबंधन के तरीकों के आधार पर ही इनमें अंतर होता है। अब भाई तुम सोचो जरा सा, ये हीरा भी सिर्फ कार्बन का ही बना है और ग्रेफाइट, ग्रेफाइट यदि नहीं समझ में आ रहा है तो तुम्हारा जो पेंसिल का नोक होता है ना, वो भी ग्रेफाइट का बना होता है। तो वो भी किस चीज से बना होता है, सिर्फ और सिर्फ कार्बन ही है। सोचो जरा सा, जरा सा सोचो कि एक हीरा है और एक तुम्हारा पेंसिल का नोक में जो ग्रेफाइट है वो है, उसमें कितना अंतर होता है। यदि अंतर देखा जाए तो यह हीरा है बहुत कठोर होता है, यानी कि कठोरतम पदार्थ होता है, जबकि ग्रेफाइट चिकना पदार्थ होता है। यदि हीरा की बात करें तो ये विद्युत का कुचालक होता है, इससे होकर के विद्युत प्रवाह नहीं होता है। लेकिन यदि ग्रेफाइट की बात करें तो इससे होकर के विद्युत का प्रवाह होता है। अरे भाई ये कैसे हो रहा है? दोनों सिर्फ और सिर्फ कार्बन का ही बना हुआ है, लेकिन इतना इसके गुणों में अंतर, भौतिक गुणों में अंतर कैसे हो जा रहा है? इसका उत्तर यहाँ पर दिया है कि इसमें जो कार्बन परमाणु आपस में जुड़े होते हैं, सजे होते हैं, और उसके बीच में जो आबंध होता है, बॉन्ड होता है, उसके कारण, उसके कारण इसके गुणों में क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा अंतर तुम्हें देखने को मिलेगा। जो संरचना हम लोगों ने देखा ये है तुम्हारा हीरे का संरचना, और ये यहाँ पर किस चीज़ का संरचना है, ग्रेफाइट का संरचना। तो चलो अब हम लोग देखते हैं तो हीरा में भाई संरचना कैसे होता है, क्या लिखोगे यदि क्वेश्चन आएगा कि हीरा की संरचना बताएं।
तो जो हीरा होता है उसमें कार्बन का प्रत्येक परमाणु या बोलेंगे कार्बन परमाणु अन्य कार्बन के चार परमाणुओं के साथ जुड़ा होता है। अभी तो बता दिया कि ये भी कार्बन है तो अन्य ये चार कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक दो तीन और चार कार्बन परमाणुओं से जुड़ा होता है और एक दृढ़ त्रिआयामी यानी थ्री डायमेंशनल संरचना का निर्माण करता है। इसी कारण से ये क्या होता है, बहुत कठोर माना जाता है क्योंकि ये रिजिड स्ट्रक्चर होता है। अब देखो ये हो गया हीरे का संरचना। अब यदि बात करें कि ग्रेफाइट का संरचना कैसा है तो ग्रेफाइट में कार्बन के प्रत्येक परमाणु यानी ये जो कार्बन का परमाणु है सिर्फ और सिर्फ तीन अन्य कार्बन परमाणुओं से ही जुड़ा होता है। अब देखो ये नहीं समझ में आया तो यहाँ पर समझा दे रहा हूं मैं तुम्हें। ये देखो यहाँ पर ये देखना, यदि ये कार्बन है तो इधर एक दो तीन से जुड़ा हुआ है, यदि इसका बात करें तो एक दो तीन से जुड़ा हुआ है, तो इधर भी ये ऐसे ही जुड़ा हुआ है, सब कार्बन यहाँ पर ऐसे ही जुड़े हुए हैं, ठीक है। इस प्रकार से एक कार्बन तीन अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ क्या होता है, एक ही तल पर होता है। अब एक तल मतलब समझो, जैसे एक रोटी यहाँ रख दिया, फिर दूसरा रोटी यहाँ रख दिया, फिर तीसरा रोटी यहाँ रख दिया, तो एक रोटी यहाँ जो रखा उसको एक तल बोलेंगे, उसके नीचे वाले रोटी को दूसरा तल बोलेंगे, फिर उसके नीचे वाले रोटी को तीसरा तल बोलेंगे। तो देख सकते हो ये एक तल हो गया, फिर इसके नीचे दूसरा तल हो गया, फिर इसके नीचे तीसरा तल होगा। अब यहाँ पर देखोगे कार्बन कार्बन के बीच में ये आकर्षण बल यहाँ पर काम करेगा। इस प्रकार से यहाँ बहुत ज़्यादा रिजिड स्ट्रक्चर तुम्हें देखने को नहीं मिलता है, जिस कारण से यहाँ पर ये जो संरचना है वह क्या होता है, ये मुलायम होता है। अब देखो फिर से देख लो कि एक कार्बन तीन अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ एक ही तल पर षटकोणीय व्यूह मिला मिलता है। तो एक दो तीन चार पाँच छः षटकोणीय इस प्रकार से ये बनाता है, ठीक है ना। इसमें से एक आबंध द्विआबंध होता है। अब देखो कार्बन परमाणु इधर से इधर से ऐसे, तो एक वो यहाँ पर क्या हो गया, द्विआबंध हो जाएगा। अब ये द्विआबंध के कारण ही यहाँ पर इसके कारण कार्बन की संयोजकता तो पूर्ण हो जाती है, लेकिन इसी के कारण यह विद्युत का सुचालक भी हो जाता है। ये भी बात याद रखना होगा। तो आगे पढ़ोगे तुम लोग कि कैसे इसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होगा, जिस कारण से ये विद्युत का क्या होगा, सुचालक होगा। तो जो हीरा का संरचना है, इस संरचना के कारण ही इसमें विद्युत प्रवाहित नहीं होता है, और जो ग्रेफाइट का संरचना है, इस संरचना के कारण ही इसमें विद्युत प्रवाह होता है। ग्रेफाइट की संरचना षटकोणीय तल एक तल के ऊपर दूसरे तल में व्यवस्थित होता है, जैसे मैंने बताया।
जैसे रोटी एक के रोटी के ऊपर दूसरा रख दो, दूसरे के तीसरा, तीसरे के ऊपर चौथा, वैसे ही ये सजा हुआ रहता है। इन दो भिन्न विभिन्न संरचनाओं के कारण हीरे एवं ग्रेफाइट के भौतिक गुणधर्म बहुत ज़्यादा अलग होते हैं, जबकि उनके रासायनिक गुणधर्म क्या होंगे? समान होंगे। तो हीरा अब तक का ज्ञात सर्वाधिक कठोर पदार्थ है, यह भी तुमने जान ही लिया। अब देखो, ग्रेफाइट कैसा होता है? चिकना होता है तथा फिसलनशील होता है, यह भी जान लिया। अब यदि क्वेश्चन आएगा कि हीरा और ग्रेफाइट में अंतर करें तो उसका जो भौतिक गुण में अंतर बताया मैंने, वो तुम कर सकते हो। पिछले अध्याय में आपने जिन अधातुओं के बारे में अध्ययन किया है, उनके विपरीत ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। अभी तो पढ़ा दिया कि ये इलेक्ट्रिसिटी को क्या करता है, कंडक्ट करता है, कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। क्यों होता है वो अभी थोड़ा सा बता ही दिया इसके संरचना के कारण। अब देखो, जो शुद्ध कार्बन होता है उसको अत्यधिक उच्च दाब एवं ताप पर यदि हम लोग उसको उपचारित करेंगे तो हीरे को संश्लेषित किया जा सकता है, यानी सिंथेटिक जो हीरा है उसको बनाया जा सकता है, सिंथेटिक डायमंड बनाया जा सकता है। और ये भी बिल्कुल वैसा ही होता है हीरे के जैसा, लेकिन आकृति में क्या होगा, छोटा होता है। अब यदि किसी जौहरी के पास इसको ले जाओगे तो प्राकृतिक हीरा और ये जो तुम प्रयोगशाला में ये हीरा जो बनाया जा रहा है, इसमें वो विभेद बहुत आसानी से नहीं कर पाएगा। अब फुलेरीन कार्बन अपररूप का अन्य वर्ग है। इसमें सबसे प्रसिद्ध कौन है? सी सिक्सटी की पहचान की गई, जिसमें कार्बन के परमाणु फुटबॉल के रूप में व्यवस्थित होते हैं। खुद ही देख सकते हो ये फुटबॉल के रूप में यहाँ व्यवस्थित है। और यह अमेरिका आर्किटेक्ट बकमिंस्टर फुलर द्वारा डिजाइन किए गए जियोडेसिक गुंबद के समान लगता है। इसका जो आकृति है वह जियोडेसिक गुंबद के जैसा लगता है, जो किसने डिजाइन किया था तो बकमिंस्टर फुलरीन ने, इसलिए इसे हम लोग फुलरीन के नाम से भी जानते हैं। समझ गए बच्चा लोग? क्या भारी है जी, बहुत आसान है, एक एक लाइन में पढ़ा रहा हूँ और जो क्वेश्चन आ रहा है वो भी मैं सिखाते चला जा रहा हूँ। अब देखो कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति, ये क्या करता है, वर्सटाइल नेचर ऑफ कार्बन, ये क्या कह रहा है, ध्यान से सुनो। तो विभिन्न तत्वों एवं यौगिकों में हमने इलेक्ट्रॉन की साझेदारी द्वारा सहसंयोजी आबंध का निर्माण देखा। अभी तो देखा कि कैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर के सहसंयोजी यौगिक का निर्माण कर रहा है।
हमने सरल कार्बन यौगिक मीथेन की संरचना भी देखी। अध्याय के आरंभ में हमने देखा कि कितनी वस्तुओं में कार्बन पाया जाता है। तुमने देखा ना कि कितने सारे वस्तुओं में कार्बन पाया जाता है। वस्तुतः हम स्वयं भी कार्बन के यौगिक से बने हुए हैं। हमारा शरीर, जंतुओं का शरीर, पौधों का शरीर मुख्य रूप से किस चीज़ से बना हुआ है? कार्बन से बना हुआ है। हाल ही में रसायन शास्त्रियों द्वारा सूत्र सहित कार्बन यौगिकों की गणना की गई है जो लगभग कई मिलियन है, कई मिलियन। तो भाई यहाँ से प्रश्न उठता है कि भाई कार्बन इतने ज़्यादा यौगिकों का निर्माण कैसे करता है? अन्य सभी तत्वों के यौगिक को एक साथ रखने पर भी कार्बन के यौगिकों की संख्या उससे कहीं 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 अधिक है। ऐसा क्यों है भाई? कार्बन यौगिकों की संख्या इतनी ज़्यादा क्यों है? यह गुणधर्म केवल कार्बन में ही मिलता है और किसी तत्व में नहीं मिलता है। और इसी कारण से कार्बन का एक अलग से रसायन ही बना दिया, कार्बनिक रसायन में हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो सहसंयोजी बंध की प्रकृति के कारण कार्बन में बड़ी संख्या में यौगिक बनाने की क्षमता होती है। कार्बन दो कार और कार्बन में दो कारक देखे गए हैं। तो यदि क्वेश्चन तुम्हारा आएगा कि भाई कार्बन में बहुत सारे यौगिक कार्बन क्यों बनाता है, इसका क्वेश्चन का आंसर करिए। तो उसका आंसर में सबसे पहला क्या आंसर आता है? श्रृंखलन यानी कि कैटेनेशन। अब ये एक नया क्वेश्चन भी पूछ सकता है अलग से तुमसे कि भाई श्रृंखलन या कैटेनेशन क्या है। तो कार्बन का जो परमाणु है वह अन्य कार्बन के ही परमाणुओं के साथ आबंध बनाता है और इसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? श्रृंखलन कहते हैं। और इसी कारण से बड़ी संख्या में अणु का निर्माण होता है। तो इसे ही क्या बोलेंगे हम लोग? श्रृंखलन बोलेंगे यानी कैटेनेशन बोलेंगे। इन यौगिकों में कार्बन की लंबी श्रृंखला, कार्बन की विभिन्न शाखाओं वाली श्रृंखला तथा वलय में व्यवस्थित कार्बन में भी पाए जाते हैं। अब दूसरा पॉइंट समझो कि कार्बन का इतना ज़्यादा यौगिक क्यों बनता है? क्योंकि कार्बन जो है ऐसे श्रृंखला बना सकता है, फिर कार्बन जो है इस प्रकार से तुम्हारा चेन, तुम्हारा ब्रांच भी बना सकता है। देखो इसे ब्रांच होता है। और फिर कार्बन जो है इस प्रकार से, इस प्रकार से रिंग का भी निर्माण कर सकता है। तो तीनों प्रकार से कार्बन एकदम चेन बना सकता है, ब्रांच बना सकता है, रिंग बना सकता है, ठीक है, यानी लंबी श्रृंखला बना सकता है हिंदी में बोले तो, या फिर शाखा वाली श्रृंखला बना सकता है, या रिंग मतलब वलय बना सकता है। तो ये कार्बन का क्या हो गया? गुण हो गया। तो दो चीज़ तुमने देखा तीसरी और बात है इसमें कि कार्बन कार्बन के ही परमाणुओं से एक आबंध, द्विआबंध और त्रिआबंध से भी जुड़ सकता है। यानी carbon single bond carbon carbon double bond carbon या कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन भी बना सकता है। तो ये तीन बातें आ गई, यहाँ ध्यान से तुमने समझा। अब देखो क्या बोलता है। अब यहाँ दो नया बात बोलता है, एक बोलता है संतृप्त यौगिक और दूसरा क्या बोलता है असंतृप्त यौगिक। इस ये क्या चीज़ है पूछेगा। संतृप्त यौगिक यानी सेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड किसे कहेंगे, अनसेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड किसे कहेंगे। तो जब कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एक आबंध होगा, यानी कि कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन, और इधर भी सब सिंगल ही बॉन्ड हो रहा है, यानी सिंगल बॉन्ड जब रहेगा, एकल आबंध रहेगा, तो उस प्रकार के यौगिकों को क्या बोलते हैं हम लोग, उस प्रकार के यौगिक को बोलते हैं संतृप्त यौगिक। याद हो गया, बहुत आसान था सर, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब कार्बन कार्बन परमाणुओं के बीच में द्विआबंध या फिर त्रिआबंध वाले यौगिकों का निर्माण होगा तो उससे हम लोग क्या बोलते हैं, असंतृप्त यौगिक बोलते हैं, जो कि आगे भी मैं पढ़ाऊंगा एक बार तुम्हें, ठीक है। कार्बन यौगिकों में जिस सीमा तक श्रृंखलन का गुण पाया जाता है वह किसी और तत्व में नहीं मिलता, यानी कि इसका जो चेन है बहुत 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 लंबा देखा जाता है। अब देखो, सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाता है जिसमें सात या आठ परमाणुओं तक की श्रृंखला हो सकती है। अब देखो सिलिकॉन भी कैसा है, कार्बन के जैसा है, क्योंकि ऐसा ही चौदह होता है और इसमें भी दो, आठ और लास्ट में चार इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन में भी होता है। लेकिन इसका जो श्रृंखला होता है वो सात या आठ परमाणुओं तक ही सीमित है। लेकिन यह यौगिक अति अभिक्रियाशील होते हैं। कार्बन कार्बन आबंध अत्यधिक प्रबल होता है। यह भी ध्यान देने वाला है कि कार्बन कार्बन का जो बॉन्डिंग होता है वो बहुत ज़्यादा प्रबल होता है, अतः यह अस्थाई होता है। फलस्वरूप अनेक कार्बन परमाणुओं के साथ आपस में जुड़े हुए अनेक यौगिक हमें प्राप्त होते हैं। अब देखो, ये तो सारा बात हो गया कार्बन के बारे में। पहला श्रृंखलन हो गया, फिर दूसरा देखा तुमने कि वलय बनाएगा, शाखा बनाएगा, लंबी श्रृंखला बनाएगा, शाखा बनाएगा, वलन बनाएगा। तीसरा तुमने देखा सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड बनाता है। लेकिन और भी इसमें खास गुण है कि कार्बन का संयोजकता चार होता है, अतः इसमें कार्बन के चार अन्य परमाणुओं अथवा कुछ अन्य एक संयोजक तत्वों के परमाणुओं के साथ आबंधन बनाता है। यानी कि कार्बन जो है स्वयं तो कार्बन से जुड़ता ही है, साथ में हाइड्रोजन से भी जुड़ सकता है, नाइट्रोजन से भी जुड़ सकता है, ऑक्सीजन से भी जुड़ सकता है। इस प्रकार से ये oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine और बहुत सारे तत्वों के साथ यौगिक बनाता है। तो ये पॉइंट भी तुम याद रख लो।
तो देखा इतने सारे यदि इसमें गुण हैं, इसी कारण तो कार्बन का बहुत सारा कंपाउंड हम लोगों को देखने को मिलता है। अधिकतर अन्य तत्वों के साथ कार्बन द्वारा बनाए गए आबंध अत्यंत प्रबल होते हैं। अब देखो दूसरा टॉपिक आ गया, वहां तक खत्म हो गया बात। तो अधिकतर अन्य तत्वों के साथ जो कार्बन अपना आबंध बनाता है वो बहुत प्रबल होता है, जिनके फलस्वरूप ये यौगिक अतिशय रूप से अस्थायी होते हैं। कार्बन द्वारा प्रबल आबंधों के निर्माण का एक कारण इसका छोटा आकार है। अब कार्बन क्या है, सी सिक्स है तुम्हारा, तो ये छोटा परमाणु है। इस छोटे परमाणु के कारण ही क्या होता है, इसके द्वारा जो आबंध बनाया जाता है वह काफ़ी क्या होता है, प्रबल होता है। इस छोटे आकार के कारण इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्म को नाभिक मजबूती से पकड़े रहता है। सहभागी युग्म समझ लिया है तुमने, जो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन का साझेदारी हो रहा है वही क्या है, सहभागी युग्म होता है। बड़े परमाणु वाले तत्वों से बने आबंध तुलना में अत्यंत दुर्बल होते हैं, ठीक है ना। तो कार्बन छोटा आकार के कारण इसका आबंध प्रबल होता है, लेकिन वैसे परमाणु जिसका आकार बड़ा होता है उसके द्वारा बनाया गया आबंध क्या होगा, छोटा होगा। अब चलो कार्बनिक यौगिक। तो कार्बन में पाए जाने वाले दो विशिष्ट लक्षण, पहला है चतुःसंयोजकता और दूसरा है श्रृंखला, श्रृंखलन से बड़ी संख्या में यौगिकों का निर्माण होता है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ भी बता दिया जो मैंने ऊपर पूछा था। चतुःसंयोजकता मतलब क्या हो गया, एक दो तीन चार, इसका चार संयोजकता है और इस चार संयोजकता और साथ ही श्रृंखलन माने कार्बन का ये तुम्हारा गुण की कार्बन के साथ ही ये बॉन्ड बना सकता है, तो वो हो गया श्रृंखलन। तो ये दो गुण के कारण कार्बन बहुत संख्या में क्या कर लेता है, यौगिकों का निर्माण करता है। अनेक यौगिकों के कार्बन अकार्बनिक परमाणु अथवा परमाणु के समूह विभिन्न कार्बन श्रृंखलाओं से जुड़े होते हैं। मूल रूप से इन यौगिकों को प्राकृतिक पदार्थ से प्राप्त किया गया था तथा यह समझा गया था कि ये कार्बन यौगिक अथवा कार्बनिक यौगिक केवल सजीवों में ही निर्मित हो सकते हैं। अर्थात यह माना गया कि उनके संश्लेषण के लिए एक जीवन शक्ति आवश्यक थी। तो 1828 में फ्रेडरिक वोलर ने वोहलर ने अमोनियम साइनेट से यूरिया बनाकर इसे असत्य प्रमाणित किया था। लेकिन कार्बाइड, कार्बोनेट तथा बाइकार्बोनेट लवणों के अतिरिक्त सभी कार्बन यौगिकों के अध्ययन अभी तक कार्बनिक रसायन के अंतर्गत आते हैं। सीधा सीधा बात है भाई, समझो जरा सा।
तो कार्बनिक रसायन हम लोग पढ़ते हैं और कार्बनिक रसायन क्या होता है? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। और उस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग कार्बनिक यौगिकों को पढ़ते हैं, यानी कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को पढ़ते हैं। तो शुरू से ही यह बताया गया कि ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो जीवित पदार्थ से प्राप्त होता है। यही बात यहाँ लिखा हुआ है कि जो भी ऑर्गेनिक पदार्थ है वह जीवित पदार्थ से प्राप्त होता है, चाहे वो प्लांट्स हो चाहे वो एनिमल हो, निर्जीव से इसे प्राप्त नहीं किया जा सकता है। लेकिन फ्रेडरिक वोहलर जो थे उन्होंने अमोनियम साइनाइट साइनेट से यूरिया बनाया था और जो, जो कि बताया गया कि यह क्या है, इनऑर्गेनिक पदार्थ से बना हुआ है, यानी कि ये अकार्बनिक पदार्थ से प्राप्त हुआ है। समझ गए? तो इस प्रकार से उसके बाद ये संकल्पना क्या हो गया, ये समाप्त हो गया। और इसी के साथ यहाँ थोड़ा सा और समझना है कि जो कार्बाइड होता है, कार्बोनेट होता है और बाइकार्बोनेट होता है, उसको हम लोग अकार्बनिक रसायन में पढ़ते हैं, यानी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री उसको बोलते हैं इंग्लिश में, इनऑर्गेनिक और केमिस्ट्री। तो आगे चल के तुम लोग जैसे कि इलेवन ट्वेल्व में जाओगे तो तुम लोगों को इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा, फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा। ये तीन मुख्य रूप से केमिस्ट्री को बांट करके हम लोग पढ़ते हैं। तो ऑर्गेनिक में हम लोग कार्बन से रिलेटेड जो भी कंपाउंड्स होते हैं और उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उसको पढ़ते हैं। ऑर्गेनिक मतलब क्या हो गया, कार्बनिक रसायन। समझ गए? अब देखो संतृप्त एवं असंतृप्त कार्बन यौगिक। तो मीथेन की संरचना हम पहले ही समझ चुके हैं, समझ गए हो ना कि मीथेन में सी सिंगल बॉन्ड सी होता है और सब तरफ क्या लगा रहता है, हाइड्रोजन। तो तुम जल्दी से बता दो, जैसे मैंने बताया था, यदि ये कार्बन कार्बन के बीच में एकल आबंध है, ठीक है, एकल आबंध है, तो इसे क्या कहेंगे, इसे बोलते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन। ठीक है, वो पढ़ा रहा हूं मैं। तो ये संतृप्त कार्बनिक यौगिक हो गया, समझ गया ना। तो कार्बन एवं हाइड्रोजन से बनने वाले अन्य यौगिक एथेन है, जिसका सूत्र क्या है, सी टू एच सिक्स है, है ना। तो दूसरा एक है तुम्हारा सी टू एच सिक्स, ये, ये तो, ये तो तुम्हारा एथेन हो गया। मीथेन ऐसे था सी एच फोर था, सी एच फोर क्या था, मीथेन। ये देखो ये मीथेन है और ये वाला क्या हो गया, एथेन हो गया। तो यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में क्या हो गया, सिंगल बॉन्ड हो गया, इसलिए इसको बोलते क्या है हम लोग, संतृप्त बोलते हैं। सरल कार्बनिक यौगिकों की संरचना प्राप्त करने के लिए सबसे पहले कार्बन के परमाणुओं को एक आबंध के द्वारा आपस में जोड़ा जाता है तथा फिर कार्बन का शेष संयोजकता को संतुष्ट करने के लिए हाइड्रोजन के परमाणुओं का उपयोग करते हैं। जैसे कि देखो, सबसे पहले कार्बन और कार्बन को जोड़ दिया। तो जरा ये तुम ध्यान रखना कि कार्बन के अगल बगल चार डंडा हम लोगों को लगाना होता है, जिससे कि इसका संयोजकता पूरा होगा। क्यों पूरा होगा? देख लो, यदि हम लोग इलेक्ट्रॉन गिनेंगे तो एक और दो इलेक्ट्रॉन तो अगल बगल आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए तो तीन और चार, पाँच और छः, सात और आठ, ठीक है? यदि इस कार्बन का गिनेंगे तो इसके लिए भी एक गिनेंगे और दो तो बाकी और चाहिए तो तीन, चार, पाँच, छः, सात और क्या कहेंगे आठ। यानी कि ये डंडा यदि बना दें तो अगल बगल कोई ना कोई यहाँ पर क्या होना चाहिए, तत्व लगा होना चाहिए। तो इसको हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं। समझ रहे हो बात? तो इस प्रकार से यहाँ अष्टक पूरा हो जाएगा कार्बन का। तो कुल मिला के तुम्हें समझना है कि कार्बन के अगल बगल चार डंडा इस प्रकार से जरूरी है, तभी हम लोग बोलेंगे कि इसका क्या हुआ है, अष्टक पूरा हुआ है। जैसे देखो सी डबल बॉन्ड सी कर दिया, तो अब तुम बताओ कि अगल बगल इस कार्बन के कितना डंडा लगाया जाए, तो दो, एक ऊपर एक इधर, इसका तो एक ऊपर एक इधर। क्यों? क्योंकि इसका गिनो, इसका तो एक दो तीन और चार हो गया ना चार डंडा। अब इस कार्बन का गिनो तो एक दो तीन और ये चार, ठीक है ना। यानी कि कार्बन के अगल बगल, अब देखो यदि मैं ऐसे कर दूं इस प्रकार से तो ये सही है कि गलत है, बताओ बच्चों। ये गलत हो जाएगा, क्योंकि देखना इस कार्बन का गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच डंडा हो गया, लेकिन मैंने तुम्हें सिखाया है कि इसके अगल बगल चार ही डंडा होना चाहिए। इसका मतलब सी डबल बॉन्ड सी लिखेंगे तो इसके अगल बगल दो और लगा सकते हैं, इसके अगल बगल भी दो और डंडा हम लोग लगा सकते हैं। अब जल्दी से बता दो, यदि कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन होगा तो इसके अगल बगल कितना डंडा होगा, तो एक यहाँ और एक यहाँ, बस, क्योंकि अगल बगल कितना होना चाहिए, चार ही होना चाहिए। तो यहाँ भी देख सकते हो ये सारी बातें लिखी गई हैं। प्रत्येक कार्बन परमाणु की तीन संयोजकता असंतुष्ट रहती है, अतः प्रत्येक का आबंध तीन हाइड्रोजन परमाणुओं के साथ किया जाता है। कुल मिला के यहाँ कंफ्यूज मत हो, सीधे सीधा समझ लो कि यदि एक कार्बन है तो उसके चारों ओर इस तरीके से चार डंडे होने चाहिए और उसमें कोई ना कोई परमाणु, जैसे मान लो यहाँ हाइड्रोजन जोड़ दिया या फिर यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और और चार डंडा हो गया ना, तो यहाँ ओ जोड़ दिया, यहाँ एच जोड़ दिया, यहाँ एच जोड़ दिया, ठीक है। अब यहाँ पर इस कंपाउंड का एक स्पेशल नाम होगा, इसका स्पेशल नाम होगा, यहाँ भी एच लगाना होगा, इसका एक खास नाम होगा, उनको आगे हम लोगों को पढ़ना होता है, समझ गए। क्या आप इसी प्रकार प्रोपेन की संरचना चित्रित कर सकते हैं जिसका आणविक सूत्र सी थ्री एच एट होता है?
तो यहाँ पर इसी को दिखाया गया है, प्रोपेन की संरचना को यहाँ मैं दिखा देता हूँ। सी थ्री है तो एक दो तीन हम लोगों ने लिख दिया, और एच आठ है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हम लोगों ने इस तरीके से लिख दिया। लेकिन अभी तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि यार ये प्रोपेन क्या है, इसकी संरचना ऐसे कैसे हो रही है, तो ये आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, इसलिए कंफ्यूज यहाँ पर मत हो। अब यहाँ द्विआबंध वाला देखो किस प्रकार से हम लोगों ने संरचना बना दिया है। ये देखो, ये एक कार्बन हो गया और ये दूसरा कार्बन हो गया, एक दो तीन चार ऐसे बनाएंगे, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर देखोगे कि यहाँ दो हाइड्रोजन यदि हम लोगों ने बना दिया और यहाँ पर दो हाइड्रोजन हम लोगों ने यदि बना दिया तो ये हाइड्रोजन का यहाँ पर क्या हो गया, इस तरीके से दो इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गया। लेकिन यदि हम लोग बात करें कार्बन की, तो इस कार्बन का देखो एक दो तीन चार पाँच छः हुआ, लेकिन आठ चाहिए तो दो इधर से ये ले लेगा, तो इसका इस प्रकार से कंपाउंड बन जाएगा। अब गिन के देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ हो गया। अब इस कार्बन का देखेंगे हम लोग तो यहाँ से दो ऐसे हो जाएगा और ये दो ऐसे ले लेगा। और तुम्हें ही पता ही है कि ये वाला यदि हम लोग यहाँ पर नहीं लिखेंगे लेकिन बाहर में लिखेंगे कि इस तरीके से इसके लिए हम लोग एक बॉन्ड देंगे और इसके लिए एक बॉन्ड देंगे तो ऐसे बन जाएगा और ये एच हो जाएगा, ये एच हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? ये सारा यदि तुमने शुरू से पढ़ा है तो सब समझ में आ रहा होगा। हाइड्रोजन एवं कार्बन के एक अन्य यौगिक सी टू एच टू है जिसे एथाइन कहते हैं। अब एथाइन का कैसे फॉर्मूला हो गया, तो सी दो है और एच भी दो है, तो इसके बीच में हम लोग ट्रिपल बॉन्ड लगाएंगे और एच यहाँ लिख देंगे, एच यहाँ लिख देंगे, यही हो जाता है एथाइन हो जाता है। तो यहाँ देखना इसके बीच में ट्रिपल बॉन्ड है और इसके बीच में डबल बॉन्ड है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, सं-, असंतृप्त कार्बन कंपाउंड भी इसे कहेंगे, असंतृप्त कार्बन कंपाउंड, ये उसका उदाहरण हो गया। अब जरा देखो, श्रृंखलाएं हैं, शाखाएं हैं एवं वलय हैं। तो श्रृंखला, शाखा, वलय सब तो मैंने दिखाई दिया है तुम्हें। ये देखो, यदि कार्बन कार्बन सीधा सीधा है तो ये हो जाएगा श्रृंखला, एक दो तीन चार इस तरीके से श्रृंखला। तो यार तुम बताओ इसके आगे पीछे इधर कुछ लगेगा कि नहीं लगेगा? बिल्कुल यहाँ कुछ ना कुछ लगा होना चाहिए। यहाँ एच लगा दो, यहाँ सी एल लगा दो, एच लगा दो, कुछ ना कुछ यहाँ पर तुम्हें लगाना पड़ेगा, ठीक है, बी आर लगा दो, है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पर, यहाँ पर कुछ ना कुछ ये सब लगा रह सकता है, लेकिन जरूरी है ये सिर्फ ऐसा लिख देना ये सही है नहीं, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि कार्बन के चारों ओर चार डंडा एकदम जरूरी है। तो इस प्रकार से ये हो गया श्रृंखला।
और फिर इस प्रकार से ये क्या होता है, ब्रांच्ड होता है, जो कि आगे पढ़ देखो ये हो गया श्रृंखला और ये हो गया तुम्हारा ब्रांच। तो वो सारा नोमेनक्लेचर में हम लोग पढ़ते हैं, नामकरण में पढ़ते हैं। और जबकि ये वाला हो जाता है वलय। तो तुम बताओ ये सही है? नहीं, ये सर सही नहीं है, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन तो कहीं दिख ही नहीं रहा है। चलो तो बताओ इसमें कितना हाइड्रोजन जोड़ सकते हैं? तो दो, क्योंकि एक दो यहाँ ऑलरेडी है तो दो और जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से देखो, इस प्रकार से इसका संरचना ये वाला हो गया तुम्हारा वलय वाला संरचना, यही है वलय का संरचना। एक बेंजीन है सी सिक्स एच सिक्स, इसका संरचना को इस प्रकार से बना सकते हैं। एक दो तीन चार पाँच और छः बनाएंगे। एक जगह सिंगल बॉन्ड देंगे तो एक जगह double single double single double, कहीं भी डबल और सिंगल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम जरा बताओ यहाँ पर कितना हाइड्रोजन मैं जोड़ूं? तो गिनोगे तो एक, यहाँ मैं दूसरे पेन से गिन देता हूँ, एक, यहाँ देखो दो तीन और ये एक लगाएंगे लाइन। इसमें भी कितना लाइन लगाएंगे? एक। इस, इस कार्बन में भी कितना लगाएंगे? तो एक दो तीन, तो एक लगाएंगे चार। इसमें भी एक, इसमें भी एक, इसमें भी एक। इस प्रकार से यही क्या हो जाता है, बेंजीन तुम्हारा हो जाएगा। समझ में आ गया ये सारा चीज, ठीक है ना। अब केवल कार्बन एवं हाइड्रोजन वाले ये सभी कार्बन यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। तो बेसिकली हम लोग को हाइड्रोकार्बन ही सीखना है। तो कार्बन और हाइड्रोजन से बने यौगिकों को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइड्रोकार्बन। इनमें से संतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्केन कहलाते हैं। ऐसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें एक या दोहरे आबंध होते हैं एल्कीन, और थ्री आबंध वाले को एल्काइन कहते हैं। तो चलो इसी को हम लोग को मुख्य रूप से सीखना है। तो हम लोगों ने क्या सीखा, हाइड्रोकार्बन। तो हाइड्रोकार्बन का आगे क्लासिफिकेशन सीखोगे तो हाइड्रोकार्बन का एक हो जाता है तुम्हारा एसाइक्लिक, यानी कि ये चेन वाला हो जाएगा हाइड्रोकार्बन, ठीक है। और दूसरा हो जाएगा तुम्हारा cyclic, C Y C L I C, ठीक है। दो प्रकार के हाइड्रोकार्बन हम लोगों को पढ़ना होता है। और ये जो ये वाला जो है ये हम लोग को यहाँ नहीं पढ़ना है, यही हम लोग को पढ़ना है। इसमें सबसे पहले कहते हैं एल्केन, एल्केन, दूसरे को कहते हैं एल्काइन, और तीसरे को कहते हैं हम, हम लोग, ओहो एल्कीन की जगह एल्काइन लिखा गया, चलो एल्कीन, और तीसरे को कहते हैं एल्काइन, ठीक है। अब मैं सिखा रहा हूँ, समझो जरा सा। तो हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन। तो हाइड कार्बन एवं हाइड्रोजन, बस दो ही चीज इसमें रहेगा, और इन दोनों से मिलकर के यदि यौगिक का निर्माण होता है, यानी कि बहुत सारे यौगिकों का निर्माण होता है, तो उसे क्या बोलते हैं, हाइड्रोकार्बन।
तो अब ये जो हाइड्रोकार्बन है मुख्य रूप से तीन प्रकार का हम लोगों को पढ़ना है, चेन वाला, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। तो ये हाइड्रोकार्बन कैसे बनता है, इसका एक फॉर्मूला होता है। जैसे एल्केन जो है इसमें C N H two N plus two ये फॉर्मूला होता है। एल्कीन का फॉर्मूला होता है C N H two N और अल्काइन का फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. तो बोलोगे ये क्या है? ये संख्या है, मतलब एन क्या हो सकता है, एक दो तीन चार कुछ भी हो सकता है। अब फिर से समझो, मतलब कि एल्केन में क्या होगा, कार्बन और हाइड्रोजन होगा। एल्कीन में क्या होगा, कार्बन और हाइड्रोजन होगा। एल्काइन में क्या होगा, कार्बन और हाइड्रोजन होगा। तो जितना कार्बन का संख्या रहेगा उससे ये दो गुना होगा, जितना कार्बन का संख्या रहेगा इससे दो गुना, कार्बन का संख्या इससे दो गुना। लेकिन थोड़ा सा और बात है कि एल्केन में जितना ये संख्या है उससे दो गुना और दो और जोड़ना पड़ेगा, और इसमें जस्ट दो गुना ही होता है और इसमें दो कम होता है। जैसे अब समझो, जैसे कार्बन दो हो गया तो हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, चार। ये n बराबर टू है तो टू एन बराबर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। C यदि तीन है तो H क्या होगा, छः। सी फोर है तो H क्या हो जाएगा, आठ। सी फाइव है तो H क्या हो जाएगा, टेन। सी सिक्स है तो H क्या हो जाएगा, बारह। इस प्रकार से ये जो सारे कंपाउंड मैंने बनाए हैं इसे कहते हैं एल्कीन। तो एल्कीन में क्या होता है, जितना कार्बन होता है हाइड्रोजन उसका जस्ट डबल हो जाता है। अब ध्यान से देखो तो एल्कीन क्या होता है सर, एल्कीन में जस्ट डबल से दो ज़्यादा होता है। यदि हम लोग सी दो लिखें तो एच चार प्लस दो यानी कि छः हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा तुम्हारा सी दो एच छः। यदि सी तीन लिखें तो एच क्या हो जाएगा, तीन गुना दो प्लस दो यानी सी थ्री तो एच हो जाएगा एट, सी फोर तो एच हो जाएगा टेन, सी फाइव तो एच हो जाएगा बारह, सी सिक्स तो एच हो जाएगा तुम्हारा चौदह। समझ में आ गया? तो इस तरीके से C N H two N वाला हो जाएगा एल्कीन, यानी जस्ट डबल वाला हो जाता है एल्कीन, जस्ट डबल से दो ज़्यादा वाला हो जाता है एल्केन। लेकिन यहाँ दो कम हो जाएगा, जैसे सी दो है तो एच चार हो गया, उसमें से दो घटा दो तो सी दो तो एच दो हो जाएगा। इसको यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो यानी कि दो कम हो जाएगा, तो सी थ्री हो जाएगा तो एच फोर, सी फाइव हो जाएगा तो चार पाँच दूना दस में से दो गया आठ, सी सिक्स हो जाएगा तो छः दूना बारह में से दो गया दस, सी सेवन हो जाएगा तो सात दूना चौदह में से दो गया बारह, सी आठ हो जाएगा तो आठ दूना सोलह में से दो गया चौदह। इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, एल्काइन हो जाएगा।
अब यहाँ पर आगे यदि देखेंगे तो एल्केन में कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, एल्कीन में कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है और एल्काइन कहीं ना कहीं डबल बॉन्ड होगा, ये बात ध्यान देना, कहीं ना कहीं एक जगह जरूर डबल बॉन्ड होना चाहिए, जबकि एल्काइन में कहीं ना कहीं एक जगह ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। जैसे अब देखो सी टू एच फोर हम लोग बनाएंगे तो सी टू, तो इनके बीच में दो सी हो गया ना, एगो कार्बन यहाँ एगो कार्बन यहाँ, तो इनके बीच में डबल बॉन्ड होना चाहिए। और बाकी तो हाइड्रोजन तुम्हें बताया ही है, लगाना होगा तो दो लगा देंगे, क्यों? क्योंकि चार डंडा गिनना है, यहाँ भी दो लगा देंगे क्योंकि यहाँ चार डंडा गिनना है। तो इस प्रकार ये क्या हो गया, एल्कीन। यदि एल्केन बात करें तो सी यदि दो है तो इसके बीच में कैसा बॉन्ड होगा, सिंगल बॉन्ड। और एच बताओ अपने मन से कितना होगा, तो छः, तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ एच खुद लगा लेना, सब तरफ एच लगा लोगे। तो इस प्रकार से ये हो गया तुम्हारा एल्केन, ये हो गया एल्कीन। अब अल्काइन में देखो जल्दी बताओ, तो सी ट्रिपल बॉन्ड सी हो जाएगा, इसको हम लोग बनाएंगे पहले वाले को, तो, तो यहाँ एक गो एच और यहाँ एक गो एच हो जाएगा, तो ये हो गया एल्काइन। समझ गए? तो यहाँ से जो तुम्हें सबसे पहला चीज सीखना चाहिए वो है अल्केन, अल्कीन और अल्काइन को पहचानना। कि यदि कभी दे दिया कि बताइए कि इसमें अल्केन कौन सा है, एल्कीन कौन सा है और एल्काइन कौन सा है, तो तुम्हें पहचानना होगा। तो ज-, इसको कैसे पहचाना भाई, बहुत आसान है। जैसे ही, जैसे कि सी टू एच फोर, तो तुम ध्यान से देखो कि ये वाला यहाँ पर जितना इसके जस्ट डबल हो जाएगा, दो गुना होगा। तो यदि जैसे ही ये दो गुना दिखे तो जल्दी से पहचान लेना कि अरे ये तो एल्कीन है। और यदि यहाँ सी थ्री एच सिक्स दे दिया जाए तो जल्दी बताओ क्या है, एल्कीन है। सी फोर, तो एच कितना लिख दूं, आठ। बहुत सही बच्चा लोग, ये हो गया एल्कीन। अब यहाँ ध्यान देना कि जैसे सी फोर है और एच चार दूना आठ में से दो गया छः, तो ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एल्काइन। और यदि यहाँ लिख दिया गया सी दो एच दो दूना चार और दो छः, तो ये क्या हो जाएगा, एल्केन। यानी कि एल्केन में दो बढ़ जाएगा, एल्कीन में दो जस्ट डबल होगा और एल्काइन में दो घट जाएगा। इस प्रकार से तुम इसको बना सकते हो। अब तुम्हें एल्कीन में हमेशा सिंगल बॉन्ड देना है, एल्काइन में कहीं ना कहीं डबल और एल-, अल्कीन में कहीं ना कहीं डबल और अल्काइन में ट्रिपल। जैसे अब देखो C two H six, C two H four और सी टू एच टू, जल्दी बताओ।
ये क्या है? एल्कीन है सर। तो सी और सी के बीच में डबल बॉन्ड लगाना होगा। और देखो चार गो कार्बन हाइड्रोजन है तो चार हाइड्रोजन ऐसे लगा दिया, बन गया ये हमारा क्या बन गया? ये बन गया एल्कीन। अब अल्काइन है, ये कैसे बनेगा सर? तो इसमें तीन लगा देंगे कार्बन कार्बन के बीच में और हाइड्रोजन दो लगा देंगे, तो ये हो गया एल्काइन। अल्केन कैसे बनेगा सर? तो एक और दो लगा दिया, और तुम जानते ही हो कि चार डंडा अपने मन से करना है तो हाइड्रोजन लगा दो, और ये बन गया तुम्हारा अल्केन। तो यहाँ पर ये भी ध्यान दो, इसको बोलते हैं अणुसूत्र, अणुसूत्र, अणुसूत्र है, और इसको बोलते हैं संरचना सूत्र बच्चों, इसको बोलते हैं संरचना सूत्र, यानी कि स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होता है। तो कभी-कभी तुम्हें देता भी है कि सी थ्री एच एट का संरचना सूत्र बनाइए, तो तुम कैसे बनाओगे जरा बताओ। तो तुम क्या करोगे, C double bond C double bond C ऐसे कर दोगे, और हाइड्रोजन जरा लगा के दिखाओ। तो अगल बगल चार डंडा गिनना है, तो दो और दो यहाँ कर दो। क्यों मैंने किया? क्योंकि एक दो तीन और चार, एक दो तीन और चार, तो हाइड्रोजन अब लगाएंगे, हाइड्रोजन लगा दिया। तो देखो ये गलत है कि सही है? बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ आठ था, तुम्हारा हाइड्रोजन चार ही हो रहा है, यानी ये हमारा गलती हो गया है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि सी एक जगह सिंगल और एक ही जगह डबल करना होगा। तो अब देखते हैं, यहाँ पर देखो हाइड्रोजन दो, तीसरा हाइड्रोजन, फिर चौथा हाइड्रोजन, पांचवा हाइड्रोजन, छठा हाइड्रोजन, ठीक है। अरे वाह, ये तो पूरा गलत हो गया, अभी भी नहीं बन रहा है। अरे बच्चा लोग कैसे बनेगा जरा बताइए, क्योंकि ये एल्कीन है ही नहीं भाई, ये क्या है? एल्केन है। बहुत अच्छा, तो सबसे पहले यदि पहचानोगे ही नहीं तो कभी जीवन में बनेगा नहीं बनेगा। भाई सी तीन है तो तीन दुना छः प्लस दो तो एल्केन है ना, तो एल्केन में तो सिंगल बॉन्ड होगा तुम्हारा, तो सिंगल बॉन्ड होगा तो बाकी जगह हाइड्रोजन लगा दो। तो देखना एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। वेरी गुड, यस सर, अब समझ में आ गया कि पहले तो पहचानना है कि एल्केन है कि एल्कीन है कि क्या है, एल्काइन है। अब देखो सी थ्री है तो एच सिक्स यदि हो गया तो क्या हो गया, एल्कीन। इसको कैसे बनाएंगे, तो एक दो तीन और एक जगह कहीं डबल बॉन्ड लिख देंगे। अब हाइड्रोजन लगाओ तो एक दो।
तीन। सही है कि गलत है? सही है, क्योंकि अगल बगल कार्बन के चार डंडा हो गया। यहाँ भी देखो अगल बगल तीन है तो एक लगा देंगे, और यहाँ दो है तो फिर दो लगा देंगे, तो छः हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः। यस सर, ये सही है, यानी कि एल्कीन का ये वाला बन गया। देखा बच्चों कैसे बनाया जाता है। अब चलो थोड़ा सा हम लोग एल्केन, अल्कीन और अल्काइन के नाम को पढ़ लेंगे ताकि तुम्हें कोई दिक्कत नहीं हो। तो यहाँ कार्बन कंपाउंड्स के नाम को हम लोग आईयूपैक नेम द्वारा लिखते हैं, नोमेनक्लेचर कहते हैं, समझ गए। तो इसके लिए तुम्हें कुछ नाम याद करना होगा। जैसे जो एल्केन है उसके नाम के अंत में एन लगता है, एल्कीन के नाम के अंत में ईन लगेगा और अल्काइन के नाम के अंत में आइन लगता है। बहुत अच्छा, ene ene yne, ene ene yne. और उस अब देखो, यदि एक कार्बन है, दो कार्बन है, तीन कार्बन है, चार कार्बन है, पांच कार्बन है, छह कार्बन है, इसका स्पेशल नाम होता है, इसको याद करना होता है, इसको बोलते हैं एथ, सॉरी मेथ बोलेंगे, meth, eth, prop, but, pent, hex, इस तरीके से नाम देंगे। जितना कार्बन होगा उस प्रकार से यहाँ पर नाम इसको याद करना होगा। जैसे कार्बन एक है तो meth, eth, prop, but, pent, hex, meth, eth, prop, but, pent, hex, meth, eth, prop, but, pent, hex, ऐसे याद कर लेना है। अब देखो, अब इन जोड़ जोड़ करके यहाँ नाम बना सकते हैं, जैसे मेथ से मेथेन, एथ से एथेन, प्रोप से prop plus ane propane, but plus ane butane, pent plus ane pentane, hex plus ane hexane. इस तरीके से इन जोड़ेंगे तो methene, ethene, propene, butene, pentene, hexene. Yne जोड़ेंगे तो methyne, ethyne, propyne, butyne, pentyne, hexyne. समझ में आ गया? तो कैसे सर? यहाँ देखो, यदि सी टू एच सिक्स है तो जल्दी बताओ एल्केन है कि एल्कीन है कि एल्काइन है? तो ये एल्केन है, तो एल्केन है तो नाम में एन लगा देंगे, और दो कार्बन है तो एथ लगा देंगे, तो एथ प्लस एन क्या हो गया? एथेन, यानी कि इसका नाम क्या है बच्चा लोग? एथेन है। अब यदि लिखा हो गया सी थ्री एच एट, तो सी थ्री एच एट पहले पता करना है अल्केन है कि अल्कीन है कि अल्काइन है, तो एन तुम्हें समझ में आया करे तो अल्केन है तो एन लगा देंगे, और तीन कार्बन के लिए प्रोप, तो ये हो जाएगा प्रोपेन। इन दोनों को जोड़ के बनाते हैं, संधि करके लिखते हैं प्रोपेन। अब इसी तरीके से यहाँ पर लिखा है सी टू एच फोर, तो ये एल्कीन है तो इसके नाम के अंत में इन, और सी दो है तो प्रो, एथ हो जाएगा, एथ प्लस इन तो एथीन, ठीक है। इस तरीके से आइन है, सी टू एच टू है, तो इसको लिखेंगे एथ प्लस आइन, तो ये हो जाएगा एथाइन। समझ गए? इस प्रकार से हमारा नॉमेनक्लेचर यानी कि नामाकरण भी यहाँ पर समाप्त होता है। बस यही समझना है नामाकरण में। तो मेथ से एन में जोड़ेंगे तो methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane. इन में जोड़ेंगे तो methene, ethene, propene, butene, pentene, hexene. और आइन में जोड़ेंगे तो methyne, ethyne, propyne, butyne, pentyne और हेक्साइन। ये छह का ही मैं सिखा रहा हूँ तुम्हें इस प्रकार से। देखो यहाँ पर मैं थोड़ा बुक पढ़ा रहा हूँ तो बहुत डिटेल में मैं तुम्हें यहाँ नहीं ले चल रहा हूँ, बस सिंपल सिंपल पढ़ा दे रहा हूँ। इसको तुम जाकर के मेरा और भी वीडियो है वहाँ देख लेना, पूरा डिटेल में मैंने समझा दिया है। चलो अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर। ये क्या बोल रहा है, मुझसे दोस्ती करोगे? भैया इनसे दोस्ती करनी है क्या? तो क्या बोल रहा है, कार्बन अत्यंत मैत्रीपूर्ण तत्व है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि कार्बन किस प्रकार से हाइड्रोजन से मिलता है विभिन्न प्रकार से और अलग-अलग प्रकार के यौगिकों का निर्माण करता है। लेकिन कार्बन अन्य तत्वों के साथ भी यौगिक बनाता है, जैसे हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया है। तो हैलोजन के साथ, अब हैलोजन क्या होता है? तो फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आयोडीन हो गया, ये क्या है? ये हैलोजन है। इसको तुम्हें याद कर लेना चाहिए, इनको हैलोजन कहेंगे। और इनका यदि हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे तो लास्ट में क्या आएगा? सात। सभी के लास्ट में सात इलेक्ट्रॉन आएँगे, अंतिम कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन आएँगे। इसी के साथ ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन, सल्फर, इसके साथ भी कार्बन क्या बनाता है? बॉन्ड बनाता है, आबंध बनाता है। हाइड्रोकार्बन श्रृंखला में यह तत्व एक या अधिक हाइड्रोजन को इस प्रकार प्रतिस्थापित करते हैं कि कार्बन की संयोजकता संतुष्ट रहती है। अब देखो हाइड्रोकार्बन श्रृंखला, तो तीन प्रकार का हाइड्रोकार्बन श्रृंखला हम लोगों ने पढ़ा है। क्या पढ़ा है? एल्केन पढ़ लिया, फिर एल्कीन पढ़ लिया, फिर क्या पढ़ लिया? एल्काइन पढ़ लिया, ठीक है ना। तो इसमें से यदि मान लो एल्कीन, एल्केन का एक उदाहरण लेते हैं, सी एच फोर, बहुत अच्छा, ये हो गया सी एच फोर। तो ये सी एच फोर क्या हो गया? मेथेन हो गया। मैंने बताया ना, इसका नाम भी बता दिया तुम्हें कि नाम भी इस प्रकार से मेथेन हो गया। तो क्या बोल रहा है, इसका एक हाइड्रोजन हट जाएगा और इसके जगह, इसके जगह इनमें से कोई भी एक तत्व आकर के लग सकता है।
तो यहाँ मान लो कि क्लोरीन लग गया तो इस प्रकार से सी, इस प्रकार से एच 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 और ये हो गया तुम्हारा सी एल, तो क्लोरोमेथेन हो गया। इसका नाम क्या हो गया? क्लोरोमेथेन। तो देखा तुमने, ये यहाँ से इसको प्रतिस्थापित करके क्लोरीन यहाँ पर क्या हो सकता है? लग सकता है, ठीक है। और यहाँ वैलेंसी भी देखोगे कि कोई गड़बड़ नहीं है, क्योंकि यहाँ कार्बन के चारों ओर चार डंडा ऑलरेडी मौजूद है और क्लोरीन के अगल-बगल एक डंडा ही चाहिए। जैसे एच सी एल हम लोग बनाते हैं तो एक डंडा से काम चल जाता है। अब ये डंडा समझ रहे हो ना, मैं बना के ही दिखा देता हूँ। जैसे हाइड्रोजन का एक और क्लोरीन का लास्ट में कितना हो जाएगा? सात, इस प्रकार से सात। तो ये क्लोरीन ऐसे करके क्या बना लेगा? सहसंयोजक यौगिक का निर्माण करेगा। समझ गए? और इसी को तो डंडा से दिखा रहे हैं यहाँ पर, समझ में आ रहा होगा सारी बातें। तो यहाँ देख सकते हो यौगिकों में हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करने वाला तत्वों को हम लोग क्या बोलते हैं? विषम परमाणु करते कहते हैं। तो यहाँ देखा तुमने कि ऐसे यौगिक, ये जो यौगिक दिख रहे हैं यहाँ अल्कीन, अल्कीन, अल्काइन, इनमें से हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर उस, उसमें अलग-अलग जो तत्व वहाँ पर लग जाएँगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे? विषम परमाणु। एकदम याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन होगा विषम परमाणु किसे कहेंगे। यह विषम परमाणु कुछ प्रकार्यात्मक समूहों में भी उपस्थित होते हैं। तो अब एक नया वर्ड आ गया, प्रकार्यात्मक समूह किसे कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप किसे कहते हैं। भी भी आई क्वेश्चन है, इससे तो एग्जाम में जरूर से जरूर क्वेश्चन होगा ही होगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो एग्जाम में आएगा नहीं, लेकिन मैं बता देता हूं कि प्रकार्यात्मक समूह किसे कहते हैं। तो प्रकार्यात्मक समूह क्या होता है? परमाणु अथवा परमाणुओं का समूह होता है। ये देखो, ये परमाणु हो गया या परमाणुओं का समूह, परमाणुओं का समूह, परमाणुओं का समूह, ठीक है। तो परमाणु अथवा परमाणुओं का समूह जो कि कार्बन कंपाउंड जो इस ये यौगिक है उसको विशिष्ट गुण प्रदान करता है, एकदम खासम खास गुण प्रदान करेगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं। तो यहाँ पर हम मैं पढ़ के दिखा दे रहा हूँ तुम्हें, ये देखो, यह विषम परमाणु और वे प्रकार्यात्मक समूह जिसमें यह उपस्थित होते हैं यौगिकों को विशिष्ट गुण प्रदान करते हैं। यह गुण कार्बन श्रृंखला की लंबाई और प्रकृति पर निर्भर नहीं होते हैं। फलस्वरूप इसे क्या कहते हैं? प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं, यानी फंक्शनल ग्रुप हम लोग इसको कहते हैं।
तो यहाँ पर इसको हम, हम लोग एक उदाहरण से समझ सकते हैं। जैसे कि एक प्रकार्यात्मक समूह मैंने ले लिया OH यानी कि एल्कोहल, और एक प्रकार्यात्मक समूह ले लिया मैंने एल्डिहाइड। ये एल्डिहाइड कहते हैं बच्चों, इस प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह को क्या कहते हैं? एल्डिहाइड, जिसमें C के ऊपर डबल बॉन्ड और एक H लगा होता है। ये पूरा प्रकार्यात्मक समूह ही है, ठीक है। और इस प्रकार से O और H होगा तो इसको कहेंगे हम लोग एल्कोहल। तो बोलोगे ये इस प्रकार से डैश क्यों दिया हुआ है? ये यहाँ खाली स्थान है, यहाँ पर हम लोग फिर हाइड्रोकार्बन को जोड़ेंगे। अब देखना, ये हो गया मेथेन, तुम जानते हो कि ये क्या है, मेथेन। यहाँ पर यदि H लगा देंगे तो हम लोग क्या हो जाएगा, मेथेन। अब यहीं से इसको हटा करके OH लगाना है, जैसे मैंने बताया है तुम्हें। तो इस प्रकार से ये क्या हो गया, सी एच एच, इधर OH हो गया और इधर H हो गया। तो ये जो कंपाउंड अब है OH यहाँ पर क्या है, प्रकार्यात्मक समूह इसमें लग रहा है। और इस प्रकार्यात्मक समूह के कारण पहले ये मेथेन था, लेकिन अब ये क्या हो गया, मिथाइल एल्कोहल कहलाता है। ये एल्कोहल कहलाएगा किसके कारण, इस प्रकार्यात्मक समूह के कारण। लेकिन इसी में यदि हम लोग ऐसे सी एच थ्री बना दें और यहाँ पर इस प्रकार्यात्मक समूह को लगा दें, इसका मतलब यहाँ पर यदि हम लोग सी डबल बॉन्ड ओ और ओ, अ, सिर्फ एच लगा दे, तो ये जो प्रकार्यात्मक समूह है इसके कारण अब इसका नाम जानते हो क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा मेथेनल हो जाएगा। यानी कि ये प्रकार्यात्मक समूह इसके कारण ये मेथेनल हो गया और इसको हम लोग कहेंगे मिथाइल एल्कोहल। यानी ये दोनों का जो गुण है वह क्या हो गया, बहुत अलग हो गया। ये अब एल्डिहाइड कहलाता है और ये एल्कोहल कहलाता है। इसका मतलब यहाँ जो पीछे जुड़ा हुआ है इससे कोई मतलब नहीं है। पीछे देखो दोनों में एक जैसा है, सी एच थ्री, यहाँ भी सी एच थ्री है, लेकिन इन दोनों का नाम क्या हो गया, बहुत बदल गया। इन दोनों का गुण क्या हो गया, बहुत बदल गया। किसके कारण? यस बच्चों, बहुत अच्छा बात तुमने बताया, इस प्रकार्यात्मक समूह के कारण। इस प्रकार्यात्मक समूह के कारण दोनों को विशिष्ट गुण मिला है। समझ गए? इसे ही क्या कहते हैं हम लोग, प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं। तो अब देखो, अब प्रकार्यात्मक समूह को तुमको एकदम जबान पर याद रहना चाहिए। जब भी कोई पूछेगा प्रकार्यात्मक समूह इसका क्या होगा उसका क्या होगा, तो बहुत सारे प्रकार्यात्मक समूह होते हैं, लेकिन तुमको यहाँ पर बहुत थोड़ा-थोड़ा बताया गया है, इसी को याद कर लेना है। जैसे कि पहला प्रकार्यात्मक समूह है एल्कोहल, इसको याद कर लेना है।
ठीक है, एल्कोहल का प्रकार्यात्मक समूह ओ एच, ये याद रखना है तुमको। एल्कोहल क्या होगा? O H, alcohol O H, alcohol O H, एकदम याद करते जाना है। और इसका जब नामाकरण करेंगे तो नाम के अंत में ऑल लगेगा, ऑल या ओ एल इस तरीके से कहेंगे। तो एल्कोहल बताओ क्या हो गया बच्चों? ओ एच हो गया। फिर एल्डिहाइड क्या हो गया? सी डबल बॉन्ड ओ और एच होता है। फिर इस तरीके से कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होगा? सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच होगा। फिर कीटोन में सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओ होता है और दोनों जगह क्या होता है? खाली होता है, ठीक है ना। तो alcohol O H, aldehyde C double bond O H, carboxylic अम्ल C double bond O O H और कीटोन क्या हो गया? सी डबल बॉन्ड ओ। इसका मतलब तुमने नहीं समझा तो ऐसे समझ लो, फिर से समझा देता हूँ कि यदि यहाँ पर एच लगा हुआ है सब तरफ और यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, तो तुम्हें पहचानना होगा कि कौन सा प्रकार्यात्मक समूह है। तो जल्दी बता दो ये कौन सा प्रकार्यात्मक समूह है? ये है कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसका मतलब पूरा जो तत्व, पूरा जो कंपाउंड है वो क्या हो गया? कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसी प्रकार से यदि सी एच थ्री यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ पर लगा हुआ है ओ एच, तो ओ एच किसका फंक्शनल ग्रुप है, किसका प्रकार्यात्मक समूह है? एल्कोहल का। इस प्रकार से ये पूरा जो कंपाउंड हो गया वह क्या हो गया? एल्कोहल हो गया। तो अब थोड़ा सा इसका हम लोग नाम देख लेंगे, उसके बाद इस टॉपिक पर आएंगे। तो ये देखो, यदि एल्कोहल होता है तो उसके नाम के लास्ट में ऑल लगता है। अब इस प्रकार से जैसे देखना, यहाँ देखना C H three O H हो गया। ये समझ में आया ना कि सी एच थ्री ऐसे है, एच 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 और इसमें हम लोगों ने ओ एच लगाया था, याद करो। और फिर इसका बाद, इसके बाद क्या हो गया? C two H five O H, C three H seven O H. कोई दिक्कत नहीं ना है बच्चों। यहाँ देखना, ये वाला जो है मेथेन था, मेथेन में एक हाइड्रोजन लगा के ओ एच लगा दिया। ये एथेन है, एथेन में एक एच हटा करके ओ एच लगा दिया। ये प्रोपेन है, प्रोपेन में एक एच हटा करके ओ एच लगा दिया। तो समझ में तो आ रहा है तुम्हें, नाम भी समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर ये जो तुम्हारा हो गया मेथेन, तो मेथेन में ऑल लगा देंगे तो हो जाएगा मेथेनल, ठीक है, मेथेन प्लस ऑल, तो ये हो जाएगा मेथेनल। फिर ये हो जाएगा एथेनल, सॉरी नॉल हो जाएगा नॉल, और ये हो जाएगा प्रोपेनॉल, नॉल, ठीक है। इस प्रकार से इसका नामाकरण होता है। तो नामाकरण में ये जो मेथेन वाला था भाग, उसको मेथेन प्लस OH वाले भाग को ऑल लिख देते हैं, तो हो गया ऑल। तो, <coughs> तो methanol, <coughs> ethanol, propanol, butanol, pentanol. तो ये वाला क्या है बच्चों, प्रोपेनॉल है। देखो ये प्रोपेन बन रहा था ना, यदि यहाँ पर H रहता तो प्रोपेन था। अब ये H को हटा करके यहाँ OH जोड़ दिया गया तो ये हो गया प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल, पेंटेनॉल, हेक्सेनॉल, ये सारा आगे आता रहेगा। समझ गए सारा बात? तो यह बहुत डिटेल में मैं नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, इसके लिए मैंने अलग से वीडियोस बनाई ही है, तुमने देखा भी होगा। इसी प्रकार से यदि तुम्हारा एल्डिहाइड है तो उसके नाम के अंत में अल लिखते हैं, अल। देखो ये हो गया अल और ये हो गया ऑल। एल्कोहल के लास्ट में ऑल और एल्डिहाइड के लास्ट में अल होता है। तो इसका नाम में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। जैसे देखना सी डबल बॉन्ड ओ और एच, ध्यान से देखो यही तो है एल्डिहाइड। बता अभी तो पढ़ाया है कि ये क्या है बच्चों, एल्डिहाइड है। C double bond O H को एल्डिहाइड करते हैं। और इसमें ध्यान ये देने वाला है बात है, यदि इसमें सिर्फ अब एक एच जोड़ दिया तो इसका यहाँ पर संयोजकता संतुष्ट हो जाएगा। और यहाँ एक कार्बन के है तो इसको मेथेन लिख सकते हैं, मेथेन प्लस सी एस, फिर अल है तुम्हारा अल, ये हो गया मेथेनल, मेथेनल। इस प्रकार से C double bond O H है और एक यहाँ यदि हम लोग सी और जोड़ दें तो ये दो कार्बन हो गया, दो कार्बन को एथ बोलेंगे तो ये हो गया एथेनल। फिर यदि हम लोग सी डबल बॉन्ड ओ और एच, ये क्या है बच्चों जल्दी बताओ, एल्डिहाइड है, यानी एल अल लिखते हैं इसको नाम में, और इसमें दो कार्बन और जोड़ देंगे और एच लगा देंगे सब तरफ, तो ये तीन कार्बन होगा और तीन कार्बन को प्रो बोलेंगे तो ये हो जाएगा प्रोपेनल, प्रोपेनल हो गया कि नहीं हो गया। इस प्रकार से इसका नामकरण होगा, मेथेनल, एथेनल, प्रोपेनल, ब्यूटेनल, ठीक है। यहाँ देखो लिखा भी है एथेनल, मिथेनल, प्रोपेनॉल, ये प्रोपेनॉल नहीं नॉल हो गया मतलब OH हो गया, और अल हो गया मतलब C double bond O H हो गया। समझ गए, यही सब बात समझना होता है, कुछ खास चीज़ है नहीं। तो यहाँ पर NCERT में पढ़ा रहा हूँ तो उतना डिटेल में नहीं जा पा रहा हूँ जितना मैंने बोर्ड पर तुम्हें समझा दिया है, तो वहाँ पर तुम और अच्छे से इसको समझ सकते हो, पढ़ सकते हो। एक और वीडियो में कोशिश करूँगा बता दूंगा इसके लिए अलग से। अब देखो, अब यहाँ पर ओइक अम्ल यानी कि ओइक एसिड, ओइक अम्ल के बारे में देखेंगे जो कि कार्बोक्सिलिक अम्ल है। तभी तुरंत बताया था कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होता है, C double bond O O H, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है। अब सिर्फ इसमें एक एच लगा दिया तो ये हो जाएगा, ये हो, इसको लास्ट में नाम लिखेंगे ओइक अम्ल, तो ये हो जाएगा मेथेनोइक अम्ल, नोइक अम्ल। ठीक इसी प्रकार से यदि C double bond O O H लिखा हुआ है और यहाँ पर एक और सी इस तरीके से जोड़ दिया तो दो कार्बन के चलते ये हो जाएगा एथ और ये हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। अब यहाँ तीन कार्बन जोड़ देगा तो प्रोपेनोइक अम्ल, देखो यहाँ प्रोपेनोइक अम्ल, यहाँ तीन कार्बन, एक दो और तीन जुड़ गया तो हो जाएगा प्रोपेनोइक अम्ल। एक और कार्बन जोड़ दिया तो ब्यूटेनोइक अम्ल, एक और कार्बन जोड़ दिया तो पेंटेनोइक अम्ल। इस प्रकार से ये ओइक अम्ल वाला तुम्हारा हो जाएगा। समझ में आ रहा है ये सारा बात? कितना आसान है बच्चों, लेकिन थोड़ा ध्यान से इसको समझना होता है, प्रैक्टिस करना होता है, तब जाकर के ये तुम्हें समझ में आएगा। अब चलो, अब हम लोग यहाँ पर एक और देखेंगे कीटोन। तो ये तो तुम्हें मैंने पहले ही पढ़ा दिया एल्केन, अल्कीन, अल्काइन का। अब आ गया कीटोन। तो कीटोन में बस एक ही नाम याद कर लेना है, सी डबल बॉन्ड ओ होता है और ये वन है, तो इसको हम लोग जितना कार्बन होगा उस हिसाब से नाम रख देंगे। जैसे तीन कार्बन है तो प्रोपेन वन हो जाएगा, चार कार्बन हो गया, एक दो तीन और चार, और इसमें यहाँ ओ लग गया मान लो, तो इस प्रकार से इसको बोलेंगे ब्यूटेन वन बोलेंगे, ठीक है। ये हो जाएगा ब्यूटेन वन, ये हो गया है प्रोपेन वन, है ना। और इसका प्रोपेन से ही शुरू होता है क्योंकि दोनों तरफ कार्बन, जैसे सी डबल बॉन्ड ओ है तो दो जगह खाली है और दोनों जगह कार्बन ही इसमें लगेगा, यही नियम है, कहीं एक जगह भी हाइड्रोजन नहीं लग सकता है। इसलिए यदि तीन कार्बन है तो इसका नाम कहाँ से शुरू होगा, प्रोपेन वन से ही शुरू होगा, यानी प्रोपेनोन कहेंगे, क्योंकि इसके लास्ट में क्या लगाते हैं, नाम में वन लगाते हैं। समझ गए ये सारा? तो बहुत आसान है ये सारा चीज़ समझना। तो इस प्रकार से अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो आगे बढ़ने के पहले एक श्रेणी में बनाता हूँ। ये हम लोग श्रेणी ही तो पढ़ रहे थे, जैसे मेथेन हो गया, एथेन हो गया, C two H six, C three H eight, C four H ten, C five H twelve. बताओ ये हम लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? बिल्कुल सर पढ़ा है, methane, ethane, propane, butane, pentane. लेकिन अभी जो हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा था उसको हम लोग बनाते हैं। तो C H three O H, C two H five O H, C three H seven O H, C four H nine O H C five H eleven O H क्या है ये? एल्कोहल का एक सीरीज आपने बना दिया सर। ये methyl alcohol, ethyl alcohol, propyl alcohol, butyl alcohol, pentyl alcohol, hexyl alcohol बन जाएगा आगे, समझ गए? इसका मतलब यहाँ मैंने एक सीरीज बना दिया। एक और सीरीज हम लोग चलो बना देते हैं, अभी बताया था मैंने। तो सी एच यहाँ पर जैसे कि C double bond O O H और एच बनाया था कि नहीं बनाया था? इसी प्रकार से इस सीरीज को यदि हम लोग बढ़ा आगे बढ़ा देंगे तो C H three C O O O H C two H five C O O O H C three S seven C double bond O O H, इस प्रकार से एक सीरीज बनेगा कि नहीं बनेगा? यस, बनते जा रहा है सर, वाह क्या बात है, यह एक सीरीज बन रहा है। तो अब यहाँ सीरीज में ध्यान से देखोगे, ध्यान से देखना जरा सा इस सीरीज में कि इसके और इसके बीच में कितने का अंतर है, तो एक कार्बन का अंतर है और दो हाइड्रोजन का अंतर है। इसके और इसके बीच में कितने का अंतर है, तो एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है। सब में वैसे ही आएगा। यहाँ भी देखो एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है। इस प्रकार से यहाँ यदि देखो तो सब में सी एच टू का अंतर होता है। और यहाँ देखोगे ध्यान से तो ये एक ही फॉर्मूला पे आधारित है, C N H two N plus two है ये। ये क्या है तुम्हारा formula, C N H two N plus one और इसमें ओ एच लगा हुआ है। लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है? ये अल्कोहल का फॉर्मूला होता है। तो इस प्रकार से तुम देखोगे कि यह एक सीरीज बन रहा है। यह क्या बन रहा है बच्चा लोग? एक सीरीज बन रहा है, एक, एक क्या बन रहा है? श्रेणी बन रहा है। और इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? समजातीय श्रेणी बोलते हैं। इसी का नाम क्या है? समजातीय श्रेणी है। समझ गए? तो चलो हम लोग देखते हैं अब श्रम समजातीय श्रेणी क्या होता है। बी भी आई क्वेश्चन है, दो मार्क्स का जरूर एग्जाम में आता है, इसलिए इसको याद कर ला, कर लेना है। आपने देखा कि कार्बन परमाणुओं को आपस में जोड़कर विभिन्न लंबाई की श्रृंखलाएं बनाई जा सकती हैं। ये श्रृंखलाएं शाखित भी हो सकती हैं, साथ ही इन कार्बन श्रृंखलाओं में स्थित हाइड्रोजन तथा अन्य परमाणुओं को उपरोक्त किसी भी प्रकार्यात्मक समूहों से प्रतिस्थापित भी कर देते हैं। समझ समझ रहे हो ना सारी बातें, जो बातें मैंने पढ़ाई है पहले वही बात लिखा गया है। तो एल्कोहल जैसे प्रकार्यात्मक समूह की उपस्थिति कार्बन यौगिकों के गुणधर्मों को तय करती है। जैसे इस सब में एल्कोहल है यहाँ पर, तो ये सब क्या हो गया, एल्कोहल का गुणधर्म प्रदर्शित करेगा। ये सब एल्केन है ऊपर वाला, तो ये एल्केन का गुणधर्म प्रदर्शित करेगा। ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है, तो ये सब जो सीरीज हम लोगों ने बनाया वो कार्बोक्सिलिक अम्ल का गुणधर्म को प्रदर्शित करेगा।
जैसे कि यहाँ देख सकते हो C S three O H, C two H five O H, C three H seven O H, C four H nine O H के रासायनिक गुणधर्मों में अत्यधिक समानता होगी। जो हम लोगों ने ये सीरीज भी बनाया है, इसमें यही वाला चीज लिखा हुआ है यहाँ पर सीरीज में। तो क्या बोल रहा है, इसके रासायनिक गुणधर्म में क्या होगा, बहुत समानता होगा। अतः यौगिकों की ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करता है, उसे समजातीय श्रेणी कहते हैं। समझ गए क्या लिखा हुआ है कि यौगिकों का ऐसा श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करे, उसे समजातीय श्रेणी कहेंगे। ठीक है, इस प्रकार से समजातीय श्रेणी, ये सारा क्या हो गया तुम्हारा, समजातीय श्रेणी हो गया। अब यहाँ देखो जो ऊपर समजातीय श्रेणी बनाया हम लोगों ने देखा कि सी एच टू इकाई का क्या होता है, इसमें अंतर होता है, है ना। तो इस प्रकार से सब में सी एच टू का अंतर होगा और सी का जो होता है परमाणु भार बारह होता है, एच का वन होता है और वन गुना दो हो गया सी एच टू में, तो ये हो गया तुम्हारा चौदह यूनिट का अंतर होगा, यानी कि बाय मास इसमें कितना अंतर होगा, चौदह, ठीक है ना। इसी प्रकार एल्कीन की समजातीय श्रेणी को देखिए, श्रेणी का पहला सदस्य इथीन, इसके बारे में हम पहले तो ये सब लिखा हुआ है। तो अब यहाँ पर मेन चीज तुम्हें ये समझना है कि किसी समजातीय श्रेणी में आणविक द्रव्यमान बढ़ता है, तो तुम बताओ आणविक द्रव्यमान कितना यूनिट्स बढ़ता है, तो चौदह, बार बार सी एच टू बढ़ रहा है ना, एक के बाद दूसरा में C H two, C H two, तो चौदह ये बढ़ते चला जाएगा। तो भौतिक गुणधर्मों में क्रमबद्धता दिखाई देती है। भौतिक गुणों में क्रमबद्धता क्या हुआ, जैसे कि मान लो क्वथनांक है, तो क्वथनांक जो यहाँ हो सकता है, मान लो इसका जो क्वथनांक है इससे ये थोड़ा सा बढ़ेगा, इससे ये थोड़ा सा बढ़ेगा, इससे ये थोड़ा सा बढ़ेगा, या इससे ये थोड़ा सा बढ़ेगा, तो ग्रेडेशन देखा जाएगा, क्योंकि इसके बीच में सिर्फ चौदह बाय मास चौदह यू का अंतर आ रहा है और सी एच टू का अंतर आ रहा है, इसलिए यहाँ एक ग्रेडेशन तुमको देखने को मिलेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आणविक द्रव्यमान के बढ़ने के साथ गलनांक एवं क्वथनांक में वृद्धि हो, होती है। तो गलनांक क्या हो गया, एक भौतिक गुण हो गया। क्वथनांक क्या हो गया, एक भौतिक गुण हो गया। और भी बहुत सारे भौतिक गुण होंगे, यहाँ दो बता रहा है। किसी विशेष विलायक में विलेयता जैसे भौतिक गुणधर्म, देखो अब ये भी एक भौतिक गुणधर्म है कि किसी विलायक में इनको घुलने का जो क्षमता होता है यह भी भौतिक गुणधर्म है। इसी प्रकार से क्रमबद्धता दिखाएगा। यदि किंतु पूर्ण रूप से प्रकार्यात्मक समूह के द्वारा सुनिश्चित किए जाने वाले रासायनिक गुण समजातीय श्रेणी में एक समान बने रहते हैं। लेकिन यहाँ पर रासायनिक गुण क्या होता है, एक समान बना रहेगा, याद रखना वीवीआई क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या आएगा, समजातीय श्रेणी किसे कहते हैं और समजातीय श्रेणी के गुण को लिखें, तो वह तुम्हें यहाँ पर दो तीन पॉइंट लिख देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कार्बन यौगिकों की नाम पद्धति, तो इस पर एक अलग से वीडियो एक से दो घंटे का बनाया गया है, उसे तुम देख सकते हो। यहाँ पर इसे पढ़ाना थोड़ा सही नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, जबकि मैंने बहुत सारा यहाँ नोमेनक्लेचर तुम्हें सिखा दिया है जो सरल है तुम्हारे लिए, ठीक है। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वह कार्बन यौगिकों के रासायनिक गुणधर्म, तो इसे ही हम लोगों को अब पढ़ना है। और इस रासायनिक गुणधर्म में सबसे पहला क्या होता है, दहन। तो यहाँ देख सकते हो अपने सभी अपर रूपों में कार्बन ऑक्सीजन में दहन करके ऊष्मा एवं प्रकाश के साथ कार्बन डाइऑक्साइड देता है। यानी कि कार्बन का जो भी अपर रूप है, यानी कि कार्बन जिस रूप में भी पाया जाता है, वह ऑक्सीजन के साथ क्या करेगा, अभिक्रिया करके दहन को ये क्या करेगा, दहन करेगा और ऊष्मा और साथ में क्या निकलेगा, प्रकाश निकलेगा और साथ ही साथ CO2 का भी निर्माण करेगा। दहन पर अधिकांश कार्बन यौगिक भी प्रचुर मात्रा में ऊष्मा एवं प्रकाश को मुक्त करते हैं। तो सब कार्बन के बारे में जान लिया तुमने कि कार्बन को जब दहन किया जाएगा तो क्या निकलेगा, तो आंसर है CO2 निकलेगा, प्लस में तुम्हारा ऊष्मा निकलेगा और प्लस में क्या निकलेगा, प्रकाश निकलेगा। तो कार्बन किसके साथ दहन करेगा, तो ऑक्सीजन के उपस्थिति में दहन करेगा। अब कार्बन की बात हो गई तो अब कार्बन यौगिकों की बात कर लेंगे। तो कार्बन यौगिक भी दहन को शो करेगा और यह भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके प्रकाश को क्या करेगा, मुक्त करेगा और ऊष्मा को क्या करेगा, मुक्त करेगा। तो तुम यहाँ देख सकते हो यहाँ पर ऑक्सीजन का मिल रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण अभिक्रिया होगा, जैसे तुमने पढ़ा है। ऑक्सीकरण मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन का मिलना, अवकरण मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन का हटना। तो ये चैप्टर नंबर वन में तुमने पढ़ा होगा। तो अब देखो यहाँ डायरेक्ट कार्बन को दिखाया गया है कि कार्बन जब ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया करेगा, अभिक्रिया करेगा तो CO2 का निर्माण करेगा, ऊष्मा एवं प्रकाश निकलेगा। अब कार्बन यौगिक की बात करें तो ये देखो मीथेन क्या हो गया, कार्बन यौगिक हो गया। ये क्या है, एथाइल अल्कोहल है, तो ये भी क्या हो गया, कार्बन यौगिक हो गया। ये जब ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया करेगा तो CO2 H2O ऊष्मा एवं प्रकाश बनाएगा। इसमें भी देखो CO2 H2O ऊष्मा एवं प्रकाश का निर्माण हो रहा है। समझ में आ रहा है ना ये सारा चीज। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन से सामान्यतः स्वच्छ ज्वाला निकलेगी। अब संतृप्त हाइड्रोकार्बन जल्दी से बता दो तुम क्या है।
तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में एकल आबंध है वह संतृप्त है। जैसे कि एल्केन क्या हो गया? संतृप्त। जबकि C C double bond C या सी ट्रिपल बॉन्ड सी वाला जो यौगिक हुआ, हाइड्रोजन लगेगा भाई, ये मत भूल जाना। तो इस प्रकार का यौगिक हो गया, ये क्या हो गया? असंतृप्त होगा, ठीक है। और असंतृप्त जो होता है वह क्या होता है? एल्कीन होता है, एल्काइन होता है। ये सब पढ़ा है ना तुमने, अभी तो तुरंत पढ़ा दिया। तो ये बात याद रखना एकदम डायरेक्ट कि जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है वह जब जलेगा तो स्वच्छ ज्वाला निकलेगा, जबकि जो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है या असंतृप्त कार्बन यौगिक है वह जब जलाया जाएगा तो अत्यधिक काला धुआं वाला पीली ज्वाला के साथ जलेगा। तो ये दो बात याद रखना एकदम। बोलो जल्दी से, संतृप्त हाइड्रोकार्बन जलेगा तो कैसा ज्वाला निकलेगा? स्वच्छ ज्वाला निकलेगा। जबकि असंतृप्त कार्बन को जलाया जाएगा तो काले धुएं वाला पीला ज्वाला निकलेगा। इसके परिणाम स्वरूप क्रियाकलाप चार दशमलव तीन में धातु की तस्तरी पर कज्जली निक्षेपण होगा, लेकिन वायु की आपूर्ति को सीमित कर देने से अपूर्ण दहन होने पर संतृप्त हाइड्रोकार्बन भी कज्जली ज्वाला निकलेगी। अब देखो हम लोगों ने क्या देखा कि जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन है उसको जलाया जाएगा तो स्वच्छ ज्वाला निकलेगा, मतलब इसमें से कोई धुआं नहीं निकलेगा। लेकिन इसमें जैसे ही वायु की कमी होगी यानी ऑक्सीजन की कमी होगी तो इसका पूर्ण दहन नहीं होगा, और जब पूर्ण दहन नहीं होगा तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन से भी कज्जली ज्वाला निकलेगी। समझ गए? घरों में उपयोग में लाई जाने वाली गैस केरोसिन के स्टोव में वायु के लिए छिद्र होते हैं। तुमने देखा होगा केरोसिन होता है, गैस होता है, उसके लिए वायु बहुत ज़्यादा चाहिए जिससे कि वह स्वच्छ ज्वाला के साथ जले, जिनसे पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगा और इस प्रकार से नीली ज्वाला स्वच्छ ज्वाला मिलेगी। लेकिन यदि वहाँ भी ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो ये स्वच्छ नीला ज्वाला हम लोग को देखने को नहीं मिलेगा। यदि कभी बर्तनों के तले काले होते हुए दिखाई दे तो इसका अर्थ क्या है, जल्दी से बता दो। इसका मतलब है कि जो ईंधन है वह पूर्ण रूप से दहन उसका नहीं हो रहा है। और इस क्यों नहीं दहन हो रहा है? क्योंकि उसमें वायु पूर्ण रूप से नहीं मिल पा रहा है, और इस कारण से वह क्या करेगा, वह जो है सो काला काला धुआं फेंकेगा और जो बर्तन का तली है वह क्या हो जाएगा, काला हो जाएगा। कोयला तथा पेट्रोलियम जैसे ईंधनों में कुछ मात्रा में नाइट्रोजन तथा सल्फर होता है, ये तो तुमने पढ़ा है ना। इसी कारण से कोयला और पेट्रोलियम को जलाने पर नाइट्रोजन का ऑक्साइड, सल्फर का ऑक्साइड बनेगा, जो कि वायुमंडल में जाने पर क्या करेगा, प्रदूषण करता है। ये सब चीज़ तो तुम पढ़े हो। इनके दहन के फलस्वरूप सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड बनते हैं और जो कि पर्यावरण को क्या करते हैं, हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं। अब क्यों जलते हुए पदार्थ ज्वाला उत्पन्न करते हैं अथवा नहीं करते हैं?
आप अपने, क्या आपने कभी कोयले अथवा लकड़ी को, की अग्नि को देखा है? यदि नहीं तो अगली बार जब भी अवसर मिले तो आप जरूर इस पर ध्यान दें। लकड़ी अथवा कोयले को जब जलाना आरंभ किया जाता है तो आपने देखा कि एक मोमबत्ती या गैस स्टोव की एलपीजी जलते समय ज्वाला उत्पन्न करती है। यद्यपि आप देखेंगे कि अंगीठी में जलने वाला कोयला या तारकोल कभी-कभी लाल रंग में के समान उज्जवल होता है। तो तुमने देखा होगा भाई कि जब लकड़ी जलाओगे, कोयला जलाओगे तो तुम ज्वाला निकलेगा, लेकिन अंगीठी में जलने वाला, जिसे लकड़ी का कोयला जानते हो ना, उसको जलाओगे तो वहाँ पर लाल रंग का वो एक समान वो दिखेगा। तो यहाँ ज्वाला नहीं निकलता है, ज्वाला के बिना ज्वाला का होता है। अरे भाई, लकड़ी का कोयला तुमने देखा है ना, लकड़ी का कोयला को जलाओगे तो वहां पर ज्वाला तुमको नहीं दिखेगा, सिर्फ वो लाल लाल हो जाएगा, उसमें मकई वगैरह पकाया जाता है, देखा होगा तुमने। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि केवल गैसीय पदार्थ के जलने पर ही ज्वाला उत्पन्न होती है। ये बात याद रखना है, यहीं से क्वेश्चन है कि भाई ज्वाला क्यों उत्पन्न होता है, तो केवल गैसीय पदार्थों के जलने पर ही ज्वाला उत्पन्न होती है। जैसे कि लकड़ी या तारकोल जलने पर उप, उसमें उपस्थित वाष्पशील पदार्थ वाष्पीकृत हो जाता है तथा ज्वाला को मतलब ज्वाला बनाता है। तो यहाँ से यहाँ तुम्हारा आंसर ये हो गया, इसको तुमको क्या कर लेना है, याद कर लेना है, ठीक है, यही तुम्हारा हो गया आंसर। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गैसीय पदार्थों के जलने पर ज्वाला उत्पन्न होती है। लकड़ी या तारकोल जलाने पर उपस्थित वाष्पशील पदार्थ वाष्पीकृत होते हैं और गैसीय पदार्थ का निर्माण करते हैं, जिससे कि क्या होता है, ज्वाला उत्पन्न होगा। देखा तुमने? अब देखो आगे बढ़ते हम लोग, क्या बोल रहा है, गैसीय पदार्थों के परमाणुओं को ताप देने पर एक दीप्त ज्वाला दिखाई देती है तथा उज्जवल होना आरंभ करती है। प्रत्येक तत्व के द्वारा उत्पन्न रंग उस तत्व में का भी लाक्षणिक गुण होता है। अब देखोगे अलग अलग तत्वों को जलाने पर उसका रंग क्या होगा, अलग अलग ज्वाला निकलेगा। किसी का हरा ज्वाला निकलेगा, किसी का नीला ज्वाला निकलेगा, किसी का पीला ज्वाला निकलेगा। गैस स्टोव का ज्वाला में तांबे का तार को जलाने का प्रयास कीजिए तथा इसके रंग का परीक्षण करिए। आप देखें कि अपूर्ण दहन से कज्जल उत्पन्न होता है जो कार्बन होता है। इसके आधार पर आप मोमबत्ती के पीले रंग की ज्वाला का क्या कारण बताएंगे? सिंपल सा है, यदि वहां पर ऑक्सीजन संपूर्ण रूप से नहीं मिल रहा है तो अपूर्ण दहन होगा, कज्जल उत्पन्न होगा और अलग-अलग जो तत्व है उसके रंग भी क्या होंगे, अलग-अलग होंगे।
अब देखो कोयले तथा पेट्रोलियम का निर्माण, तो ये तो पहले भी तुमने पढ़ा कि कोयला तथा पेट्रोलियम क्या है, फॉसिल फ्यूल है, ठीक है, और इसका निर्माण जैव मात्रा से हुआ है। इसका मतलब ये कि कभी न कभी जो पेड़ पौधे हैं या उनके जीवाश्म से हुआ है, या फिर जो समुद्री कुछ जीव हैं उनके जीवाश्म से इनका निर्माण हुआ, इसलिए इसको जीवाश्म ईंधन के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ क्लियरली लिखा है कि ये जैव मात्रा से इनका निर्माण हुआ है, यानी कि जीवों के अवशेष से ही इनका निर्माण हुआ है, जो विभिन्न जैविकीय तथा भूवैज्ञानिक प्र-, प्रतिक्रियाओं पर निर्भर करते हैं। अब जब इनका निर्माण हुआ है तो कैसे निर्माण हुआ है, तो बहुत सारे जैविकीय और भूवैज्ञानिक प्रतिक्रियाओं के कारण, ताप दाब में परिवर्तन के कारण हजारों लाखों वर्षों में इनका परिवर्तन इस रूप में हुआ है। कोयला लाखों वर्ष पुराने वृक्ष, फर्न तथा अन्य पौधों के अवशेष हैं, यहाँ लिख दिया गया है। संभवतः भूकंप हुआ होगा या ज्वालामुखी फटने के कारण ये धरती में चट्टानों की परतों के नीचे दब गए होंगे तथा धीरे-धीरे क्षय होकर ये ताप और दाब के कारण इनका क्या हो गया, कोयले के रूप में ये बदल गए। तेल तथा गैस लाखों वर्ष पुराने छोटे समुद्री जीवों तथा पौधे तथा जीवों के अवशेष हैं, ये भी तुम समझ गए। उनके मृत होने पर मृत होने पर उनके शरीर समुद्र तल में डूब गए तथा गाद से ढक गए। उन मृत अवशेषों पर बैक्टीरिया के आक्रमण से प्रबल दाब के कारण तेल तथा गैस का निर्माण हुआ। तो भाई किस प्रकार से कोयला निर्माण हुआ, यहाँ आंसर लिखा हुआ है। किस प्रकार से तुम्हारा समुद्र में पेट्रोलियम का निर्माण हुआ, गैस का निर्माण हुआ, यहाँ पर लिखा हुआ है। यही बात को लिख देना है। इसी बीच गाद धीरे धीरे दबकर चट्टान बन गया। चट्टान के छिद्रित भागों से तेल तथा गैस का रिसाव हुआ और ये पानी में स्पंज की तरह फंस गए। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोयला तथा पेट्रोलियम को जीवाश्म ईंधन क्यों कहते हैं? भाई सिंपल सा बात है, क्योंकि ये जीवाश्म से बना हुआ है, जीवों के अवशेष से बना हुआ है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। अब देखो यहाँ से इंपॉर्टेंट रिएक्शन शुरू होता है जिसको याद कर लेना है। प्रथम अध्याय में आपने ऑक्सीकरण की अभिक्रियाओं का अध्ययन किया। ऑक्सीकरण क्या है जल्दी बताओ, तो ऑक्सीजन का जुड़ना ही क्या है, ऑक्सीकरण है। दहन करने पर कार्बन यौगिकों को सरलता से ऑक्सीकृत किया जा सकता है, यानी ऑक्सीजन जुड़ेगा। इस पूर्ण ऑक्सीकरण के अतिरिक्त ऐसी अभिक्रियाएं भी होती हैं जिनमें एल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में बदला जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन होगा तुम्हारा, दो तीन तरीके से इसको घुमा घुमा के पूछेगा। पहला, एल्कोहल के ऑक्सीकरण से क्या बनता है? तो इसका उत्तर है कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है। इस अम्ल का नाम बताइए। तो ये तो तुम्हारा सीधे सीधा है कि ये इथाइल अल्कोहल है। इस उदाहरण में इथाइल अल्कोहल दिया गया है और इथेनोइक अम्ल बन रहा है, ठीक है।
दूसरा क्वेश्चन बोलेगा कि एल्कोहल के ऑक्सीकरण से क्या बनता है? तो इसका उत्तर है अल्कोहल के ऑक्सीकरण से कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है। और जब भी यहाँ पर उत्तर करना है, यहाँ उदाहरण कुछ हम लोगों को दे देना है। अब यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर यह जो अभिक्रिया है वह क्षारीय के के साथ करने पर हो रहा है या अम्लीकृत K two C R two O से बन, यानी कि पोटेशियम डाइक्रोमेट की उपस्थिति में यह अभिक्रिया हो रहा है। तो यहाँ देख सकते हो क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट या फिर तुम्हारे पास अम्लीकृत पोटेशियम डाइक्रोमेट है तो उसके द्वारा अल्कोहल को क्या बनाया जाएगा, अल्कोहल का ऑक्सीकरण किया जाएगा और उस ऑक्सीकरण के कारण जो अल्कोहल है वह कार्बोक्सिलिक अम्ल में परिवर्तित हो जाएगा। तो देखा, सब बात यहाँ याद रखना है। तो अब यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि ऑक्सीकरण किसे कहते हैं। ये तो भाई पहला ही चैप्टर का था कि कुछ पदार्थों में अन्य पदार्थों को ऑक्सी ऑक्सीकरण किसे कहते हैं, तो ऑक्सीजन का जुड़ना क्या हो गया, ऑक्सीकरण हो गया। एक और क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा, ऑक्सीकारक किसे कहते हैं? तो भाई ऑक्सीकारक वे पदार्थ होते हैं जो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया को कराते हैं। समझ गए? फिर से सुन लो, ऑक्सीकारक वे होते हैं जो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया को कराएँगे। तो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया को कराने के लिए उनको क्या देना पड़ेगा, ऑक्सीजन देना पड़ेगा। ऑक्सीजन देंगे तभी तो वो ऑक्सीजन जुड़ेगा कहीं ना कहीं, इसलिए ऑक्सीकारक क्या प्रदान करते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। ऑक्सीजन देने की क्षमता होती है। इसका मतलब इन दोनों में ऑक्सीजन देने की क्षमता होगी, तभी यह ऑक्सीकरण अभिक्रिया करा सक रहे हैं। तो चलो नेक्स्ट टॉपिक की और ये क्या है, संकलन अभिक्रिया। संकलन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो देख सकते हो पैलेडियम अथवा निकेल जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन हाइड्रोजन जोड़कर संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनाते हैं और इसे ही क्या कहते हैं, संकलन अभिक्रिया कहते हैं। समझो जरा सा, ये देखो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन मतलब सी डबल बॉन्ड सी है या सी ट्रिपल बॉन्ड क्या है, सी है, और बगल में मान लो हाइड्रोजन लगा रहेगा या और भी कुछ लगा रहेगा, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना, बात यह है कि यहाँ पर यदि ये डबल बॉन्ड है तो एक बॉन्ड यहाँ तोड़ा जा सकता है और तोड़ करके यहाँ पर और हाइड्रोजन जोड़ा जा सकता है। यहाँ भी देख सकते हो ट्रिपल बॉन्ड है तो इस बॉन्ड को तोड़ा जाएगा और यहाँ पर और हाइड्रोजन को जोड़ा जा सकता है। यानी कि ये शुरू में था असंतृप्त, लेकिन जब इसमें हाइड्रोजन जोड़ दिया जाएगा तो देखो ये क्या हो जाएगा, संतृप्त। संतृप्त किसे कहते हैं? संतृप्त का मतलब कार्बन के चारों ओर सिंगल बॉन्ड है या फिर वहां कार्बन ही क्यों ना लगा रहे, इसका मतलब अब ये वाला बॉन्ड को आगे तोड़ा नहीं जा सकता है, जितना तोड़ना था तोड़ा जा चुका है, यानी कि यहाँ सब तरफ अब दूसरे परमाणु लगे हुए हैं। समझ गए?
अब नहीं समझे तो फिर से समझो। यदि ये कार्बन कार्बन इस प्रकार से कोई यहाँ पर मान लो कि एक कंपाउंड है, ये संतृप्त है कि असंतृप्त है? ये संतृप्त है। तो क्या यदि मैं चाहूँ कि इसमें और हाइड्रोजन जोड़ दूँ तो ये जोड़ना संभव है? आंसर है नहीं, इसमें और हाइड्रोजन नहीं जुड़ेगा। लेकिन इस प्रकार का कोई यौगिक है, देखो यहाँ पर ये ट्रिपल बॉन्ड बना देता हूँ, और यहाँ पर तुमसे बोला जाए कि क्या इसमें और हाइड्रोजन जुड़ने की संभावना है, तो इसका उत्तर है हाँ, इसमें और हाइड्रोजन जुड़ने की संभावना है, क्योंकि ये वाला जो बॉन्ड है यहाँ पर देखो इसमें जगह खाली है सब तरफ, ये वाला यहाँ से हटा दिया जाएगा तो ये दो जगह इसको खाली मिल जाएगा, और ये वाला हटा दिया जाएगा तो दो और जगह खाली हो जाएगा। इसका मतलब इसमें संभावना है। जैसे कि मान लो कि तुमने आधा पेट खाया है, तो यदि तुमने आधा पेट खाना खाया है तो क्या तुम्हारे पेट में जगह है और एक रोटी खाने की? तो बोलोगे हाँ है। लेकिन तुमने पूरा फुल पेट खाना खा लिया है और तुमसे बोला जाए कि भाई तुम और खाना खाओ, तो क्या तुम खा सकते हो? इसका उत्तर है नहीं, हम लोग और खाना नहीं खा सकते हैं। यानी कि हम लोग अब संतृप्त हो चुके हैं, संतृप्त और कोई भोजन नहीं ले सकता है। लेकिन जो असंतृप्त है, असंतृप्त वो थोड़ा बहुत भोजन खा सकता है, यानी उसमें है क्षमता। तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ भी तुमको समझना है कि जो असंतृप्त होता है कार्बन यौगिक, वह क्या कर सकता है, यहाँ पर हाइड्रोजन को जोड़ सकता है। और यदि यहाँ पर हाइड्रोजन जोड़ करके वह संतृप्त बन जाए, क्या बन जाए, संतृप्त, तो असंतृप्त से, असंतृप्त से क्या बन जाएगा, संतृप्त बन जाएगा। और उसमें किस, क्यों बनेगा, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन जुड़ रहा है। तो उसको कौन कराएगा, तो उसके लिए निकेल उत्प्रेरक होता है और फिर पैलेडियम उत्प्रेरक होता है। ये सारे उत्प्रेरक होते हैं जो इस प्रक्रिया को कराएँगे और उसके कारण ये असंतृप्त बन जाएगा संतृप्त। और इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इसे ही हम लोग कहते हैं संकलन अभिक्रिया। समझ गए? तो फिर से एक बार पढ़ लो, यदि नहीं समझ में आया तो क्या लिखा हुआ है, क्लियर बात लिखा हुआ है यहाँ पर। क्या लिखा हुआ है कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन जोड़कर जब उसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनाया जाता है तो उसे संकलन अभिक्रिया कहते हैं। और ये कब होता है, तो पैलेडियम अथवा निकेल जैसे उत्प्रेरक के उपस्थिति में होता है। अब नया क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आया कि ये उत्प्रेरक क्या होता है, तो उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जिनके कारण अभिक्रिया का दर जो है वह बदल जाता है। क्या बदल जाता है? अभिक्रिया का दर। जैसे कोई अभिक्रिया फास्ट होने लगेगा, जल्दी जल्दी होने लगेगा, कोई अभिक्रिया स्लो हो सकता है। किसके कारण? इस उत्प्रेरक के कारण। यानी कि ये उत्प्रेरक क्या करेगा, उसके दर को क्या कर देगा, बदल देगा।
यानी कि फास्ट या स्लो करा देगा। लेकिन एक खास इसमें अच्छा बात तुम्हें समझना है कि वह जो उत्प्रेरक है, जैसे पेलेडियम हो गया, निकेल उत्प्रेरक हो गया, इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये बस क्या करेगा, वहाँ पर उसको, उस रिएक्शन को या तो फास्ट कर देगा या तो स्लो कर देगा, लेकिन इस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। निकेल उत्प्रेरक का उपयोग करके साधारणतः वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में इस अभिक्रिया का उपयोग होता है। यानी जो वनस्पति तेल है उसका हाइड्रोजनीकरण मतलब उसमें हाइड्रोजन जोड़ा जाता है। तो जल्दी बता दो, वनस्पति तेल, तेल किस चीज से मिलेगा? प्लांट से मिलेगा। वनस्पति तेल किससे मिलेगा? प्लांट से मिलेगा, जिसमें क्या जुड़ेगा? हाइड्रोजन जुड़ेगा। तो हाइड्रोजन जुड़ने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे? हाइड्रोजनीकरण कहेंगे, या फिर यहाँ पर संकलन अभिक्रिया हम लोग पढ़ रहे हैं। तो तुम जल्दी से बता दो कि वनस्पति तेल संतृप्त हो गया कि असंतृप्त हो गया? तो इसका उत्तर है असंतृप्त हो गया। क्यों हो गया बच्चा लोग, जल्दी बता दो। इसलिए असंतृप्त हो गया कि इसमें और हाइड्रोजन जुड़ पा रहा है, इसलिए ये असंतृप्त है। यदि ये संतृप्त होता तो इसमें कोई और हाइड्रोजन नहीं जुड़ पाता। तो वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण में इस अभिक्रिया का उपयोग करते हैं। कौन सा अभिक्रिया? संकलन अभिक्रिया। वनस्पति तेल में साधारणतः लंबी असंतृप्त कार्बन श्रृंखलाएं होती है। क्लियर हो गया ना कि असंतृप्त है। चलो, जबकि जंतु वसा में संतृप्त कार्बन श्रृंखलाएं होती हैं। अब जो वसा जंतु से प्राप्त होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? संतृप्त कार्बन श्रृंखलाएं। तो क्या इसमें हाइड्रोजन जोड़ा जा सकता है? आंसर है नहीं भाई, वो संतृप्त है, उसमें कहाँ से हाइड्रोजन जोड़ा जाएगा। आपने देखा होगा कि कुछ विज्ञापनों में कहा, विज्ञापनों में कहा जाता है कि वनस्पति तेल स्वास्थ्यवर्धक होते हैं, याद करना कि ये ये बहुत अच्छा है। अब वनस्पति तेल क्या है? असंतृप्त है, ठीक है, असंतृप्त, ये भी याद रखना, यानी कि असंतृप्त जो वनस्पति तेल है वह स्वास्थ्यवर्धक होता है। जंतु वसा कैसा होता है? संतृप्त वसा होता है, ठीक है, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माने जाते हैं। तो ये भी भी यही सब पॉइंट मैं बता रहा हूँ, सबको एकदम दिमाग में रखते जाना। देखो पांच छह क्वेश्चन यहाँ से बन गया। भोजन पकाने के लिए असंतृप्त वसा अम्लों वाले तेलों का उपयोग करना चाहिए। समझ गए सारा बात? चलो अब इसके बाद आता है प्रतिस्थापन अभिक्रिया। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन अत्यधिक अनभिकृत होते हैं। जो संतृप्त है वो संतृप्त है बेचारा संतृप्त, तो उसको तो कोई लेना देना नहीं है किसी चीज से, तथा अधिकांश अभिकर्मकों की उपस्थिति में अक्रिय होते हैं। जो संतृप्त है भाई वो तो भाई अक्रिय ही होगा, उसको क्या लेना देना किसी से। लेकिन बोलता है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अति तीव्र अभिक्रिया में क्लोरीन का हाइड्रोकार्बन में संकलन होता है।
और क्लोरीन एक एक करके हाइड्रोजन के परमाणुओं का प्रतिस्थापन करती है, इसको प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे मान लो सी एच फोर है इधर, ठीक है, तो सी एच फोर है तुम्हारा और प्लस सी एल टू से अभिक्रिया कराया जाएगा, तो सी एल एक एच लेके तो हट जाएगा और एक सी एल यहाँ पर जुड़ जाएगा, यानी एच सी एच एच और यहाँ बन जाएगा सी एल, तो ये हो जाएगा और प्लस में एच सी एल का निर्माण करेगा। अब फिर इसमें एक और सी एल टू जुड़ेगा तो फिर उस तरीके से सी दो गो सी एल यहाँ जुड़ जाएगा और फिर यहाँ एच और एच हो जाएगा। फिर इसमें एक और सी एल यदि इसमें जुड़ेगा तो सी एक सी एल, दो सी एल, तीन सी एल और एक एच होगा, और फिर इसमें एक और सी एल टू जुड़ जाएगा तो C C L, C L, C L और सी एल, इस प्रकार से इसका फॉर्मेशन होगा। जबकि C H three C L यहाँ देख सकते हो, ये है तुम्हारा chloroform. C H three C L क्या है, यही क्लोरोफॉर्म कहलाता है, समझ गए। तो C H four C L two से अभिक्रिया कर रहा है और देखो इस प्रकार से ये एक एक करके यहाँ के एच को प्रतिस्थापित करते जाएगा और उसका जगह लेते जाएगा। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण कार्बन यौगिक। तो सबसे पहला क्या है, ये है एथेनॉल, और फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एथेनॉइक अम्ल। तो एथेनॉल क्या है जल्दी बताओ, C H three O H ये हो गया methanol, C two H five H five O H यही है एथेनॉल। इसी तरीके से C three H seven O H ये क्या हो गया, प्रोपेनॉल, है ना, ये पढ़ा था ना तुमने। अब देखो मेथेनॉल को जो है इसी का नाम हो जाएगा मेथेनॉल, इसी का नाम हो जाएगा मिथाइल एल्कोहल, एक अलग नाम इसका कॉमन नाम हो जाएगा, और एथेनॉल का कॉमन हो जाएगा नाम हो जाएगा एथाइल एल्कोहल, ये भी नाम तुम याद रखो। तो देख सकते हो अनेक कार्बन यौगिक हमारे लिए अनमोल होते हैं, किंतु यहाँ हम व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण दो यौगिकों एथेनॉल और एथेनॉइक अम्ल के गुणधर्मों का ही अध्ययन करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या हो गया, एथेनॉल या फिर इसी को एथाइल अल्कोहल कहेंगे, ठीक है। तो एथेनॉल कक्ष के ताप पर द्रव अवस्था में होता है। इसका प्रॉपर्टी थोड़ा देखती जाओ कि ये कक्षा कक्ष के ताप पर मतलब रूम टेम्परेचर पर ये कैसा अवस्था में होगा, द्रव अवस्था में होगा। एथेनॉल के गलनांक एवं क्वथनांक को दिया गया है, वह तुमने देखा भी होगा। सामान्यतः एथेनॉल को एल्कोहल कहा जाता है तथा यह सभी एल्कोहली पेय पदार्थों का महत्वपूर्ण अवयव होता है। ये दूसरा बात तुमने जान लिया कि ये जितने भी अल्कोहली पेय पदार्थ यानी कि शराब होता है उसका एक प्रमुख अवयव होता है, दारू या शराब जो तुम बोलते हो।
अपने लोकल लैंग्वेज में। इसके अतिरिक्त यह एक अच्छा विलायक है, यानी कि यह किसी चीज़ को घोलने का काम करेगा, इसलिए इसका उपयोग tincture iodine, cough syrup, tonic आदि जैसे औषधियों में भी होता है। तो इसका यूज़ यदि पूछेगा तो इसका यूज़ में लिख सकते हो कि इसका यूज़ किसमें होता है, टिंचर आयोडीन बनाने में होता है, कफ सिरप में तुमको एल्कोहल मिलेगा, कौन सा एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल। फिर टॉनिक बनाने में भी इसका उपयोग होगा। जो तुम देखोगे अपने घर में टॉनिक की बॉटल देखोगे, कफ सिरप देखोगे, उसमें भी ये कुछ मात्रा में पाया जाता है। साथ ही साथ तुम होम्योपैथी का जो भी मेडिसिन देखोगे उसमें भी यह काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। और यही कारण है कि कफ सिरप पीने के बाद तुम्हें थोड़ा सा नींद टाइप का भी आता है। इथेनॉल को किसी भी अनुपात में जल में मिलाया जा सकता है क्योंकि जल में घुलनशील है। तनु एथेनॉल की थोड़ी सी भी मात्रा लेने पर नशा आ जाता है, जैसा कि मैंने बताया। अब तनु एथेनॉल हो गया जिसमें पानी मिलाया गया हो, और एक हो गया कंसंट्रेटेड एथेनॉल, परिशुद्ध एल्कोहल, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो एल्कोहल पीना निंदनीय है, जानते ही हो कि शराब पीना क्या है, निंदनीय विषय है, लेकिन समाज में बड़े पैमाने पर प्रचलित है, बिल्कुल ये प्रचलित है। लेकिन शुद्ध एथेनॉल यानी कि जो कंसंट्रेटेड एल्कोहल है उसका थोड़ा सा भी मात्रा क्या हो सकता है, बहुत घातक सिद्ध हो सकता है। और तुमने सुना भी होगा कई लोगों की शराब पीने से क्या हो गई, मौत भी हो गई। काफ़ी समय तक एल्कोहल का सेवन करने से स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएं उत्पन्न हो जाएगी, लीवर का प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर एल्कोहल से संबंधित कुछ बात बताया गया है। जब अधिक मात्रा में एथेनॉल का सेवन किया जाता है तो क्या होगा, देख लो क्या क्या होगा। तो इससे जो हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म है, उपापचयी प्रक्रिया, वह क्या हो जाता है, धीमी हो जाता है, तथा हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि हमारा ब्रेन या फिर मस्तिष्क क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा। इसके फलस्वरूप समन्वय की कमी हो जाएगी। समन्वय का कमी मतलब पैर रखोगे जमीन पर लगेगा कि तुम उड़ रहे हो। मानसिक दुविधा, उनिंदापन, सामान्य अंतर्बाध का कम हो जाना एवं भाव शून्यता आ जाती है। अरे भाई, जिसने शराब पिया है उसको देखो, सुन, उसके बारे में तुमने सुना होगा कि वो नाली में पड़ा रहेगा, लेकिन लगेगा कि वो मखमली बेड पर सोया है। उसे क्या फीलिंग होता है कि वह मखमली बेड पर सोया है, है नाली में। क्यों? क्योंकि उसका मानसिक दुविधा हो जाएगा। वह खटखटाता हुआ दरवाजा नजर आएगा और बोलेगा कि निकलो बाहर, लेकिन वो अपने घर में नहीं, दूसरे के घर में जाकर के दरवाज़ा खटखटाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि मानसिक दुविधा हो जाएगा।
निंदापन हो जाएगा, सामान्य अंतर्बाध का कम हो जाना एवं भाव शून्य हो जाएगा, उसको कुछ पता नहीं है क्या बोल रहा है। यद्यपि व्यक्ति राहत महसूस करता है, यानी कि वो टेंशन फ्री तो हो ही जाता है, लेकिन उसे पता नहीं चल पाता कि उसके सोचने समझने की क्षमता, मांसपेशी बुरी तरह प्रभावित हुई है। एथेनॉल का विपरीत, अब देखो, अब एथेनॉल बहुत ज़्यादा यदि लिया जाएगा तो वह लीवर पर बहुत ज़्यादा असर डालेगा और व्यक्ति का मृत्यु भी हो जाता है, ये भी बात याद रखना है। अब इसके बाद आ जाता है मेथेनॉल। तो मेथेनॉल जो है बहुत ज़्यादा क्या होता है, जहरीला होता है, यही समझो, और उसकी थोड़ी सी मात्रा लेने से क्या हो सकता है, मृत्यु हो जाएगा। यकृत में मेथेनॉल ऑक्सीकृत होकर मेथेनॉल बनाता है। अब यदि हम लोग मेथेनॉल का यूज़ करेंगे तो वह भी यकृत यानी लीवर पर असर करेगा, तो लीवर पर एथेनॉल धीरे धीरे असर करेगा, लेकिन जो मेथेनॉल है बहुत ज़्यादा असर करेगा और वह ऑक्सीजन से मिल करके मेथेनॉल बना देगा। ठीक है, समझ गए। मेथेनॉल क्या हो गया, C double bond O H और एच, ये हो गया मेथेनॉल, है ना। मेथेनॉल यकृत की कोशिकाओं के घटकों के साथ शीघ्र अभिक्रिया करने लगता है। इससे प्रोटोप्लाज्म उस प्रकार स्कंदित हो जाता है जिस प्रकार पकाने पर अंडा स्कंदित हो जाता है। मेथेनॉल चाक्षुष तंत्रिका को भी प्रभावित करता है, ठीक है, यानी कि हमारा जो ऑप्टिक नर्व है उसको भी प्रभावित करेगा, जिससे व्यक्ति अंधा भी हो सकता है। ये मेथेनॉल के बारे में बताया था, यानी कि H C H three O H methyl alcohol के बारे में ये बता रहा है, एथाइल अल्कोहल के बारे में नहीं बता रहा है। अब एथेनॉल के बारे में यहाँ फिर से बता रहा है कि एक महत्वपूर्ण औद्योगिक विलायक है। औद्योगिक उपयोग के लिए तैयार एथेनॉल का दुरुपयोग रोकने के लिए, अब देखो जो एथेनॉल होता है वह क्या होता है, वह उद्योगों में बहुत ज़्यादा उसका उपयोग किया जाता है। तो भाई एथेनॉल को उद्योग में ले जाया जाएगा और ड्राम के ड्राम भर के रखा रहेगा, तो वहाँ का जो आदमी है उसका तो मुंह में पानी आ जाएगा और वो लोग क्या करेगा, इसको चुरा के ले जाएगा या वहीं पीना शुरू कर देगा, तो दुरुपयोग तो होगा ही होगा। यानी एथेनॉल जो है वह वह शराब है, तो सब लोग इसको यूज करना शुरू करेगा। तो इसको रोकने के लिए सब दिमाग लगाया जाता है, जो वहाँ का जो तो इसमें क्या दिमाग लगाया जाएगा, इसमें मेथेनॉल जैसा जहरीला पदार्थ मिला दिया जाएगा। अब पियो, पी मर जाएगा पी के, ठीक है। तो एथेनॉल में थोड़ा सा क्या मिला दिया जाएगा, मेथेनॉल मिला दिया जाएगा, और जैसे ही यह फिर पीने योग्य नहीं रह जाएगा तो भाई जाओ चुराओ और पियो, कोई पिएगा फिर नहीं, कोई नहीं पिएगा। तो एल्कोहल की पहचान करने के लिए इसमें रंजक मिलाकर इसके रंग नीला बना दिया जाता है और इसे विकृत एल्कोहल कहते हैं। अब इस विकृत अल्कोहल को कोई यूज करेगा तो ऊपर जाएगा, समझ गए।
ईंधन के रूप में एल्कोहल। तो गन्ना सूर्य के प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में बदलने में सर्वाधिक सक्षम होता है। गन्ने का रस मोलेसस सीरा बनाने का उपयोग में लाया जाता है। जानते ही हो तुम लोग गन्ने का रस का यूज, जिसका किण्वन करके एल्कोहल तैयार किया जाता है। अब देखो, जो गन्ना का रस है उसका किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन करके उसको क्या बनाया जाता है, शराब या एल्कोहल बनाया जा सकता है। एथेनॉल का बात हो रहा है। कुछ देशों में एल्कोहल में पेट्रोल मिलाकर इसे स्वच्छ ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। यह ईंधन पर्याप्त ऑक्सीजन होने पर केवल कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल उत्पन्न करता है, यानी कि एथेनॉल को पेट्रोल में मिला करके उसको ईंधन के रूप में यूज किया जाता है। तो अब आगे यहाँ से सारा वीवीआई क्वेश्चन इसको तुमको याद करके रखना होगा। तो सबसे अब ये आ गया एथेनॉल का रिएक्शन। तो एथेनॉल देखो यही है एथेनॉल। तो सबसे पहला रिएक्शन जो एग्जाम में पूछा जाता है, एथेनॉल का सोडियम के साथ अभिक्रिया होगा तो क्या होगा? इसका उत्तर है सोडियम एथॉक्साइड, ये देखो बनेगा और हाइड्रोजन गैस मुक्त होगा। इसको याद कर लेना है सीधा सीधा। तो जब एल्कोहल, कौन सा एल्कोहल, ये मेथा एथाइल अल्कोहल की बात कर रहा है, सोडियम से अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित करता है। एथेनॉल के साथ अभिक्रिया में दूसरा उत्पाद सोडियम एथॉक्साइड होता है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन सा दूसरा पदार्थ धातु से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन बनाएगा? तो यहाँ जिंक है, जो तुम जानते हो कि जिंक भी क्या करेगा, जिंक भी इस प्रकार से हाइड्रोजन का निर्माण करता है। किसके साथ अभिक्रिया करके? तो HCl के साथ अभिक्रिया करके, यानी कि अम्ल के साथ अभिक्रिया करके। इसका उत्तर हो गया कि जो धातु है वह अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, हाइड्रोजन, जो पहला दूसरा चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था, नहीं सॉरी तीसरा चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था। अब देखो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन बनाने की अभिक्रिया, तो यहाँ पर ये देखो ये कैसा हाइड्रोकार्बन है, असंतृप्त है, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड है। तुमने पढ़ा है जहाँ डबल बॉन्ड होगा या ट्रिपल बॉन्ड होगा उसे क्या कहेंगे, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहेंगे। तो जब एथेनॉल को 443 डिग्री के 443 केल्विन तापमान पर गर्म किया जाता है, किसकी उपस्थिति में, तो सांद्र वर्ड याद रखना है यहाँ पर, तनु लिखा हुआ तो ये गलत हो जाएगा। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र H2SO4 की उपस्थिति में जब इसको 443 के पर गर्म करेंगे, अब ये टेम्परेचर भी बदल जाएगा, तो यहाँ ये जो चीज़ बन रहा है वो बदल जाएगा, इसलिए 443 के याद रखेंगे। गर्म करने पर एथेनॉल का निर्जलीकरण होकर एथीन बनाता है। तो निर्जलीकरण क्या हो गया, ये देखो ये हो गया तुम्हारा एथेनॉल, यही तो है एथेनॉल ना, ये देखो अब निर्जलीकरण का मतलब H2O यहाँ से हट जाएगा, तो H2O हट गया और जो बाकी बच गया वो क्या हो गया, C डबल बॉन्ड C, ये देखो ये बच गया, और H और H, H और H, यानी दो C और तुम्हारा दो H, इस प्रकार से, यानी यही बन गया एथीन। और एथीन क्या है बच्चा लोग, एथीन है तुम्हारा अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, यानी कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। और यहाँ पर हाइड्रोजन H2O का निकलना है क्या कहलाता है, निर्जलीकरण यानी डिहाइड्रेशन। समझ गए। इस अभिक्रिया में सल्फ्यूरिक अम्ल निर्जलीकरण के रूप में काम, निर्जलीकारक के रूप में काम करता है, यानी कि ये निर्जलीकरण अभिक्रिया को कराता है जो एथेनॉल से जल को अलग कर देता है। समझ गए कितना इंपॉर्टेंट चीज था। इसके बाद आ गया तुम्हारा एथेनोइक अम्ल। एथेनोइक अम्ल क्या हो गया, C H three C double bond O O H, ये हो गया एथेनोइक अम्ल। और इसी को हम लोग सामान्य भाषा में एसिटिक अम्ल भी कहेंगे, दोनों नाम इसका हो गया। तो एथेनोइक अम्ल को सामान्यतः एसिटिक अम्ल कहा जाता है। यह कार्बोक्सिलिक अम्ल समूह से संबंधित है, जैसे तुमने यहाँ पर देख लिया ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है। ये क्या है, कार्बोक्सिलिक अम्ल, पढ़ाया ना मैंने। अब देखो एसिटिक अम्ल के तीन से चार परसेंट विलयन को सिरका कहा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आ गया कि सिरका किसे कहा जाता है, तो जल में जब एसिटिक अम्ल के तीन से चार परसेंट, अब देखो ये तीन से चार होगा, कहीं कहीं पाँच से छः होगा, कहीं कहीं आठ से दस होगा, इस प्रकार से ए बी सी डी करके चार प्रकार से इसको पूछेगा। तो तुमको याद रहना चाहिए कि ये तीन से चार परसेंट ही है। एवं इसे अचार में परिरक्षक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका यूज़ क्या है कि अचार के परिरक्षण में, और विनेगर या सिरका का यूज़ हम लोग खट्टे मतलब जैसे चाउमीन वगैरह में डाल के करते हैं, तुमने खाया भी होगा। शुद्ध एल्कोहल अम्ल का गलनांक 290 की होता है, यह भी याद रखना है। और इसलिए ठंडे जलवायु में शीत के दिनों में यह जम जाता है। तो यहाँ से एक और क्वेश्चन आएगा कि जो एथेनोइक अम्ल है ठंडे के दिनों में क्या हो जाता है, जम जाता है, और इसी कारण इसको ग्लेशियल एसिटिक अम्ल भी हम लोग कहते हैं। भी भी क्वेश्चन है, याद करके रखो कि ठंडे के दिनों में ये क्या हो जाता है, जम जाता है, इसलिए इसको ग्लेशियल एसिटिक अम्ल भी कहते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल कहा जाने वाला कार्बनिक यौगिक के समूह का अभिलक्षण इसकी अम्लीयता होती है। तो तुम जानते हो कि ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है, यानी कि यह अम्लीयता को दिखाएगा। जैसे HCl क्या है, अम्ल है, H2SO4 क्या है, अम्ल है। इसी तरीके से CH3COOH यानी कि एसिटिक अम्ल भी क्या है, एक अम्ल है। लेकिन ये सब प्रबल अम्ल है और यह क्या है, एक दुर्बल अम्ल है। तो ये शुरू से हम लोगों ने अम्ल क्षारक चैप्टर में भी पढ़ा था कि एसिटिक अम्ल क्या है, एक दुर्बल अम्ल है। समझ गए।
अब देखो यहाँ पर एस्टर का निर्माण को दिखाया गया है और यहाँ से ये भी भी क्वेश्चन आता है तो दो क्वेश्चन यहाँ आएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आएगा, एस्टरीकरण अभिक्रिया क्या है? ठीक है तो यहाँ देखो तो जब एस्टर मुख्य रूप से अम्ल एवं अल्कोहल की अभिक्रिया से निर्मित होते हैं तो यहाँ देखोगे ये जो अम्ल है वो एथेनॉल से यानी कि अल्कोहल से अभिक्रिया करके एस्टर का निर्माण करेगा और इस एस्टर के निर्माण की अभिक्रिया को ही क्या कहते हैं, एस्टरीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछेगा एस्टरीकरण अभिक्रिया क्या है, तो बोलेंगे कि जब अम्ल अल्कोहल से मिलकर के अभिक्रिया करेगा तो क्या होगा, यहाँ पर एस्टर का निर्माण होगा और इसमें इसमें क्या होगा, अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति भी होगी, ये भी याद रखना है यहाँ। तो ये अम्ल कौन सा है, ये है एथेनोइक अम्ल। कैसा अम्ल है ये? आ, आ, तुम्हारा बहुत ही आ, म, मतलब कि वीक एसिड होता है, ठीक है, दुर्बल अम्ल होता है, है ना। और इसका अभिक्रिया जब हम लोग एथेनॉल से कराएंगे यानी अल्कोहल से कराएंगे, एथेनॉल क्या है, अल्कोहल है, एथेनोइक अम्ल क्या है, एक अम्ल है, इन दोनों का अभिक्रिया कराया जाएगा तो एस्टर का अम्लों का निर्माण होता है। तो इसके बाद तुम्हें ये वाला अभिक्रिया क्या करना होगा, इसी प्रकार से लिख देना होगा। सामान्यतः एस्टर की गंध मृदु होती है, इसका उपयोग इत्र बनाने एवं स्वाद उत्पन्न करने वाले कारक के रूप में किया जाता है। एस्टर का उपयोग देख लो कि इसका उपयोग, गंध क्या होता है, बहुत मृदु होता है, इसलिए इसका उपयोग इत्र बनाने में किया जाता है या स्वाद उत्पन्न करने वाले कारक के रूप में किया जाता है। अब देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया के द्वारा जो क्षार है एस्टर पुनः एल्कोहल एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल का सोडियम लवण बनाता है, इस अभिक्रिया को साबुनीकरण कहा जाता है। अब इसका उल्टा देख लो कि जो एस्टर है वह किसी क्षार की उपस्थिति में वापस से एल्कोहल और अम्ल का निर्माण करता है, तो इस अभिक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, साबुनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। ये दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो गया तुम्हारा। पहला हो गया, इस इधर आओगे तो एस्टरीकरण और इधर आओगे तो साबुनीकरण होगा। वैसा ही चीज याद कर लेना, मतलब एक ही रिएक्शन है, देख लो यहाँ पर ये वाला और ये वाला उलट करके रख दिया गया है, क्योंकि इससे साबुन तैयार किया जाता है। साबुन दीर्घ श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल सोडियम अथवा पोटेशियम लवण होते हैं। तो ये जो साबुन हम लोग पढ़ेंगे उसमें इसको पढ़ाया जाएगा, बहुत अच्छे से मैं पढ़ाऊंगा। तो देखो जो एस्टर होता है वह अम्ल का, वह जो है सोडियम लवण तो इसको एक बार फिर से हम लोग पढ़ लेते हैं कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में ये जो एस्टर है वह क्या होगा, पुनः एल्कोहल एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल में टूट जाएगा, यानी कि एल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण करेगा। और इस कारण से इसे हम लोग, इस अभिक्रिया का नाम क्या हो जाएगा, इस कारण से नहीं, इस अभिक्रिया का क्या नाम हो जाएगा, साबुनीकरण अभिक्रिया हो जाएगा। ठीक है, और ये इसका नाम साबुनीकरण क्यों रखा गया है, क्योंकि साबुन का निर्माण भी इसी प्रकार से होता है, इसलिए इसका नाम साबुनीकरण हो गया है। ठीक है, जिसको याद कर लेना है, जो भी चीज़ है उसका रिएक्शन जरूर याद करना है। अब देखो, क्षारक के साथ कार्बोक्सिलिक अम्ल का अभिक्रिया यानी कि एसिटिक अम्ल का अभिक्रिया, तो खनिज अम्ल की भांति एथेनोइक अम्ल जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसे क्षारक से अभिक्रिया करके सोडियम एथेनोएट या सोडियम एसीटेट तथा जल बनाता है। तो देखो ये क्षार हो गया और ये हो गया तुम्हारा एसिटिक अम्ल या एथेनोइक अम्ल। ये क्या करेगा, अब एथेनोइक अम्ल जो है आईयूपैक नेम है, I U P S C name, ये मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया था तुम्हें बताना कि ये international union of pure and applied chemistry के द्वारा लिख बताया गया नाम है। लेकिन एसिटिक अम्ल है वह क्या है, वह एक कॉमन नाम है, साधारण नाम है उसका। ठीक है, तो एक ही जो यौगिक है उसके दो नाम हैं, एक होता है आईयूपैक नेम, जो कि अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा था आईयूपैक नेम था, हम लोगों ने कॉमन नेम किसी चीज़ का नहीं पढ़ा है, एक दो नाम मैंने बताया है सिर्फ। ठीक है, तो इस प्रकार से ये इथेनोइक अम्ल किससे अभिक्रिया कर रहा है, क्षारक से अभिक्रिया करके सोडियम एसीटेट बनाता है और एच टू ओ। तो सोडियम एसीटेट इसको याद करना होगा तुमको, क्योंकि ये नाम मैंने तुम्हें सिखाया नहीं है कि किस प्रकार से लिखा जाता है। इथेनोइक अम्ल कार्बोनेट एवं हाइड्रोकार्बोनेट से कैसे अभिक्रिया करता है, तो ये तुम जानते ही हो, जिस प्रकार से अम्ल जो था वह सोडियम कार्बोनेट से अभिक्रिया करके सी ओ टू और एच टू ओ निर्माण करता था, जो चैप्टर नंबर थ्री में हम लोगों ने पढ़ा था, टू में पढ़ा था, ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी यह भी क्या है, एक अम्ल है, कार्बोक्सिलिक अम्ल है। ठीक है, तो ये भी क्या करेगा, N A H C O three यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम कार्बोनेट से अभिक्रिया करके एक लवण बनाएगा, जल बनाएगा और सी ओ टू का निर्माण करेगा। तो यहाँ पर इस लवण का नाम भी याद कर लो, इस लवण का नाम क्या है, ये देखो ये वाला हो गया तुम्हारा सोडियम एसीटेट, ये नाम दोनों याद कर लेना है। समझ गए ये सारा चीज, तो यही था तुम्हारा।
तो भाई आ गए अपने लास्ट टॉपिक पर। लास्ट टॉपिक क्या है? साबुन और अपमार्जक। तो भाई सबसे पहला क्वेश्चन तो आता है, साबुन किसे कहते हैं? ठीक है, तो इसके पहले थोड़ा सा कार्बोक्सिलिक अम्ल, जैसे मैंने बताया था, कार्बोक्सिलिक अम्ल सी डबल बॉन्ड ओ और एच होता है। बोलो बच्चों, होता है या नहीं होता है? बिल्कुल सर, ऐसा ही होता है कार्बोक्सिलिक अम्ल। तो अब यदि लंबा चेन यदि कार्बन, बहुत सारे कार्बन को इस तरीके से जोड़ दिया जाए तो इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा लोग? कार्बन का लंबा चेन। इसका मतलब यहाँ पर बहुत सारे कार्बन, मान लो तीस, बत्तीस, इस प्रकार से कार्बन को जोड़ा जाए तो इसे क्या बोलेंगे कि ये लंबी श्रृंखला है। तो देखो ये हो गया लंबी श्रृंखला वाला कार्बोक्सिलिक अम्ल, हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल। अब यहाँ पर मान लो एच को हटा करके यहाँ पर पोटेशियम को जोड़ दिया जाए या फिर सोडियम को जोड़ दिया जाए, दोनों में से किसी एक को जोड़ दिया जाए, तो यही जो नया चीज बनेगा इसे ही बोलेंगे हम लोग साबुन। कितना आसान है, यानी ये जो मैंने दिखाया है अभी, ये साबुन का मॉलिक्यूल है, साबुन का एक अणु को दिखाया है। तो साबुन क्या होता है? तो साबुन देखोगे कि यहाँ पर लंबी श्रृंखला वाला कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है जिसमें सोडियम या पोटेशियम के लवण, यानी कि सोडियम या पोटेशियम उसमें जुड़ा हुआ होता है। तो इस प्रकार से देख सकते हो साबुन के अणु क्या है, लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम एवं पोटेशियम लवण होते हैं। यही है साबुन। समझ में आ गया साबुन किसे कहते हैं? तो तैलीय होते हैं तो आप, अच्छा ये तो यहाँ लिखा है। अब देखो साबुन का आयनिक भाग, अब देखो, अब यदि यहाँ साबुन को अच्छा से दिखाया जाए तो देखो यही एक एक जो दिखाया गया यही साबुन का मॉलिक्यूल है। ये देखो इस तरीके से ये जो भाग है ये हाइड्रोकार्बन चेन कहलाता है, और ये जो भाग है यही क्या है तुम्हारा, ये, ये वाला भाग को यहाँ दिखाया गया है। तो इसका दो भाग तुम देख सकते हो। ये वाला भाग होता है आयनिक भाग, क्या होता है? आयनिक भाग, ठीक है। और ये जो भाग है वह जल की ओर होगा, किस ओर होगा? या जल की ओर होगा, यानी कि वाटर लविंग होता है। और जो इसका पूंछ है वह तेल पार्टिकल की ओर होगा और ये जल से दूर होगा, यानी कि ये हाइड्रोफोबिक होता है, इसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिक। और इस भाग को क्या बोलते हैं? हाइड्रोफिलिक। मतलब ये भाग जल के, जल को मोहब्बत करेगा, जल की ओर होगा, जल को प्यार करेगा, लेकिन इसका जो पूंछ है वो जल से दूर भागेगा, समझ गए। तो ये जो दूसरा पूंछ वाला भाग है वह डर्ट पार्टिकल यानी कि गंदगी की ओर होगा, तेल से उसको प्यार होगा, समझ गए। इस प्रकार से साबुन का दो भाग है। तो साबुन का जो आयनिक भाग होगा वह जल से प्यार करेगा, यानी कि जल की ओर होगा, जबकि कार्बन श्रृंखला वाला जो चेन है, पूंछ है, वह तेल से प्यार करेगा, तेल की ओर होगा। इस प्रकार साबुन के अणु मिसेल संरचना तैयार करते हैं। तो ये क्या बोल रहा है, या ध्यान से सुनो। तो बात ये है कि जब हम लोग साबुन से किसी गंदगी को साफ करते हैं तो ये जो गंदगी का मॉलिक्यूल है, गंदगी का ये जो अणु है, उसको चारों तरफ से ये साबुन का अणु क्या कर लेता है, घेर लेता है। ये देखो इस तरीके से ये क्या करेगा, घेर लेगा और घेर करके तेल के बूंद को क्या कर लेगा, पकड़ लेगा। और इसको जहाँ गंद मान लो कपड़े में लगा हुआ है तो कपड़े से इसको क्या करेगा, वहाँ से हटा देगा और इस प्रकार से गंदगी वहाँ से क्या हो जाता है, हट जाता है। इस प्रकार से देख सकते हो यहाँ पर ये जो संरचना बनता है इसे क्या बोलते हैं, मिसेल। इसको नाम है मिसेल। तो इस प्रकार से मिसेल का संरचना होता है, जहां पर अणु का एक सिरा तेल की ओर, किसके अणु का, साबुन के अणु का एक सिरा तेल की ओर, बताओ कौन सा सिरा तेल की ओर होगा, पूंछ वाला। और उसका आयनिक सिरा किधर होगा, बाहर की ओर, यानी जल की ओर होगा। ठीक है, इससे पानी में इमल्सन बनेगा, यानी वो जो गंदगी है उसको बाहर ले आएगा तो पानी में इमल्सन बनेगा। इस प्रकार साबुन का मिसेल मैल को पानी से बाहर निकालने में मदद करता है और हमारे कपड़े क्या हो जाएंगे, साफ हो जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो मिसेल को अच्छे से समझाया गया है, जैसे मैंने बताया था। यहाँ पर दो भाग है, एक जलरागी सिरा है जिसे हम लोग बोलेंगे पानी से प्यार करने वाला सिरा, हाइड्रोफिलिक इंग्लिश में और हिंदी में जलरागी सिरा, और दूसरा है जल विरागी सिरा जो कि गंदगी की ओर होगा, और जलरागी सिरा पानी की ओर होगा। इस प्रकार से यानी ये ये भी बोल सकते हैं कि ये गंदगी से दूर होगा, समझ गए। इस प्रकार से यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर यदि गंदगी को डाला गया है तो गंदगी को देखो जल विरागी सिरा ये जो है इस प्रकार से ये क्या कर लेगा, पकड़ लेगा, ऐसे पकड़ लेगा इस तरीके से, और जल रागी सिरा ये बाहर की ओर होगा। और देखो यहाँ पर सोप मिसेल का निर्माण करेगा, और इसी सोप मिसेल ये देखो इस प्रकार से सोप मिसेल का ये निर्माण होता है। तो ये सोप मिसेल जब तुमसे पूछेगा तो ये सारा बात यहाँ पर लिखना होगा। ये देखो मैं पढ़ा दे रहा हूँ, साबुन के अणु ऐसे होते हैं जिसके दो सिरे होते हैं। पहला होता है जल में विलेय, जिसे जलरागी सिरा कहते हैं, जो कि हाइड्रोकार्बन पूंछ होता है, जो कि हाइड्रोकार्बन पूंछ होता है। और दूसरा सिरा होता है जल विरागी, जो कि क्या होता है, वह होता है तुम्हारा हेड, यानी कि वह होता है तुम्हारा इसका सिर। इस तरीके से जब साबुन जल की सतह पर होता है तब इसके अणु अपने को इस प्रकार व्यवस्थित कर लेते हैं कि इसका जो आयनिक सिरा है बताओ किस ओर होगा, आयनिक सिरा क्या होगा? अंदर की ओर होता है, जबकि हाइड्रोकार्बन पूंछ जल से बाहर की ओर होगा, मतलब वो गंदगी की ओर होगा। जल के अंदर इन अणुओं को एक विशेष व्यवस्था होती है जिससे इसका हाइड्रोकार्बन सिरा जल के बाहर बना होता है। ऐसा अणुओं का बड़ा गुच्छा बन जाता है और उसे ही हम लोग उसी गुच्छे को क्या कहते हैं? इसी गुच्छे को हम लोग कहेंगे मिसेल। समझ गए? तो यहाँ पर देखोगे जो आयनिक सिरा है वह गुच्छे के सतह पर होता है, यानी बाहर होता है। इस संरचना को ही हम लोग क्या बोलते हैं? मिसेल। यानी ये जो संरचना बन रहा है यही क्या बोल रहा है? मिसेल, जिसमें आयनिक संरचना बाहर होगा, हाइड्रोकार्बन पूंछ अंदर की ओर होगा। मिसेल के रूप में साबुन स्वच्छ करने में सक्षम होता है क्योंकि तैलीय मैल मिसेल के केंद्र में एकत्र हो जाते हैं। मिसेल विलयन में कोलाइड के रूप में बने रहते हैं तथा आयन आयन विकर्षण के कारण वे अवक्षेपित नहीं होते हैं। यानी कि ये जो मिसेल है एक दूसरे को आकर्षित नहीं करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। इस प्रकार से वो इस प्रकार से लटका रहेगा पानी में। इस प्रकार मिसेल क्या होगा? मिसेल तैरते मैल आसानी से हटाए जा सकते हैं। मिसेल में जो तैर रहा मैल उसको आसानी से हटाएंगे। मिसेल प्रकाश को प्रकीर्णित कर सकते हैं। यही कारण है कि साबुन के घोल बादल जैसे दिखता है। समझ गए सारी बातों को? तो अभी हम लोगों ने साबुन के बारे में पढ़ा, अब चलो हम लोग अपमार्जक के बारे में पढ़ लेते हैं। तो भाई सबसे पहला क्वेश्चन होगा अपमार्जक किसे कहते हैं? तो जैसे साबुन हम लोगों ने याद किया, यहाँ अपमार्जक भी उसी प्रकार से याद कर लेंगे। साबुन में हम लोगों ने सोडियम एवं अमोनियम लवण पढ़ा, लेकिन यहाँ पर बस नाम बदल देना है, सल्फोनिक एवं अमोनियम लवण इसमें ऐड कर देना है। बस इसी सब तुम्हारा अपमार्जक का, अपमार्जक यानी क्या होता है? डिटर्जेंट होता है, उसका यहाँ पर हम लोग परिभाषा बना सकते हैं। तो लंबी कार्बन श्रृंखला वाले जो सल्फोनिक लवण अथवा लंबी कार्बन श्रृंखला वाले अमोनियम लवण जो क्लोराइड या ब्रोमाइड आयनों के साथ बनते हैं, ठीक है, उन्हें क्या कहते हैं? अपमार्जक। तो थोड़ा सा इसमें समझा देता हूँ, देखना। हम लोगों ने क्या देखा था कि लंबी श्रृंखला वाले जो कार्बोक्सिलिक अम्ल है उसका सोडियम या पोटेशियम साल्ट को, सोडियम या पोटेशियम साल्ट को हम लोग क्या कहते हैं? उसे साबुन कहते हैं, ठीक है। तो अब बात आ गई अपमार्जक किसे कहते हैं, तो उसी तरीके से बोलेंगे कि लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल जिसका सल्फोनिक या फिर क्या होगा, अमोनियम लवण होगा, उसे हम लोग क्या कहेंगे? अपमार्जक कहेंगे। बस दोनों में एक ही चीज़ है आंसर में, बस सोडियम और पोटेशियम के जगह वहाँ वर्ड यूज कर देना है अमोनियम और सल्फोनेट, ठीक है, या सल्फोनिक, दोनों में से कोई, दोनों चीज़ ऐड कर देना है, बस तुम्हारा आंसर हो जाएगा।
तो अब बात होता है कि जो साबुन होता है वह जो हो, वह अलग अलग पानी होंगे। पानी हम लोग दो प्रकार से पढ़ेंगे। एक ऐसा पानी होगा जिसे हम लोग कठोर जल कहेंगे। क्या बोलेंगे? कठोर जल। अब बोलोगे कठोर जल क्या होता है? तो कठोर जल ऐसा जल होता है जिसमें कैल्शियम या मैग्नीशियम का लवण इसमें घुला होता है, और जब कैल्शियम और मैग्नीशियम का लवण घुला जाए रहेगा तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कठोर जल बोलते हैं, और या फिर हार्ड वाटर कहते हैं। और इस वाटर में तुम्हारा साबुन बहुत अच्छे से काम नहीं करता है। तुमने देखा होगा कई पर कई बार तुम्हारे घर चापाकल के पानी में से जब तुम अपने बाल को साबुन से धोगे तो तुम्हारा बाल पूरा चट-चट करना शुरू कर देगा, वो साफ नहीं होता है, या फिर कपड़े भी खास साफ नहीं होते हैं। जबकि तुम नदी के पानी से उस कपड़े को उसी साबुन से धोगे तो बहुत अच्छे से सफाई होती है। इसका कारण ये है कि जो चापाकल का पानी है वह कैसा जल होगा? कठोर जल होगा। हो सकता है नदी में भी कठोर जल हो, इसका कोई कहीं भी जल कठोर हो सकता है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन समझना ये कि भाई कठोर जल किसे कहेंगे? जिसमें कैल्शियम या मैग्नीशियम का लवण घुला रहेगा, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? कठोर जल कहते हैं। तो भाई साबुन आखिर कठोर जल से अभिक्रिया मतलब उसमें अच्छे प्रकार से काम नहीं क्यों कर नहीं करता, साफ सफाई क्यों नहीं करता? इसका उत्तर यह है कि जो साबुन के अणु हैं उसको ये जो कठोर जल है वो क्या कर देगा? वह डीएक्टिव कर देगा। यानी कि मान लो कि 100 साबुन के अणु को यूज़ किया जाए तो उसमें से मान लो कि 30 साबुन के अणु ही काम करेंगे सफाई में, बाकी 70 क्या हो जाएंगे? 70 काम ही नहीं करेंगे। अब बात आएगा कि क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि वहाँ पर कैल्शियम और मैग्नीशियम लवण उसको काम करने नहीं देगा। इस प्रकार से कठोर जल में साबुन काम नहीं करेगा और इस प्रकार से सफाई हमारा नहीं होगा। यहाँ देख सकते हो, क्या आपने कभी स्नान करते समय अनुभव किया है कि झाग मुश्किल से बन रहा है एवं जल से शरीर धो लेने के बाद भी कुछ अघुलनशील पदार्थ जमा रहता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि साबुन कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम एवं मैग्नीशियम लवणों से भी क्रिया करता है, जिससे कि वह सही प्रकार से काम नहीं कर पाएगा और स्कम का निर्माण करेगा। यहाँ देखो, स्कम क्या होगा? अघुलनशील पदार्थ है, और जिससे कि साबुन सफाई का प्रक्रिया नहीं कर पाएगा और जो तुम्हारा साबुन है वह कठोर जल में कार्य नहीं कर पाएगा। ऐसे में आपको अधिक मात्रा में साबुन का उपयोग करना पड़ सकता है। देखो कि झाग भी नहीं आता है।
ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि वहाँ जो जल है वो कठोर जल है, उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण घुले हुए होते हैं। एक अन्य प्रकार के यौगिक यानी अपमार्जक का उपयोग कर इस समस्या को निपटाया जा सकता है। तो अब साबुन वहाँ नहीं काम करेगा, वहाँ पर हम लोग को डिटर्जेंट यूज करना होता है, अपमार्जक यूज करना होता है। और अपमार्जक क्या है ये मैंने बता दिया। तो अब तुम्हारे दिमाग में आया कि भाई अपमार्जक आखिर कठोर जल में कैसे काम कर देगा? इसका उत्तर है कि जो कैल्शियम है और मैग्नीशियम का लवण है वो अपमार्जक पर कार्य नहीं कर पाता है, अपमार्जक से अभिक्रिया नहीं करेगा और उसको डीएक्टिवेट नहीं करेगा। इसलिए अपमार्जक जो है वो अच्छी तरीके से वहाँ सफाई करेगा। इन यौगिकों का आवेशित सिरा कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम एवं मैग्नीशियम आयनों के साथ अघुलनशील पदार्थ नहीं बनाएगा, यानी कि अपमार्जक जो है वह कठोर जल से अभिक्रिया नहीं करेगा। इस प्रकार वह कठोर जल में भी बहुत अच्छा प्रभावी बना रहेगा। सामान्यतः अपमार्जक देखोगे कि शैम्पू में कपड़े धोने वाले जो हमारे डिटर्जेंट होते हैं, जैसे घड़ी सर्फ हो गया या रिन सर्फ हो गई, जो भी सर्फ होते हैं उसमें अपमार्जक मिले हुए होते हैं। और शैम्पू भी किसी से बनता है, अपमार्जक उसमें भी मिला हुआ होता है। अब ये हंड्रेड परसेंट डिटर्जेंट में रहता है नहीं, ये तीस से चालीस प्रतिशत रहेगा, बाकी अन्य पदार्थ उसमें रहते हैं। तो बच्चा लोग इस तरीके से ये चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि तुम्हें पूरा डिटेल में मैंने पढ़ाया है तो हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा। नोमेनक्लेचर का अलग से वीडियो बना दिया गया है, उसको देख लेना और प्लेलिस्ट को खोल करके और वीडियोस देखना। NCERT के सारे वीडियोस तैयार हैं। तो मैं मिल रहा हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।